नमस्कार दोस्तों और इस BNS के सेशन में आपका बहुत दोस्तों सबसे पहले मैं यह बता दूँ कि इस सेशन के अंतरगत हम लोग क्या करने वाले हैं यह पूरा सेशन जो होगा उसमें हम लोग BNS यानि भारतिय न्याय सन्हिता को पूरे डिटेल में डिसकस करेंगे एक-एक सेक्षन से MCQ बनाए हैं एक-एक प्रोवीजन से MCQ बनाए हैं हमने और जहां-जहां से आपके एक्जामनेशन के लिए प्रस्ण हो सकेगा तो इस सेशन में हम लोग जितने भी पॉसिबल हो सकेगा क्वेशन को उतने क्वेशन साल्व करेंगे हाँ इतना ध्यान रखेगा कि नंबर आफ क्वेशन भले ही पचास सो या दो सो हूँ लेकिन उसके बारे में जो रिलेटेड फैक्ट हैं जो आपके एक्जामनेशन के लिए जरूरी हैं वही फैक्ट हम चर्चा करेंगे जिससे आपको अगर पांच सो परस्न भी साल्व करत हैं तो उसके बाद आप बेरेक्ट लेके साल्व कर सकते हैं तो इससे क्या होगा कि आपका कंसेट क्लियर होता जाएगा और एकडम दिमाग में चीज़ें बैठती चली जाएंगे तो यही उद्दे से हम मेरा और हाँ इस सेशन को हम एक ही लेक्ट्ट में कम्प्लीट यहां पर इस तरीके की चीजें जो मैं करता हूं करता ही हूं उसके अलावा जो बच्चे हमसे डायरेक्ट जुड़ पाते हैं यानि जो इस पास के डिस्ट्रिक मने बनारस में यह अफलाइन सेंटर है और इसके आसपास के जिलों के लोग दूर के लोग तो आप आते हैं लेकिन जो बहुत दूर किया है जैसे राजस्थान का कोई है मुंबई का कोई है चाहे कहीं और दूर का वो बच्चे आफलाइन तो जोड़ और online classes में वही सारी चीज़े होती हैं जो offline classes में होती है PDF notes भी आपको available हो जाएगा आपको classes live भी मिलेंगी, आपको recorded classes भी मिलेंगी तो एकदम basic से वो label तक बताया जाता है जिसे आपकी परिच्छा qualify हो जाएगा और इसी वजह से success ratio में हम लोगों की बराबरी करने के लिए कोई और judiciary का institution है नहीं और online fees हमने इतनी affordable रखी है ताकि अगर कोई student पढ़ना चाहे तो उसे ये excuse तो कम से कम नार है कि मैं आर्थिक संसाधनों के अभाव के वजह से पढ़ाई नहीं कर पाया मतलब मेरे पास पैसे नहीं थे नहीं तो मैं भी पढ़ लेता अच्छी जगा आपको सिर्फ एक 1170 बरुपे के installment में भी एक classes उपलब्द हो जा रही है और मन्थ आप इतना दे के भी पढ़ाई कर सकते हैं तो जुड़े हमारे साथ और चाहे जैसे भी YouTube के माध्यम से जुड़े हैं चाहे आप class लें batch join करें जैसे भी जुड़े आप उपने को समारते रह करते हैं जिसमें हम लोग एक-एक section से प्रस्न को discuss करेंगे चली शुरुवात करते हैं आज का पहला प्रस्न है एक से करें पहला प्रस्न है कि भारतिय न्याय सन्हेता 2023 में कितने section सामिल है 511-357-538-358 कितने section है BNS में IPC में यह जो थे ना IPC के जगाँ पर यह बना है और IPC में 511 section हुआ करते थे लेकिन BNS में अब पांसो अरे पांसो अटीन सव अन्ठावन सेक्शन हो गया है ओप्सन नमर डी सही हो जा रहा है यह गलत है यह पुराना है तो 358 section हो गया है चली आगे बढ़ते हैं फिर उसके बाद भारतिय न्याय सनेता को रास्टपती की स्विकृति का मिलने का मतलब क्या होता है इसका म क्या है तो इनेक्टमेंट डेट क्या है 25-12-2023 यानि 25 दिसमबर 2023 को इसे राष्टपती की स्विकृति मेरी आगे बढ़ते हैं भारती न्याय सनेता की धारा एक यह एक है निमनलिखित के बारे में बात करते हैं इसके बारे में अपराद की परिवासा है सनेता का नाम और उ में से, इसका option number B हो जाएगा, संचिप्त नाम, प्रारंभ और लागू होना, घबराएगा नहीं, जो बच्चे हिंदी में बिल्कुल नहीं समझ पा रहा हैं, उनके लिए English में भी मैं लाओंगा, लेकिन पहले Hindi में complete हो जाएगा, तो अब ही आप इसी से काम चलाएए, फिर English म भी में करा दूगा, तो ये section number one संचिप्त नाम, प्रारंभ और लागू होना है, इसके जो preamble है, जो इसकी objective है, इसमें जो है, वो consolidate करना होगा, यानि समेकन होगा, और संसोधन होगा, समेकन और संसोधन, यानि consolidate करना और संसोधित करना इसका उद्दे से है, और इससे में प्रावधान करना है, तो आप ये दो चीजें याद रखेगा, समेकन और संसोधन, define करना इसमें नहीं है, generally क्या होगा, generally नहीं, कुछ ऐसे विधियां होती है, जिसमें समेकन, संसोधन और परिभासित करना होता है, तो ये परिभासित करने का काम नहीं कर रही है, next कर ल इसपेन का नागरिक है, पेरिस में रहता है, और ने अपराद के कारीद कीयाने को उकसाया, जो पढ़ाम सुरुत भारत में किया जाना है, अब इसमें option पढ़िए, क्या है, इसमें option पढ़िए, क्या है, इस प्रकार उत्तरदाई होगा मानु अपराद भारत में ही कारिद किया गया था इस प्रकार उत्तरदाई होगा जैसे भारत में ही अपराद किया गया था यह प्रोवीजन जो है वो सेक्शन वन का क्लास नमर फूर है कि अगर कोई अपराध है जो बाहरत से बाहर उक्सायद्ह गया है लेकिन करने की बात कहां हो जा रही है भारत में है नए उसी प्रकार उत्तर दाई होगा ऐसे किया जाएगा जैसे वह अपराध भारत ही किया गया यह नमर वन का क्लाज नमर पूर है, चलिए आगे बढ़ते हैं, को जो भारत का नागरिक है, भारत से बाहर और परे किसी स्थान पर हत्या करता है, वो हत्या के लिए बिचारित और दोस्त सिद्ध किया जा सकता है, क्या कह रहा है? आप्शन नमर C, भारत के किसी भी स्थान में जहां वो पाया गया, कहां आई है, सेक्शन वन का क्लाज नमर फाई, दोनों में अंतर है, एक अपराद के लिए बात हो रही है विदेश में, अपराद कहां हो रहा है भारत में, दूसरी बात हम कह रहे हैं, भारत का नागरिक है, भारत के बाहर जो है अपराद करता है, तो भी उसका बेशरण भारत में हो सकता है, और उसे दंडित किया जा सकता है, और ये धारा एक क्लाज नमर फाई पे कहता है, जितने भी प्रोवीजन में बता रहा हूं, ये प्रोवीजन एक बार खुलके सी चीज को प्रभावित नहीं करें भारत सरकार के सेवा के अधिकारियों सैनिको नौसनीको वाई सनीको तौरा विद्रोह और अधुक्टैजन के लिए डंडिद करने वावा लिकिसी अधिनी है कोई विसेस भी कोई स्थानी भी उपर उक्षभी क्या कहा रहा है आप्सन नम्मर डी हो जा रहा हूँ पर उक्त सभी यह सेविंग कलाज है का सकते हैं यह क्या है यह सेविंग कलाज है मतलब किन किन चीजों पर लागू नहीं होती है भारती न्याय सनिता के निमनलिखित में से कौन सी धारा सब्द कारे को परिभासित करती है अब यह दो किये पहले जो परिभासा खंड था न वो एक एक धारा में था अब सेक्शन टू में ही 49 ऐसे भाग कर दिये गये हैं जिसम सही आप्शन हो जाएगा तू वन तू वन में एक्ट को डिफाइन किया गया और वन में क्या डिफाइन किया गया है एक्ट को कहा गया है कि कारे और कार्यों की आवली यानि सिरीज आफ एक्ट वो दोनों एक ही तरीके से ट्रीट किये जाएंगे अगला कुशन कर लेते हैं भारतिय न्याय सन्हिता के अधिन कूट करण कूट करण कहां परिभासित है सही आप्षन दीजी कूट करण जो हो जाएगा वो दो चार में हो जाएगा इसको कूट करण को क्या करते काउंटर फेटिंग काउंटर फेटिंग अब कूट करण का मतलब क्या होता है कूट करण का मतलब होता है एक चीज को दूसरे जैसा बना दिया जाए जरूरी नहीं है लेकिन उसके जैसा जिससे लोग भरम में पढ़ जाए और वो कूट करण के अंतर गयता है और उसी में दूसरा देने के इरादे से ही वो चीज बनाई थी कूट करण किया था कहां है दो चार में तो दो तीन में क्या है एक बहुत नियालाई की परिमासा है दो च्छ में जो होगा जीवन होगा संभावता दो छे में जो होगा अरे जीवन नहीं होगा मृत्यू होगी मृत्यू मृत्यू होना चाहिए तो इस तरीके से आपको section यह वाले याद रखने है क्योंकि प्री में उच्छा जाएगा तो आपको फ कूट रचना में अंतर होता कूट करन किसी भी चीज का हो सकता वह को दासुत concert का अभी हो सकता और किसी का भी हो सकता पदारध का लेकिन कूट रचना होटी हो डाकुमेंट की होता है तो ध्यानद करिए जैसे signature की गूटमें हो सकती है या इस तरीकी कि नियालय सब्द को भारतिय नियाय सनहिता में कहां परिवासित किया गया है जब कोई एक व्यक्ति को गलत तरीके से लाव पहुंचाने के उद्धिस से कुछ भी करता है या किसी निया व्यक्ति को गलत तरीके से नुक्षान पहुंचाता है तो इसे किस तरह की की गई बात करते हैं दोखादड़ी गलत तरीके से व्यमानी से की सरारत से बैमानी बैमानी से बैमानी से का मतलब होता है कि जब कोई व्यक्ति सदोस लाभ करने के लिए रांगफुल गेन या रांगफुल लास यानि सदोस हानी कराने के आसर से कोई कारे करता है तो कहा जाता है कि वो उस कारे को कैसे कर रहा है बैमानी से कर रहा है और बैमानी से को कहां define किया गया है section 2 के 7 में define किया गया है dishonestly को तो बैमानी से define किया गया है दो साथ में डिफाइन किया गया, और कोई व्यक्ति कहा जाता है कि वो जब किसी व्यक्ति को सदोस लाव या किसी व्यक्ति को सदोस हानी करने के इरादे से कोई कारी करता है, तो वो बहिमानी से उस कारी को करता है. भारती न्याय सनहिता के तहत एक बैंकर पर चेक क्या है दस्तावेज है मुल्यवान प्रतिवूती है कूटकृत है कि इनमें से कोई नहीं क्या सही अप्सन नमर ए हो जाएगा दस्तावेज हो जाएगा सेक्षन टू एट में होगा डाकुमेंट की डिफिनिशन की डाकुमेंट का मतलब क्या है कि किसी पदार्थ पर अंकों अक्षरों संकेतों या चिन्हों के माध्यम से अगर कोई चीज अभिव्यक्त करता है वो साक्ष के या या नहीं भी हो सकता है उसी इरादय से नहीं बना गए तो दस्त अवेज का लाधा दो आठ में इसकी परिमासा है और नेक्स्ट कुश्चन हम लोग कर लेते हैं और बॉक के विरुद एक ऐसी रासी के विरुद डिक्री प्राप्ट करता है जो उसे दे नहीं है यह भारती नयाय सहिता के तहत एक अफराद है यदि और ने ऐसा उपेक्षा पूड किया है सदभावना पूड किया है कपट किसी व्यक्ति के विरुद उसने किस तरीके से कपट पूर तरीके से अगर कार करके डिक्री प्राप्ट कर लेगा तो क्या होगा कपट पूर कार किया है उसने है ना अच्छा कपट पूर का मतलब होता है जो कपट के इरादे से किया जाए और यह सेक्शन 2.9 में कपट पू को नहीं बता रहे हैं कि IPC में कौन सी धारा में डिफाइन था क्योंकि हो सकता है कि आप लोगों को confusion हो जा वैसे यह section 25 में डिफाइन था कहां था section 25 IPC की धारा में डिफाइन किया गया था ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं भारती ड्याय सहीटा में पुलिंग वाचन सब्द वह का प्रयोग किसके लिए किया गया है वह नहीं कोई अपराद पढ़ते हैं तो लिखा रहता है कि जो कोई ऐसा अपराद करेगा वह इतने सालों के करवा से दंडित किया जाएगा तो काता है ही डिनोर सी एंड फीडेनोर्स ही मतलब वह में पुरुश भी आता है और इस्त्री भी आती है तो इसमें क्या अप्संसर होगा वह कोई भी व्यक्ति चाहे वो पुरुष हो अचाहे महिला हो अचाहे वभय लिंगी हो सब आएंगे इसमें πिला कितर section count सा है 2-10 section 2-10 है चलिए, अच्छा ये जरूर बताइएगा कि आपको कैसा लगता है class क्योंकि इतनी मिहनस से मैं कर रहा हूँ आपके benefit के लिए, तो आपकी भीजिमेदारी बनते हैं कि थोड़ी से feedback आप दीजे कि आपको कितना मज़ा आ रहा है इस class को तरने में क्या लग रहा है कि वो सही चीज हो रही है जो आप चाहते भारते नयाय सनिता कि में सब्द सदभाव को रोग जिसको हम क्या करते हैं good faith good faith को कहां define किया गया पहले मैं बता देता हूँ IPC के section 52 में define किया गया था अब कहां define किया गया गूड फेथ को घूड फेथ को कहां define किया गया option B सही हो जाएगा 211 में good faith को define किया गया और good faith का क्या मतनद है कि कोई कारे good faith में किया गया नहीं कहा जा सकता जो उस कारे को सम्यक सतर्कता और सahodhani के साथ नहीं किया गया ये थुड़ी से negative definition यानि जिस कार्य को सम्यक सतर्कता और साधानी के साथ नहीं किया जाता, उसमें आप गुडफेत का बहाना नहीं ले सकते, जैसे सुकरू कविराज की केस थी, उसने ऑपरेशन चाकू से कर दिया, जिसकी वज़े से उसकी मृतियोजी, उसने कहा कि हमने इससे पहले बहुत से किये हुए हैं, तो गुडफेत में हमने उसकी जान बचाने के लिए किया, तो यह जो है, गुडफेत नहीं माना जाएगा, क्योंकि उस कार्य को आपने सम्यक सतर्कता और साधानी से नहीं किती, चलू कि जो एक घंटे का यह लेक्चर होगा, वो एक्दम छोटी-छोटी च चलेगा, एक-एक सेक्षन पर आपको इतनी क्रॉशन मिलेंगे न, कि आपको हो सकता है कि लगने लगे कि अरे आरब यह तो हमको पता ही है, फिर से वही प्रसन आ गया, थोड़े-थोड़े बदले हुए प्रसन रहेंगे, तो धवराइएगा नहीं, क्योंकि यहां आपको भले आसान लगे चीज, लेकिन वही चीज अभी जैसे हमने सारी चीज़े कराई न, सारी चीज़े न, अभी पूझने के कपट पूर किसमे है, गुड़ फेथ किसमे है, तो आप भूल जाएगे, तो उसको प्रक्टिस करने की जवरत, पर इसी वजह से मैंने हर से प्रसन ल समिलित नहीं है संस्रह में, क्या, किसी व्यक्ति को आस्रह देना, पकड़े जाने किसे बचने के लिए सहायता करना, किसी व्यक्ति को बाहन के साधन देना, अपराध कारित किये जाने के पूर उसका किया जाना, सुगम बनाना, क्या होना चाहिए इसमें से, क्या सामिल नही अब देखिए यह option D हो जाएगा अपराध कारिद किये जाने कि पुर उसका किया जाना सुगम बनाना पहले समझे कि संस्रय है क्या चीज यह बताया गया है संस्रय को यानि हार्वर जिसको करते हैं हार्वर को डिफाइन किया किया बहाँ बचाने के लिए उसको भोजन देना वट वहां देना उसको अपने घर में आश्रह यह सब संस्रय की अंतरगत है तो 2-13 में define किया गया, पहले 52-a में हुआ करता है, तो यह गलत हो गया, पूरो कर दिया, गलत हो गया, तो, अब ही कुछ मैं बता रहा था, दिमाग से उतर गया, चलिए, अगला question कर लेते हैं, हाँ, संस्रे था न, अब जिसे यही section 214 में जब आप देखेंगे न, तो 214 में क state को define किया गया होगा, छती को define किया गया हो, छती समझते हैं न, injury को define किया गया, और छती कहता है, यह चार प्रकार की छती होती है, शरीर, मन, ख्याती, और संपत्ती, body, mind, reputation और property, यह injury जो होती है, वो चार प्रकार की injury होती है, यह बात पहले section 44 में define की गई थी, IPC के, और व अबायद में सामिल नहीं है, समझा है, illegal की definition है, illegal में क्या सामिल नहीं है, illegal की definition IPC के अंतर गती, यह section 43 के अंतर गती, illegal, अब कहां आ गई, अच्छा, अब उसमें से क्या नहीं आगा, एक अप्रकृत, असत्यक्रिशी, विवरणी देना, संभिता का उलंदन करना, ऐसा करने क अलोग जिसे करने के लिए विजिता बात दियो, अबैद में क्या सामिल नहीं है, असत्यक्रिशी विवरणी देना, ऐसे कोई बात नहीं, दूसरी बात, यह अबैद को अब कहां define किया गया है, तो 215 में define किया गया, illegal को 215 में define किया गया, और तीन बातें आती हैं illegal के अंतर जो अपराद हो, which is an offense, जो अपराद हो, जो civil कारवाईयों के लिए आधार उत्पन करता हो, और जो बिधी द्वारा निसिद्ध हो, जो अपराद हो, और जो civil कारवाईयों के लिए आधार उत्पन करता है, वो अबैद कहलाता है, तो अब यह चीज इसमें से option number B गलस हो जा जाया ने, BNS के section 215 में, अबैद सब्द द्यों तक है किस चीज का, किस चीज का द्यों तक है, जो अपराद हो, जो बिधी द्वारा प्रकिशिद्ध हो, और जो civil कारवाईयों के लिए आधार उत्पन करता है, तो क्या सही हो जाएगा इसमें से, अभी जस्ट आप लोगों सबी हो जाएगे, और ये section 216 में, डिफाइन किया गया है, 216 में नियाधिश सब्द को, कि कोई भी ब्यक्ति जो बिधेता नियाय करने के लिए नियुक्त किया गया है, ऐसा ब्यक्ति नियाधिश के पूति में है, चली, भारतिय नियाय सनिता में, जीवन को परिवासित कहा किया गया है, जीवन को कहां परिवासित किया गया है, option number C सही हो जाएगा, 217 में, जीवन का मतलब, किसका जीवन, मानव जीवन, मानव जीवन की बात करती है, जहां जीवन की बात होगी, BNS के अंतरकर, वो समझ लिजे कि मानव जीवन की बात करता है, दो सत्रह में कितने उम्र का हो, पुरुस सब्द का दियोतक है, किसी भी आयू का, किसी भी आयू का नर्मानो है, और यह section 219 में define होना चाहिए, section 219 में है, अच्छा एक चीज और ध्यान आ रही है, मुझे 224, 224 में offense को define किया गया, offense, अपराध को define किया है, कई बार पर रिक्षा में पुछा है, इसलिए मैं इसको बता दे रहा हूँ, अपराध को कहा define किया गया है, 224 में कहा रहा है कि इस सनिता, यानि भारती नया सनिता, किसी special law, किसी local law के दोरा punishable जो एक्ट होगा, वो offense होगा, इसी तरीके से आप 2Q प पढ़ेंगे, उसमें भी offense को बता गया, कि कोई भी ऐसा कारिया लूप जिसे तपसमें प्रवित विरी द्वारा दंडनी बना दिया गया, और इसके लिए cattle trespass activity के अंतरगे, complaint किया जा सकता, offense हो, movable property को कहा define किया गया, movable property को कहा define किया गया, option नमर C हो जाएगा, 221 में, movable property, और movable property की एक negative definition है, क्याता है कि वो चीज़ें जो जमीन और जमीन से permanently attached चीज़ें, उनको छोड़ कर सब कुछ, movable property होगा, 221 में, आई यही, जब हम IPC पढ़ते थे तो इसका section जो था, 22 में movable property को define किया गया, सब्ध ब्यक्ति की परिवांसा, मैं थोड़ा सा, सब्ध ब्यक्ति की परिवांसा जो निमलिखित में दी गई है, कि प्रकृति को द्रिश्टिगत रखते हुए मानव हत्या को किसी व्यक्ति द्वरा किसी व्यक्ति की हत्या के रूप में परिवासित नहीं किया जा सकता है एक बड़ा टेक्निकल टाइप का है लेकिन अब यह देख लिजे कैसमें है व्यक्ति सब्दों को कहां डिफाइन किया जाइए भारति न्याय सनहिता के और यह कहता है कि ब्यक्ति सब्द के अंतरगत कमपनी, संगम या ब्यक्तियों का निकाय भी आता है चाहे वो निगमित हो अथवा नहीं है लेकिन अब यह definition जो उपर रिखी हो इसका क्या मतलब है यह कहता है कि मानव हत्या करने का काम जो है इनको कमपनी नहीं कर सकती उसके लिए human being का होना जोड़ी है अगला प्रस्न है आपका भारतिय न्याय सनिता कि धारा दो अठाइस के अंतरगत में में से कौन लोग सेवक की परिवासा में नहीं आता है यह लोग सेवक की जो बात कर रहे हैं हम लोग आई-पी-सी के सेक्शन 21 में हुआ करता था और बहुत बड़ा सेक्शन है तो यह लोग सेवक की परिवासा में कौन नहीं आता है तो इसमें सी जो आप्शन आपको दिख रहे हैं उसमें कौन सा आ जा रहा है सरकारी विद्यालय का सिक्षक जो है वो लोग सेवक की परिवा मुख्यमंत्री लोग सेवक है लेकिन विधायक लोग सेवक नहीं है यह भी बात थी तो मुख्यमंत्री लोग सेवक है यह किस केस में कहा गया था मुख्यमंत्री लोग सेवक होता है अगला है भारती नयाय सनहिता की किस धारा में स्वेच्छय सब्द को क्या गया है कि स्वेच्छय सब्द को कहा परिभासित किया गया है यह सेक्षण 223 में होगा सेक्षन 223 में होगा पहले यह सेक्षन IPC के section 39 में हुआ करता था स्वेक्षया कहां गया option number C से यह 23 करें, 33 तो यह स्वेक्षया का मतलब कोई कारी को कोई व्यक्ति voluntarily करता है यह कब कहा जाता है किसी कारी को कोई व्यक्ति voluntarily याने स्वेक्षया करता है तो जब वो उस कारी को उस साधन से करता है, जिसके द्वारा करने का उसका आसे है, या ज्ञान है या विश्वास करने का कारण रखता है, किसी कारी को माना जाता है कि उसने स्वेक्षया किया है, जिस कारी को उन साधनों के द्वारा करता है, जिन साधनों से करने का उसका इरादा था, या नालेज या reason to believe था, तो ये परिभासा है 233 में, उच्चतन नियाले द्वारा भारतिय धंड सहिता की धारा 349 जो अब क्या हो गया है, 35 और 190, अब जो बदल के हो गया है, कि मन्द विभेद के रूप में कौन सी केस में बताया गया था, कि दोनों के बीच अंतर है, 349 यानि अभी को जो 35 है, और क्या कहते हैं, 190, कौन सी केस, कई बार पूछी गई है, एक्जाम में, नानक चंद वर्सस स्टेट अफ पंजाब, नानक चंद वर्सस स्टेट अफ पंजाब के केस में बताया गया था, कि इनमें अंतर क्या है, बने समान नियास है और समान नियुद्धिस, कामन इंटिंशन और कामन आपजेक्ट के भीज़ डिफ्रेंस है, अगला प्रस्ण है कि भारति नयाज सनीता की धारा चार में, कितने प्रकार के दंड उपबंदित किये गा है, छे, पांच, चार, साथ, दंड के प्रकार जो है, दारा, चार में बताये गए हैं, कितने प्रकार के दंड है, और सन नम्मर ए हो जाएगा, छे, प्रकार के दंड है, आइस पीची के अंतर का अध्र का प्छे होये दंड कितने थे, पांच प्रकार के थे, death sentence, life imprisonment, imprisonment जो दो प्रकार का, simple और rigorous, forfeiture of property, fine, अब एक क्या आ गया है, जुड़ गया है, community service, community service, यानि सामुदाइक सेवा एक नया दंड जुड़ गया है, सामुदाइक सेवा एक नया दंड जुड़ गया है, इसके लिए आपको IPC नहीं बताएगी, मतलब BNS नहीं बताएगा, इसके लिए BNS का section 23 के class number 3 में जो स्पस्टी करण है, वो जब आप पढ़ेंगे तो उसमें पता चलेगा, BNS नहीं, BNS का, वो पता चलेगा कि आखिर ये किसको कहते हैं, मतलब समुदाइक सेवा यानि community service क्या है, community service का मतलब वहां पर ये बताएगा है, कि जो कोई कार किसी अपराद के किये जाने पर, किसी ब्यक्तिद्वारा community के किसी समुदाइक सेवा के लिए किया कौन सी धारा में है, यह section 4 में है, IPC की कौन सी धारा थे, section 53 थी जो दंडे के प्रकार बताती है, next try, निमन मैंसे किस मामले में उच्चतम नयाले ने, मौत की सजा के लिए, दुरलब से दुरलब, यानि rarest of rare का सिध्धान दिया थे, कहा था कि death sentence के अवल, rarest of rare केस में दिया जाना चाहिए, इसमें से कौन सी केस है, बढ़ी असान है, क्योंकि यह बात तो सभी जानते है, option नमर सी हो जाएगा सही, बेच्चन सिंग या बच्चन सिंग वरसेस state of Punjab केस, समुचित सरकार, यानि appropriate government, किसी अभियुक्त देखती के मृत्यु दंड को किसी अन्य दंड में लगुकृत कर सकती है, कैसे कर सकती है, किसी अन्य दंड में लगुकृत कर सकती है, अभियुक्त की सहमती से, अभियुक्त की अधिवक्ता की सहमती से, अभियुक्त के नातेदार की सहमती, पर उसमेंसे कोई नहीं, क्या कह रहा है, आप्सन नुमर डी सही हो जा रहा है, इसमें से कोई आप्सन सही नहीं है, क्यों? क्योंकि जो कम्यूटेशन होता है, कहां गया कम्यूटेशन होता है, इसके लिए जो होता है वो सहमती के बिना, सहमती के बिना ही कम्यूटेशन होता है, अगर यहीं पर आपका हो जाता सब्द रेमीशन अचाहे सपैंस नियानी उसको हम लोग क्या कहते हैं परिहार और निलंबन यह सब सहमती सही होते हैं लेकिन हम कम्यूटेशन की बात कर रहे हैं तो सम्रूट समस्पार्टी के बीना यह कारी कर देती ठेक गड़ दूसरी बात कहा है तो section फाइफ में प्रोविजन है, एप्रोप्रियेट गवर्मेंट कम्यूटेशन कर सकती है. नेक्स्ट है, ये कहता है, नेक्स्ट कोश्चन, कि भारती न्याय सनिता की धाराच्छे के अनुसार, अन्यथा बंधिस्तियत सिभाई, लाइफ इंप्रिजनमेंट को कितना मानेंगे, अदर्वाइज कितना मानेंगे, ये क्या है, आईपीसी की बात जो थी, वो सेक्शन 57 में आईपीसी के ये बात बताई गई थी, कितना मानेंगे, तो ये 20 साल मानेंगे, अप्सन नमबर, लेकिन अब BNS के कौन से धारा में ये बात बताई गई है, ये सेक्शन 6 में है, सेक्शन 6 में बताई गया है, कि लाइफ इंप्रिजनमेंट को हम 20 साल मानेंगे, कब? जब भी निकिगड़ना करें हो यानि जब एक वटा चार एक वटा दो एक वटा छे इस तरीके का कुछ काल्कुलेशन करना होता है ऐसी दसा में हम 20 साल माने लिए अधर्वाइस लाइफ इंप्रिजन्मेंट का मतलब जीवन कारवास का मतलब जीवन भर का कारवास यानि सेस जीवन का करवास होता है जब तक जिंदा रहोगे तब तक जेल में रहोगे ये इसका मतलब होता है जहां कि वह रासी अभिव्यक्त नहीं है, जितने तक का जर्मानाँ हो सकता है, वहां भारतिय न्याय समिता के धर्ख, अपरादे जिस रकम का जर्माने के लिए उत्तरदाई होगा, वह कितना होगा? जहां अधिक्तम रकम नहीं है, वहां कितना फाइन लगा सकता है को dominate? आपसर नमर सी ये कहता है आयसी मित किंतु अट्यधिक नहीं हो सकती है मतलब unlimited हो सकती है, excessive नहीं हो सकती है, अब ये बात कहां बताई गई है, तो section 8 में बताई गई है, और ये पहले जो IPC थी, IPC के कौन सी धारा में बताई गया है, तो section 63 में बताई गया है, कुछ जरूरी section जो है, उसको मैं बता देता हूँ, सारे section को मैं नहीं बताऊँगा कि य IPC में कौन सा था, अब कौन सा है, हाँ कुछ जरूरी है, जहां से प्रस्न बन सकते हैं, हो सकता है, अभी भी पूछ दे, कुछ कोई idea तो है, नहीं कि हम लोगों को जो अभी BNS पर प्रस्ना आएगा, तो उसमें IPC नह पूछ दे, कह देगा कि ये प्रावधान अभी जिस ध जादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, अब किसी ब्यक्ति को, अगर पेन चोरी, दस रुपए की पेन की चोरी के लिए आप 200 रुपए की फाइन लगाते रहें, तो ये एक्सेसिब, लिखा है, चीप जुडिसियल मजिस्टेट ने अभीक्त को, आईपीसी के सेक्शन 1172 में 5 वर्स के कारवास और 10.000 रुपए जुर्माने से धंडिक किया, भारती न्याय सनहिता गिधारा 1172, अधिक्तम कारवास 7 वर्सका है, मजिस्टेट अभीक्त को जुर्माने के संदाने व्यतिक्रम करने पर अधिक्तम कारवास कितना दे सकता है, पढ़िए, इसको एंसर बताईए तो, इसका एंसर बताईए, आपसन क्या हो जाएगा, 21 मा, क्यों हो ही, एक बटे चार वाला फार्मूला, मैंने भी नसस में बताया था, कुछ बच्चों ने उसमें मैसेज किया था कि सर, इतना नहीं होगा, समझेगा फिर से, ये बात, सेक्शन 8 के क्लास नमर 3 में करेक्ट कर लीजेगा, चुकि नई चीज है, तो मेरे लिए भी थो थोड़ी सी नहीं है, हम लोगों ने भी IPCC, RPC बहुत पढ़े, लेकिन ये चीज मेरे लिए भी नहीं है, थोड़ा सा देख लीजेगा, आठ तीन में ही होना चाहिए, और इसक करने पर कितना दिया जा सकते है, तो क्डिफार्ट करने पर उसके लिए मैक्सिमम जो imprisonment हो सकता था, जितना दिया गया उतना नहीं, जितना हो सकता था उसका 1 फोर्त से ज pressing का 1 फोर्त कितना होगा, साथ वर्त का मतलब 84 मंथ, 84 मंथ, अब इसका 1 फोर्त करेंगे, तो Him, 20 से ज्यादा नहीं हो सकता है भारतिय न्याय सनिता 2023 के अपर जूर्माने या सामुधाइक सेवा से दंडनी है क्या है पहले केल जूर्माने के बात होते थी अब केवल फाइन या सामुधाइक सेवा यानि कम्यूनिटी सर्विस से punishable है और अभियुक्त को 5,000 रुपए के जुर्माने से punish किया गया है तो default करने पर कितनी jail होगी अब देखिए कितने केवल fine से punishable मामलों की हम बात कर रहे हैं केवल fine से punishable मामलों की कर सकते हैं कर रहे हैं कितना होगा यह होगा option नमबर B दो माह से अधिक नहीं हो सकता क्योंकि मामला 5000 रुपए तक का है तो दो माह से अधिक नहीं होगा और यह section 8 के class नमबर 5 नहीं बताए गया है और यह बात जब IPC पढ़ते हैं तो section 67 में बात बताई थी जो केवल fine से punishable मामले हैं तो यह हो सकता है अब इसमें देख लीजिए थोड़ा सा आठ पांच में कुछ चीजें बताए गए हैं जैसे अगर केवल जुर्माना जो 5000 तक तक से punishable है ऐसे मामलों में दो महिने से अधिक नहीं हो सकता जो दस हजार से है उस मामले में चार महिने से अधिक नहीं हो सकता और अन्य दसा में जो होगा वो अन्य दसा में एक वर्स से अधिक नहीं हो सकता और छे महिने से अधिक नहीं हो सकता पहले यह छे महिने था अब BNS की देन है कि वो ऐसा हो गया, क्लियर रहेगा, यह दिखे तीन-चार पर उसने बन रहे हैं से, सेक्षन एट का क्लास नमर फाइफ यह काता है, जो केवल फाइन से पनिशेबल अफेंस हैं, ऐसे मामलों में क्या होगा, जो 5,000 है, इसमें तो 5,000 है, दो महिना अधिक्तम जेल हो सकती है, उसको डिफाल्ट है, दस हजार है, तो चार महिना, और अन्य दसा में मानि उससे ज़्यादा है, तो एक वर्ससस ज़्यादा किसी भी दसा में, केवल फाइन से परिशेबल मामलों में जेल नहीं होगी, हाँ, ध्यान रखिएगा, ये जेल काट लेने से, फाइन देने से मुक्ति नहीं मिलती है, फाइन तो आपको देना ही पड़ेगा, वो तो आपने फाइन नहीं दी थी, इस गल्ती के लिए आपको जेल हो रहे हैं, एक्स को भारतिय न्याय सनेता की धारा 182 के तहत अपराधों के लिए दोस्सिद्ध दिखिया गया है, जो केवल जुर्माने से दंड़नी है, एक्स को 600 रुपे जुर्माने का दंड़नी दिया गया है, हालांकि एक्स इस जुर्माने का भुक्तान करने में असफल रहने पर, एक्स कितने समय के लिए करवासित पिया जा सकता, बताई, आसान है न, क्यों अभी तो हमने बताया था कि 5000 रुपे तक, जो मामला होगा उसमें 2 महीने होगो, 10,000 कख वाला मामला रहेगा तो उसमें 4 महीने और अने 10 में 1 वह कोई सेक्शन बताया था मैंने, सेक्शन मैंने बताया था, सेक्शन 8 का क्लास नमबर 5, चलिए देखते हैं हमारी मेहनत आप लोगों के लिए कितनी सार्थक होती है थोड़ी मेहनत तो पड़ जा रही है इतना लंबा लंबा लेक्षर लेने में लेकिन बड़ा अच्छा लगता है जब आप लोगों का फीडबेक आता है कि सर बहुत बढ़ियां बहुत अच्छा र अपराधव के लिए दोसिद ले ऍजैंगों कि अपराध है कि यह उन अपराध ऐसे किसंद के लिए थांगों के लिए यह ने za अपराद तो किया है जैसे या तो मैंने चौरी की होगी या जनते हुए कि चोरी का समान उसे हमने अपराद किया होगा. तो इस तरीके से कई अपरादों का संदेह उसमें जा चबता है कि तो ऐसी स्थिती में दंड जिसके लिए होगा वही दंड दिया जा सकता है और यह बात section 10 में बताईगी आपके जो अभी BNS पढ़ गया है और यह बात IPC के section 72 में बताई जाए थी उमीद है कि यह बात समझ में आई होगी कि जब doubt है कि कही अपराध हो में से कौन सा किया गया है किया गया है कौन कि किया गया तो ऐसे स्थिति में सबसे कम दंड जिसके लिए है वही दंड दिया जाएगा section 10 यदि कोई अपराधी एक वर से अधिक अधिक के लिए करवास से दंड दिश्ट किया गया है तो एकांथ परिरोध की अधिक कितने से अधिक नहीं हूँ solitary confinement के संबंद में जो provision था solitary confinement के संबंद में जो provision है वो section 11 याद रखेगा important section पहले जो section 73 हुआ करता था यानि 11 और section 12 में भी इसके लिए बात की गए है और यही section 73 और 74 में बात की गई थी IPC के अब एकांथ परिरोध के लिए अब यहां एक साल भले दिया हुआ हुआ है लेकिन maximum कितना हो सकता है अगर यह भी पूछे तो तीन महिने से ज्यादा solitary confinement नह कालने कैदियों से अलग ले जाके कमरे में बंद कर देना अब इसके लिए थोड़ा सा समझ लीजिए कि आखिर इसमें कैसे calculate करेंगे जैसे अगर मान लीजिए कि कोई अपराद जो केवल 6 माह के कर आवास से publishable है ऐसे मामलो में जो दंड होगा वो कितना हो सकता है maximum एक महिने का हो सकता है लिखा नहीं पा रहा एक महिने का हो सकता है एक मिनट वेट करना एक मिनट नहीं कुछ सेकेंड वेट करना पड़े कि मुझे लग रहा था कि हैंक कर गया है तो कोई अपराद चली मोखिक रूप से बता देते हैं कोई अपराद जो छे महीने से कर्विक्ट किया गया उसमें उसमें solitary confinement कितना हो सकता है उसमें solitary confinement जो हो सकता है वो केवल एक महीना हो सकता है जो छे महीने से ज्यादा है लेकिन एक साल तक है उसमें solitary confinement कितना हो सकता है दो साल और दो महीने हो सकता है और एक वर्स से अधिक वाला अगर मामला है तो उसमें solitary confinement कितना हो सकता है कितना हो सकता है तो उसमें तीन महीने हो सकता है चाहे इतना भी जादा हो मतलब कुल मैक्सिमं कितना हो सकता है तो मैक्सिमं कितना हो सकता है तो वो हो सकता है तीन महीने सेक्षन 73 था सेक्षन 73 पर ये भी कहते हैं सेक्षन 73 के समद्ध में ये भी कहते हैं सेक्षन 73 में सेक्षन 73 में कहता है कि प्रायस्चित्ता का सिध्धान कहां है प्रायस्चित्ता का सिध्धान तो यही धारा है किसी भी दसा में कितना हो सकता है अच्छा नहीं भारती नहीं से अधिक नहीं होगा यह थोड़ा सा आधिय धूरी बात है कितने से अधिक नहीं होगा और जितनी दिनों का सलीटरिक कम करणमेंट म कम से कम उतने दिनों का रेस्ट का मतलब उसे आम्रकैदियों के साथ रहना लेकिन ये कहता कि किसी अपराद में अगर सजा तीन महीने से ज़्यादा की तो ऐसे मामलों में उसे एक महीने में साथ दिन से ज़्यादा का सलिटरी कनफाइनमेंट नहीं दिया जासेगा चलिए आगे बढ़ते हैं मुदू सामान में अपवाद निमलिखित में उलिखित है चेप्टर नमर जो है जनरल एक्सेप्शन कौन से चेप्टर में आ गया है जनरल एक्सेप्शन किस चेप्टर में आ गया है तो आपसन नमर ए हो जाएगा चेप्टर नमर थ्री में पहले च चेप्टर नमर 3 में हो गया है और यह section कहां से कहां थक है? section 14 से लेके 44 तक, 14 से 44 तक, पहले IPC के अंतर गया chapter नमर 4 हुआ करता था, जो 76 से लेके 106 तक था, तो यह याद करिए, 14 से 44 चेप्टर नमर 3, इग्नॉरंसिया जूरिस नान एक्जिकियू साथ का क्या आर्थ है? इसका आर्थ होता है, कि बिधी की भूल, ignorance of law is no excuse, बिधी की भूल छम्मे नहीं है, किस चीज की भूल छम्मे है, तब ठीकी है, नेक्स्ट है, इग्नॉरंसिया फैती एक्जिकियू साथ, इसका मतलब क्या ह गया आपसन नमर ए बिधी की भूल्च हम में है आपसन नमर सी हो जाएगा एग्नोरेंस आफ फैक्ट इस एन एक्स्क्यूज मैंने तथि की भूल आपको करने की अनुमती है लेकिन बिधी की भूल करने की अनुमती नहीं है और यह बात आपको मिलेगी कहां सेक्शन 14 में भी और सेक्शन 17 में भी दूनों में तथि की भूल की बात की गए यह कि तथि की भूल बचाओ चौदा जो होगे वो बाउंड बाइला की बात करेगी जिसे करने के लिए कोई व्यक्ति बिधी द्वाराबद है या अपने आपको बिधी द्वाराबद समझता है बचाओ है या जस्टिफाइड बाइला समझता है ऐसे स्थिति में वो बचाओ मिलेगा तथि की भूल का लेकिन बिधी की भूल का 14-17 दोनों में कहता है कि बिधी की भूल के अधार पर कोई कारे करेगा तो बचाओ नहीं मिलेगा क्योंकि इग्नोरेंस आफ लाज है वो एक्स्क्य लेता है और ए ने भूल कर दी कौन से भूल की है उसने कौन से भूल कर दी है mistake of fact किया है और यह अभी जो हम लोग बात कर रहे थे 14 की वो 14 का example number example number 3 अर मतलब example number B example number B ही है यह गिरफतार करने के लिए किसी को जाता है और गलती से किसी और को गुरफतार करने था उसने कोई अपराद नहीं किया अगर उसने एकाम good faith में किया बिधी के समादेशों के अनुतर में अपने वरिस्ठ आदेश से एक सैनिक कोब भीड पर गोली चला दिता है को ने कोई अपराद नहीं किया यह परतिरेक्षा भारती नया सनहिता के किस धारा में मिलेगी यह यह ने बांड वाइला मैंने कहां पता था section 14 बिधी द्वारा अबद है senior officer आदेश देगा तो उसको करने के लिए बांड है तो वो लिए इसको याद करना पड़ेगा 14 में बाउंद और 17 में जस्टिफाइट तो यह सब चीजें याद करनी पड़ेंगे आपको जब न्याइकता कारी करते हुए न्याधीस किसी ऐसी सक्ति का प्रयोग करता है जिसके बारे में उसे गुड़ फेत में विश्वास है कि वह बात section 15 बचा लेगी उसको कि न्याधीस अगर कोई कारी करता और उसे लगता है कि विधी ने उसको यह सक्ति दी हुई है ऐसा करने की कर देता कोई अपराद नहीं है कि भले ही उसे वह ऐसा करने की सक्ति न रही है अपराद में को section 15 बचा लेगा IPC की कौन सी धारा बचाती भारती न्याय सनिता कि निमने किस धारा के अंतरकत न्याले के निड़य आदेश के अनुसरण में किया गया कारी अपराद नहीं है न्याले के अभी देखिए कर रहा है तो उसको जैसे जलाद को यह बचा रहा है कि फांसी लगाने वाला जो जलाद है उसको बचा रहा है पहले यह section जो था 78 था IPC का अब जो हो गया हूँ परिक्षा में तलासी के दौरान आप पढ़िए क्योंकि मैं कितना पढ़ूंगा आप लोग भी थोड़ा सा सयोग करिये उसके पैंट में हाथ डालेगा है कौन सा बचाव मिलेगा उससे कि इसमें option number 20 ही हो जाएगा कोई अपराध नहीं किया उसने क्योंकि वह भी mistake effect है उसने लड़की को लड़का समझ लिया आगे बढ़ते हैं भारती नियाय सनिता का कौन सा उबंद्य कहता है कोई बात अपराध नहीं है जो दुरघटना से दुरघटना या दुरभाग्य से होता है कौन सी धारा में है यह दुरघटना या दुरभागे से यह देखिया हमने बताया था मिस्टेक आफ फैक्ट ही है सत्र में जस्टिफाइड वाई यहां ठार में है एक्सिडेंट एक्सिडेंट है न सेक्षन 18 आप पढ़ेंगे पहले दुरघटना सेक्षन 80 में उसे में द्याम पल आता है कि एक बैकति जो है लोगड़ी काट रहा है और अपनी सावधानी से काट रहा है और वो लोगड़ी निकल के या जो फल है चोट लग जाती कौन सा अपराद नहीं किया है और उसे में एक तरीके से है कि एक जगह ऐसी लकड़ी काट रहा है जब अच्छे खेल रहे हैं लोगा निकल के बच्चे को लग जाता है उसके मृतिव हो जाती कौन सा अपराद किया उसने उपेच्छा से मृतिव का कौकी और से उचित सावधानी का कुई अभाव नहीं था तो कौन सा अपराद किया है उसका कारिव माफी हो गें जब सावधानी से काम कर रह तो अब यहीं कहता कि वहां लकड़ी काट रहाता जा बच्चे खेल रहे तो बच्चे को लगा तो क्या हो जाता ऊपेच्छा द्वारा में धुक्त भाम कर नमलिकित में से कौन से माम्रुम भारती नयाय सभilikां कौम लोग काते हैं नेसेसिटी बच नेसेसिटी को बचा को रूप में कौन से महामले में नहीं लिया जा सकते आपसर नम्मर भी हो जाएगा यह कोई तूक नहीं बनता है इसका यहां बचा नहीं मिलेगा कि निर्दोस ब्यक्ति के ब्यपर अभिक्त के हानिका नहीं बनता है चली आगे बढ़ते हैं ऐसा तो नहीं निक में जल्दी जल्दी क्वेश्चन करा दे रहा हूं क्योंकि दिखे थोड़ा सा जल्दी तो रहेगा आप लोगों को अगर लगे कि थोड़ा जल्दी हो रहा है ना यूटूब की स्पीड थोड़ी कम कर दीजिएगा होता है ना क नार्मल से अधिक करने का भी आप्सन है लेकिन आप लोग इतने प्रतिभास आली है ना कि 90% बच्चे जो है वो जो ब क्लास देखते हैं तो स्पीड बढ़ाई के देखते हैं ज्यानी है ना जब स्पीड बढ़ा के आप देखेंगे पहली बार दूसरी बार मत आप लोग फटा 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 यह सब्जेक्ट मेजर कर लेंगे आपको टेंशन खतम हो जाएगा प्रीकार बस जीएस थोड़ा सा ध्यान देदी जीएगा जीएस और पुलिस अगर संभव रहा तो मैं पुलिस एक्ट के भी कुश्चन करा लोगा तो टेंशन ख जान की सुरक्षा करना करतब हैं लेकिन अगर उसकी जान बचाने के लिए अपनी जान दे देना यह बहुत ज्यादा बड़ा पवित्रकार है किसने कहा था यह लाड कोलरीज ने कहा था यह सेक्शन 81 यानि अभी जो हम लोग पढ़ रहे हैं कि नेसेसिटी कौन सी धारा में हम लोगों ने पढ़ा नेसेसिटी 19 में पढ़ा तो नेसेसिटी यानि आवसक्ता से ही संबंदित है लाड कोलरीज ने कहा था किस केस में कहा था आर वर्सस डड़ले एंड स्टीफन ड़ले एंड स्टीफन ड़ले और स्टीफन के केस में वही बच्चे को मार के खा गया थे जो लोग, सब जानते हैं इस कहानी के, तो उसमें जो कोट ने कहा कि वाई तुम को कैसे पता था कि तुम्हारी जान ज़्यादा किम्ति है, तुम ही मर गये होते हैं, बच्चा खागे जी जाता, कुछ काम हो जाता, देश के बाला हो जाता। नेक्स्ट है कि डॉली इन कैपेक्स, अपराद करने में अक्षम का सिध्धान भारती नयाय सन्हिता के किस धारा से संबन देते हैं, डॉली इन कैपेक्स, देखिए, डॉली इन कैपेक्स जो IPC में हम लोग पढ़ते थे, वो सेक्शन 82 पढ़ते थे, और 82 ये कहता था कि 7 वर् अक्षम माना जाता है, यानि वो कुछ भी कर देगा पूरी तरीके से माफिये है, अना, absolute immunity इसको मिली दे, और वही सेक्शन 83 जब हम लोग पढ़ते थे, 83 पढ़ते थे, तो उसमें लिखा होता था कि 7 वर्स से अधिक और 12 वर्स से कम आयू का जो बच्चा है, और वो अगर अपराद करने में मतलब मानसिक रूप से वो और परिपक्व है तो उसे बचाऊ मिलेगा, ये बात अब कहां आ गई, 82 वाली बात आ गई, 20 में, और सेक् एक केस में, ठेक है, उसको हिंदी में कभी-कभी डाले इन के अपेक्स को अक्षम गुडिया का सिधान्त में लिख देते हैं सब, कोई बात अपराद नहीं है, जो कितके सिसु द्वारा की गई, कोई बात अपराद नहीं है, जो 7 वर्स से कम आयू के, मतलब 7 साल से नीचे क बात अपराद की बात कर रहे था, कोई अपराद नहीं होता है, कौन सा सेक्षन है यह, यह 20 में बात की गई है, जो ले इन के अपेक्स, इसी वज़ा सिखाते है, बालक के कृत जिनको भारती नया सनिता में समान ये अपवादों के रूप में उपंधित क्या है, वडित है, बालक का कृति है, समझ रहे हैं, बालक का कृति, यानि 7 वर्स से कम वाला और 7 से 12 वाला बालक का कृति है, तो कौन सी धारा में आ जा रहा है, आप्सन नमर 2 हो जाएगा 20 और 21, 7 साल से नीचे 20, 7 से 12, 21, 9 वर्स का एक बालक सोने का हार चुराता है, और वह तत्वस्चात तुरंट अभ्यूत को बेच देता है, क्या यह चोरी का दोसी है, पढ़िए आप्सन, आप्सन पढ़िए, उसके अधार पर हमको आइंसर देजी, 9 वर्स का बालक है, समझ लीजिए, हार चुरा के बेच देता है, दोसी है, क्योंकि भाई बालक समझ रहा है कि हम का कर रहे हैं, लेने के बाद बेच दे रहा है, तो वो कारे की प्रकृति को समझ रहा है, जबकि यह साथ से बारा हुआँवाले में धारा 21 क्या कहती है, कि तभी उसे मिलेगा जब वो ऑपरिपक को समझ का होगा, जब यह मैच्योर्ख होगा, अब परिपक्त समझ के सिसु द्वारा क्यारी किया जाएगा, यह तो परिपक्त हो है, तो समझ में रहा है कि हार चुरा के बेचेंगे तो पैसा मिलेगा, और भी तुरंत बेच दोने पकड़ा जाएगे, भारती दंड सनिता की धारा 83, अब कौन सी हो गई है, 21, कि अंतरगत कौन सा सरुप्रमुख होगा है, section 83, यानि 7 से 12 वाले पर लीडिंग केस क्या है, इसमें option आपके सामने है, देखे, यह है option नमर B, उल्ला महापात्रा, उल्ला महापात्रा में 11 साल का बच्चा था, और 11 साल के बच्चे ने एक बच्च्च को जाके चाकुसमाब भी दिया, माना गया कि उकार के नेचर को समझ रहा था, उतना बच्चा नहीं था, होसियार था, तो इसलिए उसको दंडित किया गया, मुसमात ओए मोना की भी केस इसी पर है, मुसमात ओए मोना की भी केस है, लेडिंग केस है, अल्ला महापात्रा वर्स इंपरार की केस है विक्रित चितता अनसाउंडने साफ माइंड जीसको कहते है क्या परिभासित है परिभासित नहीं है विक्षिप्टा के समान नहीं माने जाती साधान अपवाद नहीं क्या सही होगा इसमें से अप्सन नमर एस अहीं हो जाएगा परिभासित नहीं है लेकिन इसके प्रावधान जो हैं वोसेक्षन विटाद में बतायागे कर बात अपराध नहीं सब्सक्राइब अगर तो उसके बारे में बताया है लेकिन defined नहीं किया गया है non-composementist non composement का क्या मतलब गए नाम सही कुछ हब तक तक कलियर हो जा रहा है 22 नान कमपोस्मेंटिस देखिए क्रम वही चल रहा है आज आई पीची में आपने पढ़ा है आपने 20 और 21 में पढ़ लिया बालक वाला 22 में आप पढ़ रहे हैं स्वत्ख चिक 84 मतलब unsoundness of mind unsoundness of mind कहां आ रहा है section 22 एक बार मैं revise करा देता हूं एक बार रिवाइस करा देता हूं section 14 mistake of fact bound byla section 15 ने अधीज द्वारा गलती से काम कर देता है section 16 ने आले के आदेश के अनुसरण में जल्ला जैसे काम कर देता है section 17 mistake of fact justified byla section 18 section 18 यह हो जाएगा accident फिर उसके बाद section 19 necessity section 20 section 20 साथ साल से नीचे section 21 साथ साल से उपर वारा से नीचे section 22 unsoundness of mind section 23 मत तता जो अनेक्षिक मत तता है section 24 स्वेक्षिक मत तो धारा याद करीगा सब धाराओं से प्रस्णाते हैं निमलिखित में से कौन से मामले में house of lards ने बिक्षिप्त था कि बचाव के संबंधित प्रस्ण के उतर दिये थे आर बनाम प्रिम्स आर बनाम मैकनाटन यह जो section 22 हम लोग पढ़ रहे हैं section 22 यानि unsoundness of mind उसको मैकनाटन के केस पर भी based करते हैं आर वर्स मैकनाटन के केस में जो सिध्धांत दिये गए थे वह उसी पर बेस्ट है तो option number C हो जाएगा next है कि भारती न्याय सनीता के कौन से धारा अनेक्षिक मत्ता के बचाव से संबंधित है अनेक्षिक मतलो involuntary intoxication involuntary intoxication कौन से धारा बताएगी आप जानते हैं 23 और voluntary कौन से बताएगी 24 मतलब बचाव कौन सा है बचाव कौन सा है समानेत या बचाव यही है यानि अनेक्षिक मतलब जो नसा किसी व्यक्ति की इच्छा के बिना और इच्छा के विरुद्ध और ग्यान के बिना दे दिया गया हो यानि जबरदस्ती दिया गया हो चाहे उसे कुछ चीज में मिला के उसके ग्यान के बिना दे दिया गया हो और उसकी किVERDER Venus में कोई Offence कर देता तो वो Diference है बचाव मिल सकता मैं लेकिन स्वेक्षिक मतता के मामले में समानित या बचाव नहीं मिलता, आसे के संबंध में बचाव बिल्कुल नहीं मिलता, अरे आसे के संबंध में बचाव मिलता है, ग्यान के संबंध में बिल्कुल बचाव नहीं मिलता है, अब उसको तो यहां तो डिस्कस नहीं किया जा स तो कभी पढ़ाएंगे आप लोगों को तो पता चलेगा यतना समझ लिजे कि आसे के समझ में थोड़ा बचाव है थोड़ा ज्ञान के समझ में कोई बचाव ही नहीं है जो स्वैक्षिक मतता होगी अनैच्षिक मतता बचाव इस पर कुछ केसे हैं मतता से संबंद कुछ केसे हैं यह जैसे आप मतता के संबंद में आप पढ़ेंगे आर वर्सेश किस होगी आर वर्सेस लिप मैन की केस होगी उसके अलवा एक केस होगी बासुदे वर्सेस स्टेट आफ पेपसू जिसमें एक साइनिक ने गोली मार दिया था एक बरात में एक लड़के को उसके अलवा आपको उसको भी रेख सकते हैं उसमें केस और है डी पी वर्सेस बीयर्ड डायरेक्टर आफ प्रॉब्लिक प्रोसेक्यूटर वर्सेस बीयर्ड की केस है तो वह बहुत सारी मतता पर केस हैं अब कि अ यह हो गया चली यह हो गया आपका स्वेक्षिक मतता के बारे में कौनसी बात हो गया सेक्शन सेक्शन हो गया चली आगे बढ़ते हैं भारती नयाय सनिता कि धारा 25 किस बिधिक सुक्ति पर आधारी थे तो यह आप पढ़ लिजी कि वोलेंटी नाट फिट इंजूरिया सहमती वाली बात आ गया तो सहमती वाली बात आ गया और सेक्शन पचीस ही रही पचीस से लेके तीस तक की जो धाराएं होंगी वो सहमती से ही संबंधिक होंगी आला कि धारा तीस में यह कहा गया है कि सहमती के बिना उसके फायदे के लिए किया गयाकार लेकिन हम लोग चुकि इससे कनेक्टेड मानगे चल रहा है तो ये वोलेंटि नाट्फिट इंजूरिया पचीस में रिलेटेड है प्री में पूछा जाता है पहले ये बात पूछा जाता था सक्शन एटी सवड़ेंगा जो सहमती देटा उसे छती नहीं है तो सहमती से एगर कोई छती की जाती है तो छ खेल के समय चोट लग जाती है क्या होगा खेल के समय चोट लग जाती है क्या होगा आपसन नमर सी हो जाएगा औरने कोई अपराध नहीं किया और कौन सी धारा इसको बचा लेगी सेक्शन 25 सेक्शन 25 बचा लेगी क्योंकि सहमती से किये गए कार इसे छती नहीं होती जिस समती को 18 साल से उपर का कोई व्यक्ति देता है तो उससे कोई छती नहीं होती बस वो ध्यान रखिया गाए ग्रीबियस हर्ट में हो जाएगी डेथ के लिए हो जाएगी चलिए यही पढ़ लिजिए एक विद्यालाय का सिक्षक ए अनुसासन लागू करने के प्रयोजनों के लिए एक 11 वर्स की आयू कि एक छाद्र को हलका सा दंड देता है कोई अपराद ही या उसने मताई को यह अपराद है उसका ऑप्सन नमर ए है 27 की प्रत्रक्षा का दावा कर सकता है और यह बहुत ट्रेडिशनल कोश्चन हो गया है यानि पहले भी यह बहुत पूछा गया है पहले यह सेक्षन नमर 89 का बचा गयता था और सेक्षन 27 क्या प्रोविजन यह कहता है न कि अगर कोई सिसू कि गार्जियन की सहमती से या गार्जियन द्वारा सिसू के गार्जियन की सहमती से या गार्जियन द्वारा उसके फायदे के लिए कोई कार किया जाता है तो वो कारे अपराद की स्रेडि भी नहीं आता है, लेकिन सिसु की उम्र कितनी होनी चाहिए, बारह वर्से कम होनी चाहिए, तो यहाँ 11 साल की बात की जा रही है, तो यह साध्धारा बचा रही है, भारती न्याय सनेता के कौन सी धारा उन सर्थों का वर्ण करती है जिसमें प्रात की गई सहमती को स्वतंत्र सहमती नहीं माना जा सकता है मतलब यह कहता है कि कौन सी ऐसी धारा है जो कहती है कि इन परिस्थितियों में सहमती स्वतंत्र नहीं हो पहले यह धारा जो होती थी ने वो section 90 थी, IPC की धारा, लेकिन अब वो धारा बदल के क्या हो गई है, 28 हो गई है, अब 28 धारा ये कहती है कि अगर कोई सहमती भाय में दी जाए, भरम में दी जाए, मतता के अंतरगत दी जाए, विक्रेचितता में दी जाए, 12 वर से कम आयू के सिस्व द्वारा दी जाए, तो सहमती स्वतंत्र सहमती नहीं कला जी, वो बैद सहमती नहीं होगी, तो वो section 28 का आता है, एक सर्जन और एक सर्जन बहुत 13 वर्स के भिखारी की सहमती से, 13 वर्स के भिखारी की सहमती से, उसके दाएं हाथ की तर्जनी अंगली का अंग भी छ कर देता है यह कार इस सदभावना से कि बहुत ज्यादा भिक्षा का दान प्राप्त होगे इस प्रक्रण में क्या इस्थिती होगी यह तो तेरह वर्स का भालक है section 25 तो यहां तक कहता है कि तुम 18 साल से भी उपर के रहोगे तब भी ग्रिवियस हर्ट के लिए नहीं कह सब्सक्राइब तो तुम ऐसा कोई काम नहीं कि सहमति नहीं दे सकते जो ग्रिवियस हर्ट की कोटिंग अब चलिए एक और बात है इसमें से कौन से आप संद्थ सही लग रहा है आपके और ने कोई अपरा नहीं सब्सक्राइब और नहीं हरने अपराधिक कारी किया है कियोंकि वह कि सहमत वयवानी थी वह मानी का मतलब गलत है उसके लिए नहीं दे सकता उसमें आप लिम देना कि लाब मतलब कि वहल आर्थिक लाब नहीं हो सब्सक्राइब तो यहां पर आर्थिक लाब के लिए किसी को नपुन्सक बना देना, किसी की उंगली काट देना, यह जो है वो सही नहीं कहा जा सकता है, तो इसलिए वो सहमती नहीं कही जाएगी और उसने अपराद किया हुआ यह ज्यादा, यह ज्यादा प्रापर सही है, यह प्राद किया है क्योंकि उसका यह खृत भारती नयाय सनिता में परिमादे, सदभावना के स्रेडी में नहीं आएगा, गुडफेथ नहीं माना जाएगा, कि आपने उसको भेग्छा ज्यादा मिले जले उसलिए उंगली काट आगला है प्रशन आपका, भारती नयाय सनिता कि धारा 30 का क्या उद्देश से है, धारा 30 का क्या उद्देश से है, पहले तो यह बदाए, जो 30 है, वही IPC का सेक्शन 92 है, IPC का 92 कहता है, कि सदभाव पुरुअक किसी ब्यक्ति के फायदे के लिए उसकी सहमती के बिना किया गया कार, यह बचाता है, तो अब यह कहता है किसको सनरक्षन देता है, तो चिकिटसा बेहसाईयों को सनरक्षन देता है, कि अगर कोई ब्यक्ति जैसे हास्पीटल से आया, और उसको बहुत है एक्सिडेंट हुआ है और एक्सिडेंट हुआ है तो उसको ततकाल आपरेशन की जोरुत है अब वो सहमत्य लेने लगेगा तो काम भी गड़ जाएगा न तो अब ऐसी स्थिति मूँ बिना किसी के सहमत्य से ही उसका आपरेशन कर दे गुड़ फेथ में अ कि मैं नहीं पढ़ूँगा इसको दी हो जाएगा न वहीं तो कर रहे है थे कि एक सल्य चिकित सक है और उसके सामने ऐसी बात आ रही है बोई अपराध नहीं किया और यह बात ऐसा नहीं कि मन से बता रहे है section 30 का example number example number 3 है वो यही example ही है उसने कोई अपराध नहीं किया तो कि गूड़ फेथ में उसका जान बचाने के लिए उसने वो कारी किया था कि एक सर्जन सद्भाव पुर्वक अपनी राय एक रोगी को संसूचित करता है कि अब वो जीवित नहीं बत्रेगा इस में शाक लग जाता हूं मर जाता है क्या होगा कौप राग किया डाक्तर में कोई अपराग नहीं किया कोई अपराग नहीं किया यह सदभाव पुर्वक दी गई communication made in good faith यह section 93 थो था IPC का वो बेत्टी को बचा लेता था कि अगर किसी ने कहा कि अब तुम ज्यादा दिन के महमान नहीं हो डक्टर ने good faith में बताया कि विचार अपना चीवन जी ले और उस सॉक से मर गया तो वह अपराद की अधिवन में आ जाएगा ने ने ओ थर्टी हाँ 31 जाएगा सक्षन थर्टी वन जाएगा नेक्स्ट है एक्टस में इन विटो फैक्टस इस नान में सेक्टरस इसका क्या मतलब देखी एक्टस में इन विटो फैक्टस इस नान में सेक्टर यह जो मैंग्जिम थी वह सेक्षन 94 पर बेख्ट सेक्षन 94 अब यह प्रस्ण जो है वह सेक्षन 32 पर बेख्ट हो जा रहा है मेरे इच्छा के विरुद किया गया कार मेरा नहीं घबरायेगा यह कहीं लेक्ट्चर में पूरा ब्येनिस करांगा मैं घबरायेगा नहीं जितना लंबा लेक्ट्चर हो जाएगा सब इसे में हम लोग कर लेंगे तो आके आपको दूसरा लेक्चार ढूढने की यह सुविजा ना हो तो ये मेरे इच्छा के विरुद किया गया कार मेरा नहीं है एक्टस मेंने इसका मतलब है और ये section 90 or 32 पर ये कहता है कि ऐसा कोई अपराद जैसे करने के लिए कोई व्यक्ति धमकियों द्वारा विबस किय खाल जा गया हो वह अपराद की कोटी में नहीं आएगा द्वारा अगर लेकिन ध्यान रखिएगा कोई अपराद का मतलब अगर हमको यह धमकी दी जाती है कि हम जान से मार देंगे नहीं दूसरे को मार दो तो ना ये काम नहीं कर सकता अपनी जान बचाने के लिए मैं दू कारे करने के लिए भी मुझे कितना भी धंकाया जाब मैं नहीं कर सकता है तो ये और ततकाल मृत्यू का भय दिया गया करो नहीं तो जान से मार देंगे तुरंत भारती नियाय सनीता कि कौन सिधारा विधित तुछ बातों पर ध्यान नहीं देती दिमिनिमिस नान क्यूरेट सेक्शन 33, सेक्शन 95 जो IPC का था वो भी यही बात कहता था कि छोटी मोटी अपर गल्तियां छोटी मोटी कारे तो होते रहते हैं इन पर विधि ध्यान नहीं देती और इसको अपराद की कोटी में नहीं माना जाता है ठीक है भारती न्याय सनीता की धारा 34 के अनुसार कोई बात अपराद नहीं है जो निम्नलिखित के प्रयोग में की जाए पहले तो मैं बता दू कि सेक्शन 34 से लेकि सेक्शन 34 से लेकि 44 तक RPD चलेगा RPD मतलब समझते हैं न राइट अफ प्राइबेट डिफेंस यानि प्राइबेट प्रतिरक्षा का अधिकार अब सुरुआत 34 से हो रही है तो क्या कहा रहा है कि कोई बात अपराद नहीं होगा जो प्राइबेट प्रतिरक्षा के अधिकार में की जाए सेक्षन 34 का प्रोविजन सेक्षन 34 का प्रोविजन वह कोई अपराद नहीं है जो नेजी रच्छा के अधिकार के प्रयोग में किया जाए यह कौन सी धारा में निखा है यह तो आप देखी रहे हैं सेक्षन 34 अभी जस्ट बात ही हुई थी प्राइबेट प्रतिरक्षा का अधिकार उपलब्द है किसको आपसन नमर सी हो जाएगा दोस्त करता से अपनी संपत्ति को वापस लेने के लिए प्राइबेट प्रतिरक्षा का अधिकार अभी लोगों को थोड़ी ना विदेविरुद जमाव के सदस्यों के विरुद नहीं हाँ ठीक है विदेविरुद जमाव के सदस्यों के विरुद नहीं आपसन नमर ए भी सही है और आपसन नमर सी भी सही है इसमें कोई आपसन है यह आपसन नमर ए और सी सही हो जाएगा यह आपसन नमर डी सही हो जाएगा ठीक है दो पक्षों के मंध्य खुली लडाई की दसा में क्या आप्सन सही लग रहा है दो पक्षों के बीच खुली लडाई की दसा में क्या सही आप्सन लग रहा है आप्सन क्या है आप्सन C हो जाएगा किसी भी पक्ष को प्राइबेट प्रतिरक्षा का अधिकार नहीं होगा जब दोनों लोग लड़ रहे हो तो लड़ी लो एक थो सिविल ला का सोत्र है जो ये कहता है कि जहां नुकसान है वही रहने देते इल्लीगल एग्रिमेंट जो होता है उसी में ये लागू होता है पारी डेलिक्टो का रूल करते हैं इनमें नहीं लागू होगा मैं याद दिला रहा हूं पारी डिलिक्टों का रूल है कि जब दोनों को अबैद होने में जब दोनों की गलती बराबर होती है तो छोड़ देते हैं अला उसी तरीके से जब दोनों लड़ रहे हो तो फिर का है का प्राइबेट डिफिंस नहीं मिलेगा किसी को भारती न्याय सनीता की धारा 35 अभिव्यक्त रूप से यह प्रकट करती है कि प्राइबेट प्रत्रेक्षा के अधिकार में अंतर्विस्ट निवंधनों के अध्रीन यह है पहली बात तुम्हें यह बता दू कि 35 में है क्या चीज़ है 35 में यह कहता है कि राइट आफ प्राइबेट डिफिंस जो है आर पीडी राइट आफ प्राइबेट डिफिंस जो है 35 यही बताता है कि वो सरीर के विरुद्ध भी है और संपत्ति के विरुद्ध भी है अपने सरीर के भी और अन्य की सरीर के भी अपनी संपत्ति और अन्य व्यक्ति की संपत्ति लेकिन ध्यान रखेगा बहुत बारीक चीज है कि सरीर के विरुद्ध जो अपराध है उसमें तो सभी अपराध हो में राइट आप प्राइबेट डिफेंस होता है लेकिन संपत्ति क के बिरुद्ध जो अपराध होते हैं उसमें केबल चार अपराधों में ही होता है चोरी लूट रिस्टी और अपराधी कती चार चोलूरिया जिसको हम लोग करते हैं theft, robbery, mischief और criminal trespass में ही जो है वो right of private defensive level होता है जो जैसे cheating, cheating में RPD नहीं होगा, criminal breach of trust उसमें RPD नहीं होगा, misappropriation of property उसमें RPD नहीं होगा, मतलब जो ततकाल बचाने वाली बात नहीं है, ऐसे RPD नहीं होता है, तो इन अपराधों में ही होता है, चोरी, loot, restore, अपराधी कती चार तो यह आपको section 35 बताता है लेकिन यह कहता है कि कौन सी ऐसी, यह प्रस्मी का मतलब क्या है, कि कौन सी ऐसी परिस्थितियां होगी जिसमें राइट अप private defense होगा ही ने, यह कौन सी धाराम बताया गया है, तो यह बताया गया है आपको, आपको आजाएगा option number A, section 37 यहीं लिखा है कि section 37 में अंतर विष्ट को बंधों के अधीन रहते हुए, प्रतेक ब्यक्ति को अपने सरीर और संपत्ती और दूसरे के सरीर और संपत्ती की सरफच्छा का अधिकार होगा है, तो section 37, चलिए आगे बढ़ते हैं संपत्ति in a Paraguay, कि में अप्राध में किस अप्राध के संबह्त में private प्रतेक्छा का अधिकार उकलत नहीं है जस्क्त पता रह उएक कि कुछ ऐसे विख्र्च्छ में तो सारे है, संपत्ति क्यल और कुछ ऐसरे अप्राध जिसमें नहीं होता है जैसे criminal breach of trust इसमें right of private प्राइबेट प्रतिरक्षा के अधिकार के बिरुद कोई प्राइबेट प्रतिरक्षा का अधिकार नहीं होता यह बात कई प्राइबेट प्रतिरक्षा का अधिकार उकलब्द नहीं होता इसके बिरुद के बिरुद बच्चे के बिरुद जहां लोग का अधिकारी की साहिता प्राप्त करने का परयाप्त समय हो इन सब यह कब नहीं हो जाएगा जहां लोग अधिकारियों की साहिता प्राप्त करने का समय है वहां अर्पेडी नहीं है अब मैं बताता हूं यह बात लिखा कहा है यह बात बताई गई है सेक्शन 37 सेक्शन 37 देखें जो बच्चा एकदम सिला नहीं पढ़ा है और अचानक से हम यह ब गवराएगा नहीं जितनी बातें आप समझ जा रहा है उतना समझे अगर कुछ बातें नहीं भी समझ में आ रही है उसे स्किप करिए दिमांग से इसको लोड मत लीजिए जब थोड़ी सी समझ ला में डेवलप हो जाएगी तो यह बात भी समझ भी आ जाएगी आटोमेटिकली कि हाँ सर ने यह बात लगाई सेक्शन और कम से कम इतना तो पता चली जा रहा है कि इस सेक्शन पर हमको कितना दम लगाना है सेक्शन थर्टी सेवन कहता है कि चार परिस्थितियों में भी उपर लिखाता न कि सेक्शन थर्टी सेवन में अंतर वे स्टुक बंधों के अधीन रहते हुई प्राइबिट डिफेंस होगा यानि section 37 चार ऐसी परिशिदियां बताती है जिसमें right of private defense नहीं होता है कौन कौन सी है जैसे लोग सेवक के कारी के बुरुध नहीं है लोग सेवक के निर्देश से जो कारी किया जा रहा उसके बिर भी right of private defense नहीं है कि जहां लोग अधिकारी की सहायता प्राप्त करने के समय है वहां right of private defense नहीं कर सकते है भारती न्याय सनिता कि किस धारा में शरीर में की private प्रतिरक्षा में मृत्यू कारिद करने का प्राप्त है बहुत राइट अप प्राइबेट डिफेंस और प्रोस्ट नहीं है कि शरीर के private प्रतिरक्षा के अधिकार में मृत्यू की जा सकती है कि शिक्षन 38 कि सिक्षन 38 बता देता हूं कि सिक्षन 38 में साथ ऐसी परिस्थितियां बताएगे जब हमला से लग रहा होकि ग्रिवियस हर्ट हो जाएगा डेथ हो जाएगी रेप करना हो अननिचुरल लस्ट हो केड़नेपिं हो एब्डक्षन हो रांगफुल कंफाइनमेंट हो एसीड अटैक हो ऐसे मामलों में किसी ब्यक्ति की मृत्यू तक की जा सकती है लेकिन ध्यान रखिएगा सेक्शन 37 का रेस्टिक्शन तब भी रहेगा सेक्शन 37 में कब राइट प्राइबेट डिफेंस को यूज नहीं कर सकते यह पहली धारा है यह 6 साल यह 7 साल से नीचे का बच्चा है ऐसे लोगों के विरुद भी राइटा प्राइबेट डिफेंस वैसे यह जैसे समाने विरुद है यह 36 बताती है भारती नय सनिता के अधिन इसकी धारा 37 में अभी कथित निर्बंधनों के अधिधिन मृत्यू या घोर उपहती की युक्तिव आसंका कारिद करने वाले हमले की दसामिय प्राइबेट डिफेंस के अधिकार का विस्तार कहां तक है अभी बताये थे डिथ किया जा सकता है जहां युक्ति-्युक्ताशंका है कि मृत्यू की हो सकती है अमले से ग्रिवियस हर्ट हो सकता है तो आप डिथ काज कर सकते हैं कौन सी धारा होगी section 38 में अच्छा एक चीज़ और है जैसे section 38, section 39 और section 40 ये तो बात हो जाएगी सरीर के विदुराइटा private defense उसी तरीके से section 40 section 41 और section 42 ये क्या हो जाएगा ये संपत्ती के विदुराइटा private defense तो 38 में जो आप पढ़ रहा हैं वो सरीर के में मामलों में किस परिस्थिति में डिथकाज कर सकते हैं और 40 में हो जाएगा संपत्ती के विदुराइटा private defense को यूज करने में कौन-कौन परिस्थिति में डिथकाज कर सकते हैं तो यहाँ साथ परिस्थितियां थी यहां चार परिस्थित्या होंगे, आगे हम बताएंगे इस पर शरीर के प्राइबेट प्रतिरक्षा के अधिकार का विस्तार मृत्यु कारित करने तक होता है मृत्यु क्या संक्या हो, बला संग हो, और उपहती क्या संक्या हो, ग्रोक सभी सेक्षन 38 याद रखना है चोड़िए कर पाएंगे हम लोग अचानक से आप से 39 पूझ देगी क्या है ना बीनेस का जोड़ आ जाएंगे अभी तो याद होगा अभी 39 पूझेंगे तो याद होगा लेकिन अगर अचानक से पूछ दिया जाए जिसमें में सारे सब्जेक्ट के प्रश्म वहाँ आप बढ़ बढ़ कर जाएंगे तो इसलिए इसको चवाब कर लेंगे तो क्रमवद्ध तरीके से आप करेंगे तो आप concept develop होगा एक दो बार करने के वाद आपको BNS तयार हो जाएगा अब आप समझे कि कहीं प्री की परिक्षा सिर्फ इसके आधार पर देने जाएंगे कुछ नहीं देखे हैं केवल मेरा lecture सुने है केवल यह देखिए और मेरी बात प्राइबेट प्रतिरक्षा के अधिकार का प्रयोग करते हुए अभिक्त की मृत्यू तक कारिद की जासे किसके वरुद्ध यह भी है यह भी है क्योंकि सरीर के विरुद्ध मृत्यू तक यह है और संपत्ति की मामलों में मृत्यू यह है चालीश कि अगर देख लेते हैं अगला देख लेते हैं है संपत्त है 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 आए है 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 जो तुक्त है है यहां है है लेकिए यहें हमने गलती कर दीए थी ना एकतालिस बैयालिस और तिरालिस इसी वज़े से थोड़ा सा गड़बाड हो गया था ना समपत्ति के विरुद्धिन अपराधों में किस अपराध के समपने प्राइबेट पर दिरेक्षा का अधिकार उपलग्द नहीं है थोड़ी दिर पहले यह डिसकस हुआ था कि केवल समपत्ति के विरुद्ध चोरी लूट रिस्टी और अपराधिक अतिचार में ही है मतलब अपराधिक न्यास भंग में यह अधिकार उपलग्द नहीं होगा समपत्ति के विरुद्ध प्राइबेट प्रितिरक्षा के अधिकार में मृत्यू कब किया जा सकता है यह बात अभी आपने देखा था कौन सा सेक्षन था सेक्षन 41 सेक्षन 41 कौन से में मृत्यू कारित करने रॉबरी हो गया रात्रोग्र वेदन यानि हाउस ब्रेकिंग बाई नाइट अगनी द्वारा रिष्टी जो किसी निर्मार तंबू या जलयान में किया गया हो जो मानो निवास याव संपत्ति के भिरक्षा के रूप में प्रयोग अगनी द्वारा रिष्टी या कोई चोरी लूट या घृहती चार जो ऐसी परिस्टियों में किया गया हो जिससे यूग्तिव संभाव ना हो अगर प्राइबएट प्रतिरेक्षा के अधिकार का प्रेवग नहीं किया गया तो पैडा मरित्थी होगा तो ऐसी परिस्टियो हाँ देखिए ये कोश्चन है इसको पढ़ लीजी इसको पढ़िए एक व्यक्ति ने दूसरे की जेब काट ली अगले दिन जब आफिस के सम्हें पान खा रहा था उसने देखा कि वो आदमी है जिसने जेब काटी थी और उसे पकड़ लिया अपना पर्स लेने का प्रयास करने लगा वाई स्वयम को बचाने लगा और इतने बल से उसमें बाजू मरोड दिया कि उसका टूट गया अब एक्स पर वाई की उपहती कारित करने का रोप लगा क्या है इसमें से सही आपसन कह सकता है कि वो सम्पत्ति कि प्राइबेट प्रतिरक्षा का बचाव नहीं ले सकता है क्योंकि जब प्राइबेट प्रतिरक्षा का बचाव कभी ले सकता था जैसे संपत्ति के विरुद प्राइबेट प्रतिरक्षा का अधिकार कप प्रारम होता और कप टक बना रहा था यह आप देखेंगे तो संपत्ति के बुरुद्वाले में 41 में मृत्यू हो रहा था कब हो सकता 42 में जो है मृत्यू से भिन और 43 में कब प्रारंब होता और कब सब बना रहा था मतलब वो उससे बाहर हो जाया पहुंख से या लोग प्राधिकारियों के सहायता ले लिए या संपत्ति प्राप्त कर लिए तो अपने निम्मर 20 हो जाया में हैं भारती न्या सनीता के धिनर दुस्प्रेरन गठित होता है ये अबिट्मेंट की बात करता है यह बारती न्या सनीता के फिर दुस्प्रेरन गठित होता है कैसे किसी ब्यक्ति को कोई अपराद करने के लिए उकसा कर सद्यांत्र में सम्मेलित होकर किसी अपराद के कारिद करने में किसी ब्यक्ति की सहायता करके उपर सभी तरीकों से आपसर नमबर डी सही हो जाएगा उपर उक समय तरीक तरीके बताएगे हैं सेक्शन 45 में बताएगा है जब इससे पहले हम लोग पढ़ते थो तो सेक्शन 107 आईपीसी का था उसमें बताएगा यह कैसे किया जा सकता है उक्सा कर सड्यंत्र में सम्मिलित करके और सासे सहाता करके तो इन तरीकों से हो सकता है मनें सभी तरीकों से हो सकता है अबिट्मिंट का अपराद करने के लिए कौन सा आवस्यक तत्व नहीं है यह बताना है गलत एंसर चुनना है सड़यंद सासे सहायता उक्साना दुस्परेद कारिका किया जाए अप्सान नमर डी क्योंकि अभी हमने तीनों पढ़ा था तो यह तीनों तो है यह नहीं गलत किसी वागति यह आपराद करने से पहले यह यह अपराद किये जाते समय आपराद हो जायने के बास जो सहायता दी जाती है उसे आस्रह देना और छिपाना वो अबेटमेंट नहीं है ठीक है ना यह तो बिल्कुल मत करिये जगा गलती क्योंकि यहां पर गलती कर देते हैं कि Abitment जो है वो बाद में नहीं होता है अपराद किये जाते समय हो सकता है या उससे पहले हो सकता है उसके बाद नहीं हो सकता निमलिकित में से कौन से बिगल्प में केवल अपूड अपराद की गठित किये गए है Incomplete Offenses या Incoate Offenses करते है कौन सा है इसमें से इंजरी मतलब ये चारों होंगे तो अपराद होगा लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियां होती हैं जिसमें इंजरी नहीं होती फिर भी अपराद जो होते हैं कौन सा दोस्प्रेण नुक्सान नहीं होता किसी का सब्सक्राइब किसी का नुक्सान नहीं होता प्रयत्म से नहीं फिर भी देखती दंडित किया जाता है इसलिए इसको ऐसा करते हैं का एक लोग आफिसर न्यायालायक के वारंट द्वार्ण यह को पकड़ने के लिए प्रादिकत है खौ उस तथ को जानते विए और यह भी जानते विए कि गय नहीं है को ज्यान भूज कर विप्दिस्ट करता है कि गोही और और तद्वारा सासा यह को पकड़वाता है यहां ख़व गोह को पकड़े जाने का किस तरीके से दुस्परेंड करता है अब इस सारी चीजीं जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो कौन से धारा है अबेटमेंट की सेक्शन फुट्टी फॉइ ए सी की हत्या करने के लिए वी को डाक दौरा भेजे गए पत्र के माध्यम से उक्साता है औक साने दौरा दुस्परण कंप पोड दो उसको मार दो आग लगा दो बं फेक दो लेटर से लिखके उसनी किया तो अबेटमेंट कंप कम्लीट हो जाएगा आपसन नुमबर सी सही हो जाएगा जैसे ही पत्र की विश्यवस्तु के बारे में उसको पता चलता है जैसे उस बात की जानकारी उसको मिलती है कि ऐसा उन्होंने हमको करने के लिए कहा है एबिटमेंट वहीं पर कम्लीट हो गया को के द्वारा खो को गव की हत्या करने के लिए उक्साया जाता है जो ऐसा करने से इनकार कर देता है को दोसी है कि नहीं मतलब ए बी को कहता है कि कि चैसे में बात कह रहा हूं कि यह प्रॉब्लम जो है वह आजाएगी सेक्षन 46 के EXPLAINATION 2 पर हो SECTION 46 में कुछ 5 EXPLAINATION Explanation 2 क्या कहता है EXPLAINATION 2 कहता है कि यह दोस्परेरिण के अपराद के लिए आवस्यक नहीं है तो उसके लिए इनकार कर देने पर भी इन्होंने तो अपना काम करी दिया था तो यह जरूरी नहीं कि दुस्परिवत कारिक किया जाये यह भी अवस्यक नहीं है कि वह वही अपयक्षित परडाम कारित करे जो दुस्परिवत चाहता है हो गया ना आप समूमर सी सही भारती न्याय सनीता के अधिन दुस्परिरण गठित होता है अबेटमेंट गठित होता है पुक्षाकर बाइंस्टिगेशन बाइ कांस्पिरेशी बाइडिंग आल अब दी इवाफ सभी हो गया कौन सी धारा थी सेक्शन फुट्टी फाइग हाँ दुस्प्रिण का अपराद गठित करने हो तु कौन सा तक तो आवस्यक नहीं कि दुस्प्रेण अद्वारा अद्द दुस्प्रेण का अपराद गठित होने के लिए सद्यंत्र सासय सहायता उक्साना दुस्प्रेद कारका किया जाना option number D हो जाएगा जब abitment के offense के लिए ज़रूरी नहीं कि जिस काम का abitment किया जा रहा है वो किया ही जाए अभी पिछले वाले में हमने यही समझा था कौन सा provision था section 46 का explanation 2 5 explanation है और 5 explanation important आएगा प्रसम तो discuss करें तो यह explanation 2 में कि ज़रूरी नहीं है कि abitment जिसका अपराद के लिए किया जा रहा है वो अपराद किया ही धारा 108 भारतिय नयाज सनिता में अपराद में किसी ब्यक्ति को दोससिद्ध किये जाने के क्या कह रहा है इसका क्या आपसन सही हो रहा है अब अब भी एसा करने से इंकार करने अब दोस्य है यह तो डिसकस हो चुका है न इंकार करने के बावजूद भी हत्या कारित करने के लिए भी कोक्साने का दुस्परण हो जाएगा वही 46 का explanation दो यह कहानी पढ़ लिजे बड़ी famous कहानी है और case पर बेजड है इसलिए इसको पढ़ लिजे एक पुजारी है दूसरा विवाह जानते हुए उस विवाह को जो है बकायदे हो पूजा पाठ करके संपन्न कराते हैं पहले से विवाहित ब्यक्ति विवाह के समय पर एक पिता इस दसा में क्या होगा लाइबिल्टी आपके नीचे है आपड़ी दूसरा विवाह जानते हुए उस विवाह को संपन्न कराता है केवल पुजारी एबिटमेंट के लिए दोसी है सहायता दोरा दूसरान के लिए केवल पुजारी ही दोसी होगा यह बात जब हम सेक्शन 108 पढ़ते थे ना एबिटमेंट का पहले उसी पर बेज़्ड केस थी 107 और 108 पर केस थी तो सहायता दोरा दूस्परण में इसी के लिए दोसी होगा बराती और अन्य लोग जो होते हैं वो खाना खाने के लिए जाते हैं उनको विवाह से कोई मतलब नहीं दूसरा करो चौथा करो इसे कोई मतलब नहीं लेकिन किस ने किया पुजारी ने किया और यह बात किस केस पर आधारी था तो उमी वर्सेस इंपरर की ही कहानी का यह फैक्ट है जिसमें यह बात कही गए कि पुरोहित दोसी होगा और अन्य लोग दोसी नहीं सी की हत्या करने के लिए और वह दिखेकर पद्रस के माध्यम से उक्साता है जैसे हिए पत्र विशयवस्तू प्रिशिती के ड्रम की हत्या के लिए उक्साया जाता है जो ऐसा करने swipe कर लिए moyens का दोसी है हत्या कारिद करने के लिए दुस्पराइद करने के लिए दुस्पराइद करता है कार नहीं किया जाता है यहाँ चोरी का दोसी है किसी अपराद का दोसी नहीं है चोरी के दुस्पराइद का दोसी है चोरी का प्रयास करने का दोसी क्या इस्थिति होगी यह यह प् पर चोरी के दुस्प्रेरण का दोसी है क्यों यह तो बच्चा छे साल का है नो कहां गया हाँ छे वर्षी बालक यानि साथ साल से नीचे का बच्चा तो अपराद करने में सक्षम होता ही नहीं है कौन से धाराम पढ़ा था अपने अधिए थो छे साल का भच्च Чज जो है तो अपराद करने में सक्षम होता है नहीं फिर भी यह दुस्प्रेरण का अप्राद गठित होने के लिए आवस्यक नहीं है जिसको दिस मिया लें रहा है ओपराध करने में सक्षम होना जरूरी नहीं है इसलिए दोसी ऊह गे उस îमें और भी बात कहता है और यह वहा जरूरी नहीं कि दुस प्रेरित ब्रहति का यानि जिसको है किया जा रहा है उसका वही आसा और ग्यान हो जो दूसरे इरादे से भी काम करेगा तब भाई साथ दोसी हो जाएंगे यहां तो सक्षम नहीं है तब भी दोसी है तो एक्स्प्लिनेशन नुमर थ्री सेक्शन 46 को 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 की हद्या करने के लिए उकसाता है पर राम सुरूप गौ कि दोस्प्रण का दोसी हो एक्स्प्लिनेशन टू पहले से जानते अब उसकी लेंगुश को में फिर से कंप्लीट करता हूं जरूरी नहीं है कि दोस्प्रण कारित हो जो दोस्प्रण के लिए पढ़िए इस कहानी को पढ़िए फिर वाप्सन ले लिजिए मतलब उसने हत्या करने के लिए कहा था और हत्या नहीं किया उसने क्या कर लिया चोरी किया उसकी कार चुराई अब उसने क्या उनसा अपराद किया क्या कार चुराने के लिए भी अबेटर जिम्मेदार होगा अब इसके लिए यही आप्सन है को ने कोई अपराद नहीं किया है को किवल चोरी करने के लिए खão को उकसाने का दोसी को हत्या करने के लिए खाओ को उकसाने का दोसी को खौ。 और हत्या दोनों करने को उसाने का दोसी है लेकिन चोरी के अपराद के लिए किसी प्रकार का वो दोसी नहीं है क्यों कि सेक्षन 51 यह कहता है कि जब दोस्परेरित कारे से भिन कोई कारे किया जाता है तो वह भिन कारे के लिए अबेटर तभी जिम्मेदार होगा जब भिन कारे इसका प्रोवेबल कांसेक्वेंस हो या अधिसंभाव परड़ा तो यहां पर हत्या करना और चुरी करना दोनों डिफ데 के साथ साथ चौरी उसका प्रोवेबल कांसेक्वेंस नहीं है किसी डेवियर्ट करने कि लिए का रहा धर्याए उसकी डेथ हो घर में आग लगाने के मर जाते हैby 아드कर यह इसलिए­वल अग्ठ्या करने के लिए उक्साने का दोसी होगा, वो चोरी के लिए उक्साने का दोसी नहीं होगा, यानि उसके लिए कोई आवेटर की जिम्मेदारी नहीं होगा, कौन सा सक्षन मैंने बता, 51, अपराद का दुस्प्रेरण के सम्मद में चार आपसन है पढ़िए अपराद का दुस्प्रेरण आपसन नम्मर ए हमेशा एक अपराद है चाहे वो ब्यक्ति सक्षम है चाहे वो ब्यक्ति सक्षम नहीं है चाहे वो व्यक्ति मना कर देता है, चाहे वो व्यक्ति मना नहीं करता, चाहे उससे वही परडाम निकलता है, जो वो चाहता है, चाहे वो परडाम नहीं निकलता हर दसाम के उसे परादे, नेक्स्ट है, सद्यंत्र दौरा दुस्प्रेण गठीत करने के लिए निमली में से क्य आऊसिक नहीं है आपने देखा थान फैसमें हमने नेडिखा था था दो तरीके 3 तरीक एक उक्सा कर दूसरा सधेयंतर में प्रिंद में क्या बताए कि मिहां इसमें से क्या आऊसिक था तुर नहीं है इसमें और सन्पड़ी है अपराद कारित करने वाले ब्यक्ति के साथ मिलजल कर दुस्प्रिरक्त को अपराद करना चाहिए यह बात जरूरी नहीं क्यों यह जरूरी नहीं निकले क्योंकि यह सेक्शन 46 का एक्स्प्लियनेशन 5 इसको एक्स्प्लियन चाहिए के साथ बैठके योजना बनाएं या एक दूसरे को जानते यह जरूरी नहीं और जबकि ये क्या का रहा है? अपराद कारिद करने वाले ब्रक्ति के साथ मिलजूल कर दुस्परेवरों को अपराद करना चाहिए. ये तो बिल्कुल सही नहीं लेकर, हैंना? एक भारती नागरिक, अमेरिकन नागरिक, बट अजमेर से अमेरिका में टेलिफोन द्वारा उक्साता है कि वह सौ को अमेरिकी पढ़िए इसको क्योंकि बढ़िया कॉस्चन है यह थोड़ा सा टेक्निकल है यानि देखे प्रस्ण क्या कर रहा है यह भारत में है यह जो है वो इंडिया में है और वो अमेरिका के किसी व्यक्ति को उक्साता है कि तुम अमेरिका में ही अमेरिका के आदमी की हत्या करें अब यह क्याता है कि आग बहु को उक्साने के लिए दोसी तो होगा भारत में कोई धारा बताती है कौन सी धारा के इंटरकर दोसी है option number C हो जाएगा 47 47 एक आता है कि भारत के बाहर के अपराद को किये जाने के लिए भारतम मैं दुस्पर दॉट जाता है यह बhbreaker ऑपराद कहां किया जानाím अमेरिका में किया जाना North spent और 50 48 जो 48 पलड़ जाएगा, 48 क्या पलड़ जा रहा है, कहा रहा है कि कौ जापान में खौ को भारत में गौ की हत्या करने के लिए उकसाता है, देख रहा है न, कौ जापान में खौ को कहता है कि गौ की हत्या तुम करो, कहां भारत में करो, मनें उकसाया भारत से बाहर जा रहा है, अपराद भारत में करना है, पिछली धारा का उल्टा, तो क्या इस्थिति होगी, ये क्या हो जाएगा, हत्या के दुस्परण का दोसी है, और ये बात सेक्शन 48 से कभर होगी, सेक्शन 48 और 47 ये द्यान रखीएगा, ये तो तरस्न हो स सकते हैं, तो ये जो है 48 से कभर होगा, ठीक ना, एक सिकंड मेरी आवाज आप लोगों तक पहुंच रहे हैं, मैं बर्चिक करके देखता हूं, तो इस प्रस्ण को हम लोगों ने पढ़ा ही था, इस प्रस्ण का क्या अंसर होगा, इस पहले समझें मतलब क्या है इसका, इसका मतलब है कि जिस अपराद के लिए एवेट्मेंट किया गया था, वो अपराद किया गया, लेकिन उसके लिए BNS में कोई express provision उसके punishment के लिए नहीं है तो उसको punishment किस धारा के अंतरगत दिया जाएगा या कौन सी धारा उसके लिए बताती है तो कौन सी धारा हो जाएगे तो option number C हो जाएगा यानि section number 49 में बताया गया है कि कौन अगर किसी अपराद का किया गया और उसके लिए express provision नहीं है तो उसे वैसे ही दंडित किया जाएगा जैसे उसने खुद वह सपराद को किया हो ठीक चले आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने में यह प्रसनाता है कि निमनलिखित में से कौन सा कथन सही है इसमें से कौन सा कथन सही है दोस प्रेरक का दैत तो मुख्य अपराधि के दायत प्राधारित दोस प्रेरक निर्दोस हो तो मुख्य अपराधि भी चलिए आगे देख लेते हैं नेक्स है एसी को पीठने के लिए बी को उक्साता है तो पस्चात उस स्थान पर स्वयम पहुंच जाता है जहां भी सी को पीठ रहा था एक किसकी अंतरगत उतरदाई होगा यह आ जा रहा है आपका अपसानश सी ओजाएगा ऐसे कुंखसाता है ऊठाकर कि तुम जाके सी को पीठ लेकिन इसका मन माना नहीं जाकर महां पर उपस्थित रहता है जब BC को पीट रहा है तो अब एक ही क्या लाइबिल्टी होगी उसके लिए यह कौन सी बात बताती है तो सेक्शन 54 है कि दुस्परेरक्टी उपस्थिति के स्थिति में क्या स्थिति हो और यही बात सेक्शन 114 जो है बताता था आई-पी-सी का अब इसका क्या दाइद तो होगा ऐसे ही दाइद तो होगा जैसे उसने खुद अपराद किया हो फिक उस अपराद के लिए उत्तर दाइद होता है दूस प्रिरण के लिए नहीं तो उस अपराद के लिए उत्तर दाइद होता है चली आगे देख लेते हैं और बाक और इस्वत देता है जो एक लोक सेवक है बार इस्वत लेने से इंकार करता है भारतिये न्याय सनिता में और दंडनी है निम्निक्या दिये कौन सी धारा लग रही है यह आपसर नमर बी हो जाएगा 57 कता है अब आपको रिस्वत देता है यहां पर ओषिशॉत देना या लोक सेवक ड्वारा रिस्वत धिये जाने दोनों भारल्य मिधान कि दोयों कि जोर। तो भारती निया सनुस्ता क्या घैंग कितना की सटारिगां GO अगर किया चाही तो एसी स्थिति में दो परीसितियां बँदेंडी दो तो परिष्थितियां इसमें बनती है। किसी बेक्ति को सेवक को किया जाएगा तो एक बटा दो दंड से दंडित किया जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं बात मैं यह कहा रहा हूं कि जैसे हम किसी साधान व्यक्ति को कोई काम करने के लिए उकसाते हो मना कर देता है तो दंड की मात्रा कितनी होगी थोड़ी कम होगी एक चौथाई होगा उस दंड के लिए जो मैक्सिमूम हो सकता है लेकिन अगर हम किसी लोग सेवक को ही कुछ अपराद करने के लिए जिसका काम ही अपराद को रोकना है तो ऐसी सिति में सजा थोड़ी ज्यादा होगी यानि उसका एक शवथाई नहीं होगा आधा मिलेगा दस साल की सजा होगी तो पांच साल की मिलेगी तो यह है आपको समझ गया आई बात चल जो है पहले कि सेक्शन 120A IPC के अंतरगत था जिसमें क्रिमिनल कांस्पिरेशी को डिफाइन किया गया था अब यही पूछ रहा है कि अब क्रिमिनल कांस्पिरेशी को कौन सी धारा के अंतरगत परिवासित किया गया है तो 61 हो जा रहा है क्रिमिनल कांस्पिरेशी अच्छा उसमें क्रिमिनल कांस्पिरसी है क्या जब दो या दो से अधिक ब्यक्ति किसी अबैद कार को या कोई ऐसा कार जो अबैद नहीं है अबैद साधनों दोरा करने या करवाने को सहमत होते हैं तब ऐसी सहमति अपराधिक सट्यंत पहलाती है परन्तु किसी अपराध को करने के सहम तो यह परिभासा जो है सेक्शन 61 में है चलिए आगे बढ़ते हैं फिर उसके बाद कि कोई करार सहमती अपराधिक सड्यंत्र का लाती है यह दी कि इसके लिए है हाँ अपसर नम्मर क्या हो जाएगा डी हो जाएगा सही बात है कि अबैद कृति करने के लिए सामत होते हैं उन पक्षकारों में से सभी के द्वारा सभी के द्वारा कोई कारिक किया जाता है उसके फर्दरिंस में या उन में से कम से कम एक के द्वारा कोई कारिक किया जाता है अभी जैसा मैंने परिवांसा बोला, तो उपर आप राधिक सद्यन्त के लिए, आप राधिक सद्यन्त की एक case है, बहुत important case है, ये है नलिनी वर्सेस स्टेट आफ महारास्टा, नलिनी की case है, नलिनी वाली case की राजी गांधी हत्या से माम लाते हैं, और उसमें इशू ये थ के लिए निवनतम व्यक्ति कितने होने चाहिए आसान सवाल करिमिनल कांस्पिरेसी के लिए दो या दो से या धिक व्यक्ति कहां हो गया ऑप्शन नमबर सी कम से कम दो व्यक्ति होने चाहिए अब यह उम बस के मकान में चोरी करने के लिए समध होते हैं लेकिन वास्तों में च लिए कि अपराध को करने की सहमति के सिवाय कोई सहमति आपराधिक सारेहं तब होगी जब उसके फर्धरेंज में कोई कारिक होगी यहां आपराध को ही करने के लिए जब सहमति बन रही है तब तो आप राजिक साधेयन तुरंत होगी, उसके furtherance में कोई एक ट्याव मीशन होना ज़री नहीं है हाँ, ध्यान रखिएगा केहर सिंग केहर सिंग versus डिलही administration दिल्ली प्रशाषन केहर सिंग versus दिल्ली प्रशाषन की एक case है, जिसमें ये section number, यहाँ पर जो criminal conspiracy का है section 61, इन दोनों की conspiracy में अंतर है, कहता है कि यहाँ अपराध को करने के लिए जब सहमत्ती बन रही है, तो उसके furtherance में कोई act होना जरूरी नहीं, लेकिन abitment वाले मामले में जो conspiracy से होता है, उसके furtherance में कोई act होना जरूरी है, थोड़ी थोड़ी चीजें नेखिया हम बहुत ज़्यादा तो नहीं बता सकते क्योंकि अगर कही topic बताने लगेंगे तो तो बहुत लंबी class हो जाएगी तर जो जेल नहीं पाएंगे आप लोग, तो इसलिए थोड़ी थोड़ी चीजें जो जरूरी हैं, जो बता देते हैं, और यह इसलिए भी जरूरी हो जाता है, यह इसलिए भी जरूरी है, क्योंकि बहुत से ऐसे च्छात्र हैं, जो अच्छे college से नहीं पढ़ता रहा है, बहुत से ऐसे च्छ इक्रेशन निकल नहीं पारा तो मेरा प्रयास यहीं है कि ऐसे छात्रों तक भी बात पहुंचे ऐसे छात्रों को भी सही तरीके से गाइडेजन्स मिल पाए जिफार जो कि जरूरत मंद हैं उनको मिलनी चाहिए गाइडेंस क्योंकि बिना गाइडेंस के मेहनत करने से बहुत परिश्रम हो जाता और रिजल्ट पॉस्टिव नहीं हो पाता है तो इसी वजह से हम लोग प्रयास करते हैं इतना चलिए इनमें से कौन सा अपराधिक सड्यंत्र के अ सहमत्य की अग्रिशन में वाह क्रित्य किया जाना सदेव आवस्यक है चाहे सहमत्य किसी अपराध के लिए गलत हो गया तो करने के लिए सहमत्य जो बनती है उसके फर्दरेंस में कोई कारे करना जरूरी नहीं होता है लेमिंग्टन रोड सूटिंग सडेंद्र केस के रूप में किस केस को जानते हैं आपके सामने आप्षन है आप दो ताइए लेमिंग्टन रोड सूटिंग सडेंद्र केस कई बार परी में पूछा है और उसके एंसर को यही मानता है इसी को मानता है जबकि वास्तों में जो केस है वह है इंपरर बनाम वह संपायान की केस है लेकिन आपके सामने जब एक्जामनेशन में परस्ना है तो आपसन्ण, मिर्ज-अक्पर वाली ही केस लगाईएगा आजीवन करवास यहने करवास से दंडनी अपराद को करने के प्रयत्म करने के लिए भारतिय दंड न्याय सनहिता 2023 में बंदित किया गया है प्रयत्म के लिए दंड की बात करता है तो यहां पर पहले क्या यह धारा आई पीसी में कहां थी यह थी 511 अब क्या हो गई 162 B.N.S.D. प्रयत्म को कौन से मामलो में हो सकता है आगे हो तो मैं बताओंगा भी भारती न्याय सनहिता की धारा 62 की प्रयोजता के प्रयोजन के लिए अपराद भारती न्याय सन्हिता के अधिन अपराद होना चाहिए किसी विशेश या स्थानी विधी के अधीन अपराध होना चाहिए ए और भी दोनों उपरुक्त में से कोई नहीं क्या सही है option नमर ए हो जाएगा bns के अंतरगत जो अपराध है bns के अंतरगत जो अपराध हैं जो करवास से दंडनी है और जो आजीवन का रवास से दंडनी है ऐसे अपराधों का जो प्रयत्न है और जिस प्रयत्न के लिए bns में कोई express punishment है नहीं उसको punish करेगी section 62 मैं फिर से repeat करता हूं मैं फिर से इस बात को repeat करता हूं करा है कि section 62 में punishment for attempt है अब यह कहता है कि कि इसे offense जो bns में तो है attempt लेकिन उसके attempt के लिए provision bns में expressly दिये नहीं गये तो उसे कैसे punishment दिया जाएगा ऐसे offense जो death वाले मामलों नहीं लाइफ इंप्रिजन्मेंट और imprisonment से punishment तो उसमें कितना attempt के लिए punishment होगा तो यह धारा बताती है 62 कि उसके आधे से दंडित किया जा सकता है जितना उसके लिए maximum अपराद किये जाने पर हो सकता था उसके प्रयत्न पर आधे से दंडित किया जा सकता है भारतिय नयाय सनिता कि धारा वासठ लागू नहीं यह थोड़ा सा mistake हो गया है प्रस्मी चलिए आगे बढ़ जाते हैं अपराद का प्रयत्न सपराद के लिए निर्धारित अधिक्तम कारवास की अउधी का कितना हो अउधी से दंड़नी होगा आधिस अभी थुड़ दिर पहले मैंने बताया था ने कितना उसके लिए जो maximum punishment है उसका आधा होगा प्रयास कौन सी धारा है तो 62 है एक धारा पर इतनी question में बना दूँगा कि आपको न चाहते भी वो धारा याद हो जाए को य की जेव से अपना हाठ डाल कर जेव काटने का प्रयास करता है यह की जेव में कुछ नहीं होने के वज़र से genetically सपल हो जाता है दी गई परिस्थित्ती में निम्रिमेंसे कौन सा विकल्प सही हाँ डालता है जेव में कुछ था ही नहीं इसलिए चुराने ही पाया, इरादा उसका चुरी का ही था, क्या इसे ती रहेगी, प्रहत्ने के लिए दोसी है दार अबासट के अंतरगा, प्रहत्ने के लिए दोसी है, और यह मैं अपने से नहीं कह रहा हूँ, यह section 62 जो आप देख रहे हैं, उसका example जब आप पढ़ेंगे, example number B होना चाहिए, example number B पढ़ेंगे तो यही वला example होगा, next, निमलिखित में से कौन सा अपराधिक प्रहत्न का एक द्रिश्टान है, पढ़िए, जादू टोने से मारने का प्रहास करना, प्रहत्न है, कूट रचित करेंसी, नोट बनाने के साचा खरिदने के लिए मुंबई जाना, को खो को मार डालने के आसा से, खो समझ कर उसके कमरे में टंगे कोट पर गोली चलाना, को किसी और का समझ कर स्वयम का छाता ले जाता है, प्रहत्न कौन सा है, क्रिमिनल अटेंट कौन सा है, option number C है, कि मार डालने के आसा से, खो को समझ कर कमरे में टंगे कोट पर गोल और और वो kicket कि इस मामले जो समाज को भयभीत करते हैं इसे मामलों में temporary अपना हांत बी के जेब में डाल कर जेब कतरी का प्रयास करता है परंतु जेब में कुछ न होने के कारण प्रयास सफल हो जाता है उसने कौन सा काम किया चोरी का प्रयास किया और ये बात अभी थोड़ी देर पहले मैंने साल्प कराई थी कि सेक्षन 62 का इलुस्टेशन नमर बी है लेकि अभयानंद मिस्रा ये भिच्छा नह आप्सन नमर ए सही हो जाएगा दो ही आप्सन मुझे दिख रहे हैं अगले है एंसर में बता देता है चार सो बीस प्लस पांसो ग्यारा मतलब छल और उसके प्रयात्न के लिए दोसी हुआ था तो यह उससे रिलेटेड है अपराद ही प्रयात्न पर बहुत बार हम लोग इस केस को पढ़ते हैं अब है अनंद मिस्त्रा वर्सेस टेट आप लियार बलात्संग का अपराद भारती नयाय सहीता कि कौन सी धारा में परिभासित किया गया है कौन से रेप का उपन से सेक्शन में 63-84-103-1375 बलात्संग कौन सी धारा में अब यहां से रेप वाला चेप्टर शुरूआ जाएगा महिलाओं के बिरुद हुझे अपराद है 63 से शुरूआत है अटेम्ट अभी आप लिगों ने पढ़ा 62 में इससे पहले 61 में क्रिमिनल कांस्पुरेसी पढ़ी थी अब 63 में रेप को डिफाइन किया गया है चलिए उसकी आयू कितने से कम है ध्यान से पढ़िएगा उसकी सहमती से किया गया है फिजिकल रिलेशन बनाया गया है और अपनी पत्नी नहीं है अपनी पत्नी नहीं है तो उसकी आयू कितने से कम होनी जाए किसी भी पुरुष द्वारा ऐसी स्त्री जो उसकी अपनी पत्नी नही हो जाएगा अठारा वर्श से कम हुआ और ये सेक्षण 62 कि लाज नमर 6 में होना चाहिए, लाज नमर 6 में और देख लिजिए गा, लाज नमर 6 में होना चाहिए, अब ध्यान दने घोन LC इडल्री वेफिक तो है नहीं तो किसी अन्न ब्यक्ति की पत्नी को उसकी सहमती से physical relation बनाना रिप हो जाएगा अगर उसकी age जो होगी है 18 साल से नीचे है कोई एक बिधवा के साथ उसकी सहमती से landing समोग करता है, कोई दोसी है, क्या बिधवा के साथ उसकी सहमती से physical relation बनाता है कोई अपराद किया उसने कोई अपराद किया है नहीं उसने कोई अपराद नहीं किया जब विदवा की एज का कोई मतलब नहीं यहां पे लिखा हुआ है तो इसका मतलब कोई अपराद नहीं क्योंकि सहमती से चली आगे बढ़ते हैं भारती न्याय सनीता के अंतरगत क्या अपराध नहीं है क्या अपराध नहीं है बैवाहिक बलात्संग द्वी विवाग दंगा करना रिष्टी करना बी एनेस के तहर कौन सा अपराध नहीं है बैवाहिक बलात्संग क्योंकि द्वी विवाग तो अपराध है ही दंगा करना भी अपराध है, रिस्टी करना भी अपराध है, सारे अपराध हैं, तो इसलिए वैवाहिक बलात्संग योग अपराध भी एनस के थाथ नहीं, चलिए आगला देख लेते, निम्निमे से किस मामले में भारती दंड सनहिता की धारा 375 अपवाद दो, अब भारती किया यू 15 वर्ष थी, ये कौन सी केस है इसमें, ये केस जो होनी चाहिए, ये थोड़ा सा हमको थोड़ा सा डाउट हो रहा है, इसमें थोड़ा सा हमको डाउट हो रहा है, केस वाली केस है क्या, ये बताईए, के रेप के अपराद के लिए दंड कौन सी धारा में, 63, 64, 114, 376, रेप के लिए, पनिस्मेंट कहां है, इसका सही आप्शन क्या हो जाएगा, 64, डिफिनेशन जो थी, 63 में थी, पनिस्मेंट कहां होगा, 64 में होगा, और ये 376 जो है, वो IPC के अंतर जो था, रेप का पनिस्मेंट 376 में था, चलिए आगे बढ़ते हैं, भारती न्याय सनेता की धारा 65-1 के अधिन अधिरोफित कोई जुर्माना, देखी क्या लिखा हुआ है, 65 क्लास नम्मर वान, यानि रेप के मामले हैं, और ऐसे मामलों में, उस लड़की की एज कम है, और उसमें जो फाइन लगा जा रहा है, उसमें जुर्माना, क्या किया जाएगा, किसको दिया जाएगा, पिडीत को संदत किया जाएगा, मतलब पिडीता को संदत किया जाएगा, 65-1 में ये रूल है, और 65-1 ये कहता है कि पिडीता को संदत किया जाएगा, कब जब 16 वर्स से, 16 वर्स से कम उम्र की लड़की के साथ रेप किया जाता है, तो ऐसे मामलों में जो compensation को decide करेगा, वो victim को दिया जाएगा, उस थोड़ी से धारा और बड़ी है, उसमें और भी बातें लिखी हैं, फिलहाल इस question के हिसाब से answer यही है, नेक्स है, भारती न्याय सनहिता की कौन सी धारा, बलात संग का अफराद, कारित करने के दवरान, पिडित की मृत्यू, पिडित की मृत्यू या लगातार विकृत सी दसा तारित करने के लिए दंड़ भुबंदित किया गया, मतलब ऐसा कोई बैक्ति रेप करता है, जैसे कि विक्टिम की डेथ हो जाती है, या फिर वो लगातार वो पागल की दसा में हो जाती है, यो कौन सी धारा है इसके समन्ने, आपसर नमबर डी हो जाएगा, सेक्शन 66 में ये बात बताईगे है, और सेक्शन 66 ये कहता है कि अगर ऐसा कोई बैक्ति करता है, ऐसा कोई बैक्ति करता है, तो उसे कम से कम, 20 वर्स से कम से दंड़ नहीं किया जाएगा, या आजीवन कारवास से दंड़ किया जाएगा, जो आजीवन कारवास से प्रकृतिक जीवन का करवास होगा, या फिर मृत्यु दंड़ से दंड़ किया जा सकता है, तो ये सेक्शन 66 में ये कहता है, ये धारा इससे रिलेटेड है, कि जब किसी स्त्री की रेप से डेथ हो जाया वो पागल हो जाया पर्मानेंटली तो वहाँ पर जो सेक्शन 66 है तो उसे कारवास जो 20 साल से कम का नहीं होगा आजीवन कारवास जो सेश प्राकृतिक जीवन का होगा और या मृत्ति उदंड से दंडित किया जा सकता है भारती न्याय सनिता के अंतर पती द्वारा अपनी पत्नी के साथ प्रिथकरण के दवरान संभूग दंडनी है यह कहता है कि जैसे कभी-कभी चुडिसिल से प्रेशन हस्बंड वाइफ में हो जाता है तो ऐसी स्थिति में हस्बंड वाइफ साथ में नहीं रह सकता है लेकिन विवाह समाप्त नहीं होता है अगर उस दवरान कोई पती अपनी पत्नी के साथ रेप करता है तो उसके लिए सजा कौन सी धाराव देती है तो इसकी सजा जो देती है ऑप्शन नमबर डी 67 देती है 67 देती है और यह सजा कितनी देती है यह क्याता है कि दो वर्स से कम नहीं होगी जो साथ वर्स तक हो सकती है अगर कोई जुडिसियल सेप्रेशन के दवरान अपनी वाइफ के साथ फिजिकल रिलेशन उसके कांसेंट के बिना बनाता है भारतिय न्याय सनहिता के सेक्शन 69 निम्न काउप वंद करती है किसका प्रवंचनापुड साधनों आदी का प्रयोग करके मैतन संगठी तपराद आतंकवादी करें जपट मारी 139 किसके बारें बात करती है 139 किसके बारें बात करती है प्रवंचनापुड साधनों आदी द्वारा फिजिकल रिलेशन बनाना यह नई धारा है जैसे साधी का जहांसा देकर अगर कोई ब्यक्ति मतलब उसको साधी करने का इरादा नहीं है लेकिन इसलिए उसने जहांसा दिया कि तुमसे साधी करें कि ताकि फिजिकल रिलेशन बना सके तो वो इसमें दिया जाता है और वो दस वर्ष तक का पनिस्मेंट हो सकता है प्लस पाइन भी हो सकता है दस वर्ष तक का पनिस्मेंट फाइन कौन सी धारा है यह धारा भियाद करेगा सेक्षण 69 होगा भारती नयायस नहिता कि किस धारा के अंतरगत यानि गैंग रेप कौन सी धारा में है 67 68 69 70 गैंग रेप कौन सी धारा में है option number D हो जाएगा 70 क्योंकि 69 में अभी हमने का देखा साधी का जहां सा देखा तो यह गैंग रेप option number D 70 में हो जाएगा देखिए रेप से भी संबंदित जितने भी प्रश्ण बन सकते हैं उतने में बनाये हैं और आराम से कर लिजी कोशिस किया करिए अधिक से अधिक बार रिपीट करिए फिर देखिए फ्री में कितना मजहाता आपको कि भारती न्याय सनिता कि धारा सत्तर एक के तहत सामूहिक बलात्संग यानि गैंग रेप का दंड कितना होगा यह पढ़िए तो गैंग रेप के लिए कितना दंड दिया जाएगा कि पढ़िए इसका क्या कह रहा है इसमें यह वला जीवन कारवास कठोर कारवास यह तो इसमें आपसन है नहीं नहीं अच्छा है असन नमरnd इसे हमका खोज रहे हैं कि सरय आपसन अठोर कारवास सो 20 साल से कंका नहीं होगा इंटो इसे आज़ जीवन कारवास तक बढ़ाया जासकता है जिसका आर्थ है नैसर्गिक जीवन के से सथाध तक का कारवास तथा आर्थ धंड हो सकता है बात समझे है कि नहीं यह कह रहा है कि गैंग रेप के मामलों में सजा जो होगी सेक्षन कौन स बताता है सेक्षन सेवेंटी के क्लाव नमरों गैंगरेक सेट बीस साल से कम का नहीं होगा जो आजवन कारवास तक हो सकता है और जो सेश प्राक्रितिक जीवन का करवास होगा भारती न्याय संहिता की धारत 72 के अधिन 18 वर से कम आयू कि इस्तिरीक से सामुहिक बलात्संग के लिए अधिक्तम दंड क्या है 72 के अधिन सामुहिक बलात्संग के लिए दंड कितना है अधिक्तम दंड डेथ सेंटेंस हो सकता है वैसे ही आपने सफ्टर एक में ही देखा तो उसमें आज जिवन का रवास तक हो सकता है और जहां बात हो गई अठारा वरसे कम और उसमें भिम्रत्यु दंड है अठारा वरसे कम होगा तब तो भी डेथ संटेंस तो बनता ही है नेक्स है यदि कोई ब्यक्ति पहले भारती न्याज सनिता की धारा चोंसट या पैंसट या धारा चाचट या सरसट की अधिन दंडनी अपराद के लिए दोसिद किया गया और उसी अपराद के लिए पुना द दंडित किया जाए रेपिटेशन के मामलों में कितना दंड होगा रेपिटेशन के मामलों में जो दंड देने की बात करता है वो सेक्शन सेवेंटीवन करता है लेक्स्ट है यह जो पूरु में भारतिय न्याय सनिता की धारा चौंसट के अधिन दंडित हो चुका है और उसे पुना उसी धारा के अंतर के दोसी पाकर आजीवन करवास से दंडित किया जाता है यह आजीवन करवास के क्यार कामन जुन से लगा लेंगे सेस्प्राकृति जीवन का रिप्रेटेशन पर प्राकृतिक जीवन की करवास हो जाएगा अगर पहले आजीवन पर आवास से दंडित किया जाता है चली है नेक्स्ट है सोलह और से कम आयू की इस्तिरी से बलासंग करने की उनरा बृत्ति करता अपर आजीव के लिए दंड क्या है किसकी बा बात की नहीं गई अब यहां सोलह वर से कम आयू की लड़की के साथ रेप किया जाता है और फिर उसको दुहराया जाता है तो दंड कितना दिया जा सकता है आजीवन कारवास जिससे उस व्यक्ति के सेस जीवन के प्राकृतिक जीवन के कारवास होगा अब यहां मृत्यू दंड भी हो सकता है कब जब उस लड़की की उम्र सोलह साल से कम है और वह अपरादी जो है वह एक बार दोस्चिद्ध हो चुका है और दुबारा दोस्चिद्ध किया जा रहा है भारतिय न्याय सनिता का निमलिकित में से कौन सा प्रावधान वलात्संग पिडिता की पहचान के प्रकटिकरण के अपराद को बताता है पहचान का प्रकटिकरण अपराद होगा यह कौन सी धारा बताती है यह जो 228A आप देख रहे हैं यह तो IPC की धारा है यहां पर कौन सी धारा होगी यहां पर कौन सी धारा होगी option number C हो जाएगा section 72 है कितनी सजा मिलेगी दो वर्स तक की सजा हो सकती है अगर कोई व्यक्ति पहचान का प्रकटिकरण करता मतलब जैसे ने कि news में या किसी भी तरीके से रेप की पीडिता है उसका नाम आप बता देते कि इस लड़की का रेप हो तो वहां दो साल तक की किज़ हो सकते प्यासे कई किससतरीकी लज्जाभंग करने के विली सीया क्याति ही अगला भारती था के और भारती में त Earlier अगर किसी इस्त्री की लज्जा भंग की गई है कैसे चाहे साल्ट का प्रयोग किया गया है चाहे क्रिमिनल फोर्स का यूज किया मतलब किसी इस्त्री की लज्जा भंग करने के लिए उस पर हमलाय आप राधिक बल का प्रयोग किया गया है तो वह धारा 74 इसको पनिस करती है कहती है जो एक साल से कम नहीं होगा और जो पांच वर्स तक का हो सकता है दंडित किया जा सकता हूं कि इस सारे प्रोवीजन आपके यह ज़रूरी है वो मैं डिसक्र करूंगा है थोड़ा सा हो सकता है कि लगए कि यहारे बाप thinkers कितना प्रस्णा इसको अर्हामें लेंगी कुद्पीडन, लेंगी कुद्पीडन, sexual harassment जिसको कहते हैं, इसकी परिभासा कौन सी धारा में दी गई बताई, लेंगी कुद्पीडन की परिभासा कौन सी धारा मे दी गई, बताई, option number C हो जाएगा 75 में sexual harassment अब sexual harassment पहले कहा था section 354 का A में था जिसमें sexual harassment को परिभासित किया गया था sexual harassment को परिभासित किया गया था अगला प्रशन ले लिजी कि जब एक महिला अपने स्नान घर में स्नान कर रही थी तो उसी समय X ने अपने mobile से उसके photo की चली X ने कौन सा अपराद किया X ने कौन सा अपराद किया option number B द्रिस से रतिक्ता का अपराद कर लिए और ये है कौन सी धारा में section 77 में द्रिस से रतिक्ता और पहले कौन सी धारा में था द्रिस से रतिक्ता C में था मतलब section 354 C में द्रिस से रतिक्ता था कोई भी व्यक्ती कोई भी इस्तिरी जो है वो अपना private कृति कर रही है और वो स्वास के साथ कर रही कि मुझे कोई देख नहीं रहा और उस समय कोई व्यक्ती फोटो खीचेगा या उसे एक टक्स देखेगा वो इस द्रिस से रतिक्ता के अपराद का दोस्री होगा निक्स्ट है भारती नयाज से रहा किस धारा के अंतरगत पुरुष द्वारा महिला का पीछा करना दंडनी बताए गया है स्टाल्किंग जिसको कहते हैं स्टाल्किंग कहा है 75, 76, 77, 78 कहा है 78 में स्टाल्किंग क्या है स्टाल्किंग का मतलब होता है कि किसी स्ट्री को उसकी अनिक्षा दरसित करने के बावजूद भी उससे परसनल इंटरेक्शन बढ़ाने के लिए प्रयास करना, उसे छोने का प्रयास करना, तो यह जो होता है, stalking कहला पीछा करना, या electronic माध्यम से भी उसको लगातार मानिटर करना, तो वो जो होगा, stalking कहला आएगा, और वो कौन सी धारा में है, 78 में, पहले कौन सी धारा थी इप्पेकि की, 354 का ये D हुआ करता था अभी इस पर और भी प्रस्टन है इसलिए इसको इसको इसक्ष्प्लें में करते हैं next है कि A और B अच्छे दोस्त हैं A B से साधी का प्रस्ताव करता है किन्तु B इनकार कर देती है यह संदेख करता है कि B का प्रेम संबंध किसी अन्य से है ए बी द्वारा उपयोग करने वाले मुबाइल फोन और इमेल एकाउंट मानिटर करता है। ए द्वारा कौन सा पराद किया गया है। क्रिश्चन तो समझी गए? आपसर नमर B हो जाएगा पीछा करना कर रहा है। क्यों ऐसा है? पीछा करने के लिए क्यूं दोसी हो रहा है? गुस्ता तो आई रहा होगा लेकिन पीछा करने का इसलिए दोसी हो रहा है। क्योंकि वो पीछा कॉछ में पढ़ेंगे इस धारा को तो उसमें ये भी पता आ गया कि वो कौन सी परिस्थितियां हैं जिसमें कोई व्यक्ति स्टालकिंग के लिए दोसी नहीं होता जबकि उसको देख रहा है उसको पीछा कर तो वो होता है कि किसी अपराद का पता लगाने के लिए बिधी के अंतर का सौंपे गए किसी कृति को क करने के लिए या फिर कोई परिस्थितियों के अनुसार वो कारे नयायोचीत था उसको करने के लिए अगर उसको मॉनिटर करता है पीछा करता है तो ऐसी स्थिति में पीछा करने के अपराद का दोसी नहीं है ये कौन सा भाई साब कौन सा कारी कर रहा है तो पीछा करने का एक युवा पुरुस ने एक हिस्त्री के सामने 2000 रुपए का करेंसी नोट इस प्रकार लह रहा है कि वह हिस्त्री के असिस्ट स्विकृति के लिए रुपए का प्रस्ताव दे रहा है। उसके भुरुद अपरात दर्ज किया जा सकता है कौन सी धारा के अंसर गरता है। 79 यह 79 क्या कहता है कहता है कोई अंग बेक्षेप या कोई तैयारी करना है जो जिससे महिला का अनादर होता हूँ तो महिला का अनादर होता है तो यह सेक्षन 79 में पनिस होगा कितने से पनिस होगा तो तीन वर्स तक के करवास से पनिस किया जा सकता है दहेज हत्या डावरी डेथ देखिए रेप वाले कटेगरी से अब हम लोग बाहर हो गए डावरी डेथ कौन सी धारा में है दहेज मृत्यू जो है कौन सी धारा में है option number C हो जाएगा section 80 के अंतरगत section 80 के अंतरगत दहेज मृत्यू है पहले कौन सी धारा IPC की हुआ करती थी section 304B हुआ है तो अब इसमें क्या होता है डावरी डेथ होता कब है यह धारा यह बताती है कि जब भी किसी स्थी की डेथ उसके बिवाह के बाद साथ साल के भीतर हो जाती है और वह डेथ होती कैसे है चाहे जलने से हो जाए चाहे सारिक चोड से हो जाए या सामाने परिस्थितियों से अन्य था हो जाए तो ऐसे स्थिति में उससे पता चलता है कि उसके मरने से पहले उसके पती वालों पती के नातिदारों ने दहेज की मांग को लेके उसको साथ कुरूरता कि थी या उसके साथ मिरदैता पुरोग बिवहार किया था यह उसे तंग किया था तो वो क्या होता है तो वो पती और उसके नातिदार जो है उसके मृत्यू करने वाले कहलाते हैं और ऐसे मृत्यू दहेज मृत्यू कहलाते हैं यह section 80 है भारती नयाज सनीता का जिसमें यह बात बताई गई और जिसमें सजा जो है वो साथ वर्ष से कम की नहीं होगी जो आज इवन कर आवास्तक हो सकती है इस नेक्स्ट है आपका प्रस्न भार्ति नियाय सहिंटा की धारा अस्टी के आरोप हेत्व एक आवस्यक तथ यह भी है कि मृत्यु विवाह के परश्चात कितने साल के भीतर समाने परिस्थितियों से अने खाओगे अभी जस्थ हमने डिसकस किया था इस बात को कितने साल के साथ साल के भीतर होगी समाने परिस्टियों से अने था तब ही उसको डावरी डेथ किया आवस्यक तो नहीं है इसमें से क्या डावरी डेथ के अपराद के लिए आवस्यक नहीं ये कि नातेदार दौरा दहेज की मांग के लिए उसके साथ कुरूरता कारिद करने, कुरूरता कारिद किया जाने मृत्यू के कुछ पूर हुआ हो, और तीसरी चीज अभियुक्त दौरा स्तिरी के सारीरिक उपहती कारिद करने का प्रत्यक्ष दर्सी साख्ष हो यह जरूरी तो आपसन नमर सी गलत हो गया आवसेक तक तो नहीं है पड़ रहा है तो यह हो जाएगा गलत चल यह गला देख लिए है कि कोई पुरुस इस्त्री को जो विधिपुरुक उससे विवाहित नहीं है प्रवंजना से यह विश्वास कारिद करता है कि वह विधिपुरुसे सही हो जाएगा एक क्यासी में यह बात बताएगे और यह जो होगा सजाज होती है उसमें दस वर्ष तक ही हो सकती है पहले यह जो धारा थी आईपीसी के 493 थी 493 थी धारा चले आगे बढ़े हम अगला प्रसन आपके सामने यह अगला प्रसन यह एक हिंदूपति इसलाम धर्म अपनाए और पुनभ विवाह करे तो अब अब दूभ विवाह का दोश्रह होगा यह किस वाद में बताएगे यह किस वाद में बताएग्या था इस वाद में बताया गया था तो सरला मुदगल वर्सेज यूनियन आफ हिंडिया के इस पर बहुत सारी केसे हैं लेकिन ये सरला मुदगल वारी केस में ही बताया गया था कि अगर कोई बक्ती है तो बिवाह के प्रयोजनों के लिए धर्म परिवर्तन माने नहीं होगा उबाईगयमी के लिए दोस्य हो जाएगा और बोह की पत्टनी को बोह के घर से फुसला कर ले जाता है और नियाप्राद कारित किया है पत्नी को वह के घर से फुसला कर ले जाता है और ने अपराद कारिद किया कौन सी धारा के अंतर है कि अपसर नमर क्या हो जाएगा सी सेक्शन 84 के तहत अपराद है मतलब दूसरे की पत्नी को फुसला अब आप कहेंगे कि अडल्ट्री अपराद नहीं है लेकिन किसी पत्नी को फुसला कर लिए जाना यह अभी भी और यह बात IPC में जो थी वह 497 नहीं है 498 का प्रोविजन था अब 84 में हो गया और सजा इसमें कितनी मिलेगी फुसला कर ले जाने के लिए दो वर्स की सजा मिलेगी भारती न्याय सनिता की धारा पच्चासी संबंदित है दहेज मिरत्यु से किसी इस्त्री के पति या पति के नातिदार दोरा उसके प्रति कुरूरता करने से कि जार कर्म से कि दुविवास है 85 सेक्षन 85 किस से रिलेटेड है 85 जो है किसे इस्त्री के पति या पति के नातिदार दोरा उसके प्रति कुरूरता करने से और ये बात आप जानते हैं IPC के जो धरातित 498 एथी और इसके लिए जो सजा है वो सजा जो होती है वो तीन वर्स तक की हो सकती है तीन वर्स तक किस सजा हो जाते है कागने जेवल उफेंस है ये कुरूरता पति या पति के नातिदारों दोरा कुरूरता के लिए जावरी के लिए जो कुरूरती के जारी है तीन साल तक की हो सकती है अभी ज़स्ट हमने बात कही थी जिसमें तीन साल की जील हो सकती है कुरूरता के लिए जावरी के लिए जो कुरूर्टी के जारी है तीन साल तक की हो सकती है चलिए अगला प्रस्म है किसी इस्त्री के पति या पति के नातिदार दर उसके प्रति कुरूर्टा को परिभासित किया गया है परिभासित कहां किया गया है तो यह option number हो जाएगा डी हो जाएगा option number section 86 में cruelty को define करना और cruelty को punish करना तो पहले punish कर देता है फिर define करता है पचासी में अभी अपने cruelty के दिखा न कि cruelty जो होगी पती के पती के नातिदार दोरा जो की जाएगी वो तीन साल के करवास से दंडित किया जाएगा अब उसकी परिभासा की cruelty है क्या तो 86 बना दिया गया पहले 498A तो आप कहेंगे वही तो बात है 498A का जो इस पस्टी करण था उस पस्टी करण में बताया जाता था कि cruelty है क्या तो किसे इस तरी को इसलिए तंग करना ताकि दहेज की मांगो पूरा किया जा सके आत्म हत्या करने के लिए वो विवस हो जाएगा यह सब cruelty के अंतर जाता उफ्तर गर्वपात कारित करूफ करने के आश्य से गर्वधो को औससदी देता है गरभवस्त शिशिक हो जाती है को दोसीय ल घकर नमर milk जाएगा गरवपात कारइत करने के लिए लए तोसी घरवात कारित करने का लंटeras कि नेक्स्ट कोश्चन आपका ये है गर्वपात कारित करने के इरादे से हुई मृत्यू के बारे में ने लिखित में से उपबंद किया गया है क्या है सेक्षन नाइंटी क्या कर रहा है गर्वपात करने के इरादे से हुई मृत्यू के बारे में निम्लिकित में बन वह मत्तब ये की करवाना चारा रहे थे गर्वपात हो गई तो यह section 90 उसके लिए punish करता है और section 90 यह कहता है कि अगर उस तरी की सहमती से किया गया था वो गरपात कराया जा रहा था और वो मर गई तो जो करवा रहे थे वो 10 साल के imprisonment से punishable होगी और अगर उसकी सहमती के बिना करवा जा रहा था तो वो life imprisonment से punishable हो सकते है जो miscarriage कराया जा हृण और अपरा अभरधा उसट्री कि मृत्यकर बैस प्रद्रध करके जाती है वह अपराद आप राधिक मानवबध की कोती में आता उस इस्तरी के मृत्यू नहीं होती है कि इतद्वारा जात सजीव सिसु के मृत्यू हो जाती है जो उसके गर्भ में है को इस धारा में परिभासी तपरात का दोसी है चलिए इसको देख लीजेगा बहुत इंपार्टन परनेंगे कब 12 वर्ष से कम आयू के एक सिसुख की म्रत्य उकारिद करने के आस्याए से उसे रेगेस्तान में और अच्छी डाल ब देता है Is कौन सिधारा है इसके लिए ये बात पहले IPC में भी थी 12 वर्ष से कम आयों के सिसी को ड्याल देता है 93 में है रेखिए ये हाँ पर लिखा है 12 वर्ष से कम 93 जो सेक्षन है कहता है कि त्याग देने के इरादे से किसी बच्चे को यानि 12 साल से कम बच्चे को क्या है त्याग देने के इरादे से उसके माता पिता या सनरक्षक माता पिता या सनरक्षक द्वारा अगर उसे किसी ऐसे सुनसान जगां पर छोड़ दिया जाता है तो कौन से धारा के अंतर के अपराथ बनेगा तो 93 के अंतर बनेगा पहले यही प्रोविजन सेक्शन 317 में हुआ करता था 370 में यही बात किया गए जाते हैं अब उसी में अगर वो मर जाए तो कल्पेपल होमिसाइड के लिए भी करवाई हो सकती है भारती न्याय सनिता के सेक्शन 95 के अधीन निमलिखित में से कौन सा अपराध दंदनी है सेक्शन 95 पढ़ लीजिए आप्शन पढ़िए अपराध कारित करने के लिए बालक को भाड़े पर लेने से सम्मादिए सेक्शन 95 जो है अपराध करने के इराधे से बालक को भाड़े पर लेने से संबंदिए थाई लिखा है अगला कि जो कोई किसी सिसु का व्यपहरण या अपहरण उसके सरीर पर कोई संपत्चल संपत्य व्यमानिपूर आसे से लेने के लिए करता है धारा 97 भारती नया सनिता के अंतरगत दंडली है यदि सिसु की आयू किसे कब यह बात section 369 जो IPC थी इसमें यह बात बताई गई थी यह बात बताई गई थी कि अगर किसी बच्चे की उम्र 10 साल से कम है और उसको इसलिए किडिनेप किया जाता है ताकि उसके सरीर पर जो अभूशन है जो कीमते समान है उसको चुरा सके हैं तो यह जो है 10 साल का बच्च है और सक्षन जो है 97 है और पूराना जो IPC था उसमें सक्षन 369 था दस साल तक की जेल अरे 10 साल तक के बच्चों के लिए है वो आप राधिक मानोबद से अभिप्रेथ है क्या है आप राधिक मानोबद से अभिप्रेथ है आसर पुर्वक मृत्युकारित करना intentionally किसी की death cause करना इसमें से जो option है उसके हिसाब से यही हो रहा है culpable homicide मैं बताऊँगा इसके बारे में जो जो चीजे छूट जाएंगे इसमें जो प्रस्न में नहीं होगी उसको हम समझा देंगे आप लोगों करता है निमलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है कौन सा विकल्प सही नहीं है सभी हत्याएं अपराधिक मानोबद है सभी अपराधिक मानोबद हत्या है हत्या करने के लिए आशे से हमेशा हत्या करने के लिए आशे हमेशा आउसक नहीं होता भारती न्याय सनिता गिधारा 100C के तहत कारे उस ज्ञान से किया गया हो कि उस कारे द्वारा मृत्युकारित होना संभाब दे है। जो बताई गई चार कंडिशन है उसको फुल्फिल करता है। यह सभी आप राधिक मानोबध हत्या यह बात गलत है। अब कल्पेबल होमिसाइड के जो हम लोग कल्पेबल होमिसाइड की बात कर रहे हैं उसको सेक्षन 100 में डिफाइन किया गया है। सेक्षन 100 में डिफाइन किया गया है। अब यही बात अगर हम जब तब पढ़ते आई पीसी में तो सेक्षन 299 में डिफाइन किया गया है। को यह जानता है कि यह जाड़ी के पीछे है। खो यह नहीं जानता। पढ़िये इसको क्या लिखा है। यह क्या है। बाई एक को पता है कि जाड़ी के पीछे है दूसरा को नहीं पता है। जिसको नहीं पता उसको कहता है गोली चला अब और बिजाराज गोली पर चला देता और उसके पीछे जो आदमी है मर जाता है कौने कौन सा अपराद किया जिसने हुग साय हुसने तो कलपेबुल होमिसाइड का अपराद किया कौह kसी अपरात का दोस्य है ? कल्पेबल होमीषाइड के लिए सेक्षण हड्ड़ में उसके लिएemor हो जारहे है हमोगास55 में उसके लिए पानिस्मेंट हो जारहा है 110 में उसके लिए क्या हो जा रहा है उसका प्रहुत न हो जा रहा है तो यह तीनों धाराएं हैं अब यही पहले वाले IPC में क्या थी है तो यह little 99 में उसके लिए परिभासा था उसके लिए 304 में उचा पैंस्मेंट था और 308 में culpable homicide का attempt तो इस तरीके से पहले था और अब यह धाराएं पार नेक्स्ट है एक गड़े पर लकड़ियां और घास इस आसे से बिच्छाता है कि यह जड़ विश्वास करते हो भूमी पर सुद्रिण चलता है उसमें गिर जाता है मर जाता है क्या उसमें कोई अपराध किया दुस्परण का अपराधिक मानोबद का अपराधिक सड्यद्र का कि आपराधिक हत्या का क्या सही है इस इसमें से क्या हो जाएगा हो जाएगा आपराधिक मानोबद का यह कैसे मैं कह रहा हूँ यह कैसे कह रहा हूं कि है क्योंकि क्योंकि यह कल्पेबल होमेसाइड वाला जो section 100 है section 100 का hundred का example number bet same to same आपके बेर में लिखा हुआ है, लकडियां और घास भी छाना, मुर्गे पर गोली चलाना, जाड़ी के पीछे गोली चलाना, और मुर्गे वाले, इलूस्टेशन तीनों, तीनों इसे में हैं, एक पुजारी बुरी आत्मा से बचाने के लिए एक बालक को पीटता है, बालक की मृत् उत्तरदाई नहीं है, आपराधिक मानो बद के लिए उत्तरदाई है, सदभावना की प्रतिरक्षा का हकदार है कि हत्या के प्रयास के लिए उत्तरदाई है, क्या सही हो रहा है, मतलब भूत निकालने के लिए लड़की की पिटाई हो जाई, इस प्रकार करता है कि उसकी गर, culpable homicide के लिए उसे, ये case जो है वो जमालुदीन की case है, जमालुदीन की case उसमें यही fact था, कि ये कोजा है, ऐसा करता है, क्यों culpable homicide किया गए, जब तो उसका इरादा तो था नहीं, इसलिए, क्योंकि जब हम कहते हैं कि किसी कारे को करने का knowledge है, तो माना जाता है कि उसका culpable homicide के लिए दोसी, तो जो व्यक्ति कारे कर रहा है, उसे इस बात का ज्यान है, कि संभव है कि इस कारे से इसके मृत्यू हो जाए, पर इंटेंशन तुम्हारा नहीं ठमार नहीं का, लेकिन तुमको इतना पता होना चाहिए ने कि जिसके उपर भूत सवार है, मतलब बिमार हो, उसको इतना पीटेंगे तो मर जाएगी, उसने पीटा मर जाए, इसलिए कल पे बोलो हमी साइट में, मा के गर्व में इस्थित सिसु की मृत्यू कारित करना मानवद नहीं है, यह दिया गया है, कहां दिया गया है, सो के एक्स्पिलेंशन वन, ए एक्स्पिलेंशन 3, एक्स्पिलेंशन नूमर 5101 का, क्या लिखा है, मा के गर्व में स्थित सिसु की मृत्यू कारित करना मानवद नहीं है, यह है सेक्षन 100 का एक्स्पिलेंशन 3rd, इस पर खुब प्रशनाब दे हैं, यह पहले जो था ना, सेक्षन 299 का, 299 का एक्स्पिले एक्स्पिलेंशन क्या कहता है, कि किसी मा के गर्व में स्थित शिसु की मृत्यू करना Culpable Homicide नहीं, लेकिन तब Culpable Homicide हो जाएगा, जब सिशु के सरीर का कोई भी भी अंग बाहर आ गया हो, भलेही उसने अभी सांस नहीं ली, उस की मृत्यू कारित करना Culpable Homicide हो जाएगा तो यह उस धारा में सेक्शन 100 का है ब्रड़र्जी न्याय सनिता के निमल öğ हद्या को परिमासित के गया, murder को कौन तो हो जायगा 101 में। क्योंकर दो मर्डर हो गया 101 में अप्राधिक मानो भद हत्या नहीं है यदी किया जाता है। मतता में आप्रतिरोध आवेग्य में गंभीर और अचानक प्रकोपन में क्यों प्रक्सभी क्योंकि जब आप सेक्षन हमने थोड़ी देर पहले बात बताई थी सेक्षन 101 जो मर्डर को डिफाइन करता है वो यही कहता कि कल्पेबल होमिसाइड मर्डर है कब जब वो ही चार कंडिशन अब फिर से बोलेंगे मैं ठक गया हूँ तो वो मर्डर है उन चार परिस्थितियों में किया जाए लेकिन इसके सेक्षन 101 क्या पांच एक्सप्षन है जिन परिस्थितियों में कल्पेबल होमिसाइड मर्डर नहीं होता है उसमें से पहला ही है कि ग्रेव एंड सडेन प्रोवकेशन में अगर कोई व्यक्ति है और उसकी डेथ कास कर देता है तो वो कल्पेबल होमिसाइड के लिए दोसी होगा मर्डर के लिए दोसी नहीं होगा के एम नानावत्ति की केस इस पर आप पढ़े होंगे के एम नानावत्ति वर्सिस स्टेट अगर वो गुष्टे से उस ब्यक्ति के जिसमें गुष्टा दिलाया है उसकी मिर्त्यू कर दे किसी यहनी की नहीं उसकी मिन्दिक्ति कर दे तो वो मर्डर के लिए दोसी नहीं होता है गुष्टो चाम कर्रा और गोलि से हो मारा जाता है को कि अwhy की हत्या का दोसी नहीं है क्योंकि कौने खपर सासे गोली नहीं चलाई यह कथन सही है कि क्या आश्टेती है बताई जब उसे पता ही नहीं था कि जाड़ी के पीछे है और गोली चलाता उसके मृत्ति हो जाती है तो उसमें उसकी गल्ती नहीं है यह देखिए एक सपेरे ने सांपों का खेल दिखाते हुए दावा किया वह सर्प दंस को ठीक कर देगा रहे द्रय नहीं सांप का खेल दिखाने वाला था इसने गाए कि मेरे पास ऐसी दवा है जो मैं साम कटवाओगे जो कटवाओगे उसको मैं ठीक कर दोगा चुटकियों में कटवाएक आदमी ने मर गया किस अपराद के लिए दोसी होगा किस अपराद के लिए दोसी होगा यह दोसी होगा को मॉर्डर के लिए दोसी होगा अब आप कहेंग कि समती थोड़ी दिए उसको तो ये विश्वास दिलाया गया ना कि तुम अगर कटवाओगे तो हम तुमारी जयान बचा लेंगे पका अब इस आधार पर उसने कटवाया मर गया तो यहां समती कैसे ध्नात लागो नहीं वह मर्डर के लिए दो से अच्छा एक चीज़ और य दुसरा क्या है कि प्राइबेड प्रतिरक्षा के अधिकार का ओतिकर्मर कर जाया कोई दकी मतलब जो हद है हमारी प्रति रक्षा की अधिकार का उससे आगे बढ़के ऑमने डेथकास करें पॉब्लिक सरवेंट जो है वो अपने जो बिधीने प्राधिकार उसको दे रखा है उससे आगे पढ़के किसी की death cause कर देता है अचानक से fight हो जाए, sudden fight हो जाए, अचानक लडाई हो जाए और उसमी किसी की मृत्यू कारित की जाए दसरत पास्मान की इस पर case भी है, दसरत पास्मान वर्सस स्टेट आफ बिहार की case है और इसमें कहा गया था कि सहमती से मृत्यू कारित की गई थी न, एक दसमी फेल हो जा रहा था बार-बार लड़का और उसने कहा कि अब हम मरेंगे, पत्नी ने कहा कि नहीं, अब आप मरेंगे तो हम का जीगे करेंगे तो हमको भी दे दो जहर, तो पत्नी को जहर उसने दे दिया, आपने खाया बच गया इसके लिए लगा कि पत्नी ने तो सुछा से कहा था कि हमको जहर दे दो नहीं, सहमती से एगर किसी की मृत्यू की आजाता है, तो मड़र तो नहीं होगा, लेकिन कलपेबल होमिसाइड तो होगा ही, तो कलपेबल होमिसाइड के लिए दूसरी ठराए गया. यही पांच परिस्थितियां हैं 101 में पांच अफवाद बताए गए हैं जिन परिस्थितियों में कोई व्यक्ति इरादे से मृद्धिव करता है फिर भी मुर्डर के लिए उत्रवाई नहीं होता है अच्छा यह सांप कटवाने वाला जो हमने कहा था वो सांप कटवाने वाला जो केस है पुनाई फातिमा का केस है पुनाई फातिमा के केस में है और एक केस इसी पर है सांप कटवाने वाला भी है यह जो केस है को कहता है कि सांप कटवाव में बचा लूगा यह पुनाई फात दिखाने में उसके सर पर सांप रका स CiAμε काट यऊ मरगा यहां पर मुर्डर के लिए नहीं हुआ है को क्यों कि इसदे लिए पर वाई सब स सा समर का जब खेल दिखा रहा दिखा रहा हुआ तो सांप का जя हरीला दांत उसको नहीं हो रहा होगा होसकता है लेकिन तुमने जिस कांग को किया उसको निगरासन एलरीजनस लेगिया जिससे प्रिजूम किया जाता है कि तुमको इस बात का पता था कि तुम्हारा कारे ख़तरना ख़द कर उसकी किसी के । ने डिट हो सकती है को खो के सिर पर घुसे सिवार करता वो मर जाता है कौन सा पराद किया उसने कौन सा पराद किया उसने कि मर्डर क्यों मर्डर है घुशा ही तुमारा इसलिए मर्डर है क्योंकि Section 101 की Condition Second Second Essential जो है कि वह यह कहता है कि जब अपराधिये जानता है कि उसके कारे से रिट्यू संभाव है जानता है और उसने वो कारी किया मृत्यू हो गई मौडर जैसे यही का एक्जामपल सेक्ष्ण बंजुरो नंका इक्जामपल नमर इक्जामपल नमर रहे हैं एक्जामपल नमर बी जो पढ़ेंगे न तो एक्जेक्टली यही इलोस्टेशन है ही उसे य एक सो एक लेकिन आई पीसी जब थी तो उसकी किस धारा में तो धारा तीन सो का दूसरा एसेंशियल और दूसरा एक सप्सप्षन और एक सप्सप्षन का रहा है एलुस्टेशन हम लोग कहां थे यह हम लोग यह हम लोग यही क्या असपास होंगे हम हम कहां कोगया यह कुछ्छियन कोई एक मेडिकल स्टोर में बम रख देता है और अंदर से लोगों को बम से फटने से पहले बाहर आने के लिए तीन मिनट का समय देता है तीन मिनट का समय दे रहा है बम रख देता है और फिर कहता है कि बाहर भाग जाओ नहीं तो फट जाएगा ख़व जो की गठिया का मरीज था बच निकलने में असफल रहता और मारा जाता है कौन सा प्रात किया इसने मर्डर का फंस किया नेक्स्ट है को किसी प्रतिहेतु के बिना ब्यक्तियों के समूह पर भरी हुई तोप चलाता है और उनमें से एक का बद कर देता है को भारतिय न्याय सनिता के अधिन किस अपराद का दोसी है तोप चलाता है बिना प्रतिहेतु के बिना किसी बितिपुड प्रतिहेतु के त लोगवे दोप चलाता है अपसर नंबर क्या हो जाएगा को आपसर नंबर भी हो जाएगा मडर का दोसी कैसे मडर का दोसी सेक्ष्टन 101 माने मडर का जो चोथा ingredient से जो कहता है कि जब कोई बहुति कुषी कारी को जानता है को इतना सनसंकट इतना खतरनाक है यिसे पूरिये संभाव के आए कि मृत्ती हो जाएगी या इसी चोट य जाएगी जिस चोट से आजयोज़ाएगा तो म३र रगतunci होगा अब यह तो रहा है वीड़ पर तो इसा नहीं कि हम कान आth इसा नहीं लिए भीत prints नुक्स है आंसिक रूप से उसे गैर कानूनी रूप से भोजन देने से विरत रहकर कारिद करता है समझे ले ने? कुछ पीटा और कुछ जब कमजोर हो गया तो खाना देने में उसने लोप किया और जिससे उसके मृत्य हो जाती और नहीं अपराद किया? कौन सा अपराद किया? आप राधिक मानवा जो हत्या नहीं हत्यार होरुपाती उपाती क्या है? यह मर्डर का दोसी होगा यह मर्डर का दोसी होगा यह देखिए यह पढ़िए थोड़ा सा बड़ा है एक जेलर का के पास एक कैदी यग का प्रभार उसकी मृत्यू कारित करने के आसे से कव अबैद रूप से बहुको भोजन की आपूर्ती करने में चूप करता है इसे यह की सक्तिछिड हो जाती है और वह दुर्भल हो जाता है मा एक कैदी जो उसकी दुर्भलता से अनभिग गया है मा एक कैदी जो उसकी दुर्भलता से नभिग गया है यह के साथ लड़ाई करता है जिससे परडाम सुरूप यकि मृत्य हो जाती है जो कि यह को पर्याप्त भोजन दिये जाने पर नहीं होती भारती न्याय सनिता के धारा तीन आठ और धारा एक सो एक को ध्यान में रखते हुए निमलिकित में से कौन सा कथन सत्य है प्रस्म तु समझ गया है इसके साथ आप सना अब देख लिए कौन सा कथन सत्य है को और मा दोनु हत्या के दोसी नहीं है माने हत्या की कोटी में नवाले अप राधिक मानो बत किया हो यह इसमें से बेस्ट आपसट अगर चुनना हो तो का ने हत्या का प्रयास किया है मतलब जिसने उसको कमजोर किय था और मन हत्या की कोटी मिनना आने वाले आप राधिक मानो बद का प्राध किया है यह ज्यादा प्रोविबल एंसर है और उसे कोई एंसर सही नहीं यह क्यों नहीं है यह जो तीन आठ की बात कर रहा है फ्रस्ट में कि तीन आठ को ध्यान में रखे तीन आठ का मतलब पुरानी IPC 35 इसका मतलब यह होता है even is still कि इस दारा में बताया गया है इसके आधार पैजयर बन रहा है उसमें कि एक जैलर है और वह है उसको इतना कमजोर 65 और क्जोग है मरने की कगार पर आ गया उसे हटा दिया किए दूसरा जेलर आता है, पहले जेलर के साथ कोई सडेल्टर था नहीं, और उसने फिर उसी इरादे से उसको खाना नहीं दिया, उसके मृतिपी हो गए, अब ऐसी स्थिती में क्या होगा? तो पहला वाला attempt के लिए दूसरा वाला murder के लिए दूसरी हो रहा है अब लेकिन इसमें वो जो कैदी है वो जेलर थोड़ी है वो कैदी है और वो नहीं जानता कि ये इतना कम जो हो रहा है थोड़ी सी लड़ाई हुए उसमें मर गया तो culpable homicide थोड़ी लगेगा यहां हमने आपसा नमबर बी चुना है ए ने बी को डूबते हुए देखा लेकिन उसे बचाया नहीं बी डूब गया ए ने कौन सा अपराद किया बहुत आसान कोश्यन है क्योंकि जब आप सुरू करते हैं पढ़ाई एललवी की तो उसी समय यह सब आलतू-फालतू के प्रसन आपके सामने आते हैं क्योंकि डूबने से बचाने का उसका बिदिक करतब थोड़ी था उसका नहतिक करतब भी हो सकता तो नहतिक करतब होने से क्रिमिनल लाइबिल्टी नहीं बनेगी हत्या और मानोबध में किस वाद में अंतर इस्थापित किया गया था प्रकृति कि मामुलियों अनकर, मृत्यू के लिए सफियिंट हो हूँ इस में प्रस्ट क्या है प्रस्ट क्या है ट्रांस्फर आफ मैलिस का रूल किस धारा में एक सो दू एक सो नब्या थीन पांच एक सो छ् Arrives ट्रांस्फर आफ मैलिस एक सो दो IPC की अगर हम लोग धारा याद करते हैं तो IPC की धारा 301 में ट्रांसफर आफ मैलिस का था अब मैलिस है क्या ट्रांसफर आफ मैलिस का मतलब यह कि अगर कोई व्यक्ति मारना किसी को चाह रहा है मर कोई और जाता है तो जो मर जाता है उसको मारने का भले ही रादा नहीं था लेकिन फिर भी यह ट्रीट किया जाएगा ऐसे जैसे उसी को मारने का ही रादा था मतलब यह जो मैलिस था इस व्यक्ति की परती सिफ्ट हो गया उस वेक्टिटी परती यह सब प्रिजूम किया जाता है तो यह ट्रांसफर आफ मैलीस का रूल जो है जो था वो सेक्षं 302 में था और अटेंप्ट जो था 307 में था तो अब यह धारा है थोड़ी बदली है थोड़ी क्या पूरी बदल गई को ने अपनी पिस्टॉल से सासे ख़प और गोली चलाई किन्तु वह गह को लगी गह की मृत्ति हो गई को द्वारा कारीत अपराद है मारना चाह रहा था ख़प को लग गया कौन सा अपराद है यह आपसर नमर डी हो जाएगा ट्रांसफर आफ मैलीस के अंदरगत एक सदू के अंदरगत उसकी भी घत्या करने के लिए दोसी होगा वैसे ही जैसे उसको मारने का ही इसका इरादा रहा हो ठीक है अ के द्वारा बह को धंकी दी जाती है वह कि बह सौ को गोली मार देगा इस पर बह सौ को गोली मार देता है और समर जाता है बह का अकरित्या होगा क्वेश्चन समझ जाए ए बी को धंकी देता है कि तुम सी को गोली मार दो अधरवाज मैं तुमको गोली मार दो अब इस लिए उसने अपनी जान बचाने के लिए बी ने सी को गोली मार दी असी मर गया बी ने कौन सा अपराद किया यही परस्ता है कि भी ने कौन सा प्राद किया है कि मर्डर का मर्डर के लिए दोस्थी होगा हुं मर्डर के लिए दोस्थी अब आप कहेंगे कि अब उसके लिए उसका उतरदाई तो नहीं होता यहीं हमने पढ़ा है आपने सेक्शन थार्टी टू हो और पहले यह सेक्शन नाइंटी फॉर हुआ करता है आई पी सी का अब उसमें क्या लिखा है कि देखिए हत्या और मृत्यु दंड से ऐसे दंडनी अपराद जो राज्जी के विरुद्ध हैं अपरादों को छोड़कर अपरादों को छोड़कर मतलब हत्या करने के लिए धंकी दे जाती तो आप हत्या थोड़ी कर देंगें बचाने के लिए दूसरे की जान के ओल राइट अप प्राइवेट डिफेंस के अंतरगती लिए जाती है और परिस्तियों में नहीं भारती न्याय सन्हिता व्यक्तियों की नियूनितम एक सो तीन दू के अधिन डंडनी अपराद कारित करने के लिए व्यक्तियों की संख्या कितनी होनी चाहिए देख लेजिए यह अप्सन है आपके सामें एक सो तीन दू की में बात कर रहा हूं ये एक नई धारा 132 जो जोड़ी गई है वह यह कहता है आपसन नमर सी हो जाएगा जो यह कहती है ये पहले नहीं थी कि अगर पांच या पांच से अधिक ब्यक्ति मतलब ब्यक्तियों का एक समू हो गया तो कमसे कम पांच ब्यक्ति मिलकर हत्या कर देते हैं हाठ्य कर देते हैं किस आधार पर धरम के आधार दहल जाती के आधार पर समुधाय के आधें यह चानू आ तरीके से मॉम लिंचींग का लाथ तो एसे स्थिति में पनिश्मेंट एक सो तीन के class नमर दो के अंतर दिया जाता है और ये इसी को हम लोग करते हैं एक नई धारा जोड़ी गए एक सो तीन दो छिक ये बताईए बैचन सिंग वर्सेस state of पंजाब का राजी का मामला संबंधित है किस में बैचन सिंग वर्सेस state of पंजाब option A हो जाएगा भारत में म्रित्य दंडि से संबंधित है बैचन सिंग वर्सेस state of पंजाब की जो केश है बैचन सिंग वर्सेस state of पंजाब नेक्स्ट है कि भा ने देखिए यह जो प्रसन आप देख रहे होंगे कि सेक्सम एक ही पेज पर सारे प्रसन नहीं आपाए है कुछी धर-धर हो गया थोड़ी से सेटिंग में प्राबलम हो गया है लेकिन बाद में ठीक हो गया है थोड़ी देर बाद जब हम लोग देखें भा ने दूसरे कैदि खो की हत्या कर दी और उसके क्रित के लिए क्या दड़ होना चाहिए अजीवन सकारवास की सजा काट रहा है और उस दौरान उसने किसी के मुर्डर कर दिया अब उसे कौन सी सजा मिलेगी यह बताना आप्सन है मृत्यू दंड दिया जाना चाहिए भा को मृत्यू दंड नहीं दिया जा सकता और केवल आजीवन का रवास से दंडित किया जा सकता भा को उसके सेश प्राक्रतिक जीवन पढ़ लिजी आप्सन नमर सी हो जाएगा मतलब सेश प्राक्रतिक जीवन का जीवन का रवास यह अमरित्यू दंड से दंडित किया जा सकता है अब यह बात आई कहा है यह बात सेक्शन 104 में है यह भी एक तरीके से नई धराई है क्यों नहीं धरा है क्योंकि मैं बताता हूं इसके पीशे हिस्ट्री क्या रही है पहले इसी प्रकार की बात IPC की धरा 303 कहती थी इसी प्रकार का मतलब exactly यही नहीं 303 कहती थी कि आजीवन सिद्ध दोस द्वारा अगर कोई सी व्यक्ति की का मडर किया जाता है तो ऐसी स्थि में यह होगा कि 303 जो कहती थी उसे कहता था कि मृत्यू दंड ही दिया जाएगा कि नहीं मिठ्धू वर्सेस स्टेट अफ पंजाब के केस में मिठ्धू अफ पंजाब के केस में कोट ने कहा कि यह तो गलत है आर्टिकल 14 का वाइलेशन एक आदमी दस मडर करके आ रहा है उ वह जो गलती है दारा 104 से बीनिस में सुधारी गई तो बीनिस में सुधारी गई कि अगर कोई व्यक्ति आजिवन करावास किसा शजा काट रहा है और फिर से उसने मडर कर दिया तो क्या होगा तो 104 यह कहता है कि उसे आजीवन का रवास जो सेश प्राक्तिक जीवन वाला होगा या फिर मृत्यू या फिर मृत्यू है पहले केवल मृत्यू था तो इसलिए गड़बर हो गया था तो आपसन नमर सी हो जाए चलिए अगला प्रसन देख लिए और जो किसी ख खमों से बाढ़ दिया और उस पर हमला कर दिया जिसके पड़्डाम सरूप वक की मृत्ति हो गई और ने किस धारा के अंतरगत अपराद दिया अब आज समझ रहे हैं अब किस प्रकार की लाइबिल्टी बनेगी कौन सी धारा के अंतरगत लाइबिल्टी बन रही है इसकी लाइबिल्टी बनेगी 105 उपेक्षा द्वारा मृत्यू उपेक्षा द्वारा मृत्यू कारित करना अब उपेक्षा द्वारा मृत्यू जो पहले था न तीन सो च्यार A में था causing death by negligence यहां पर यही होगा कि उपेच्छा पुड़ कारे द्वारा यह ताले पुड़ कारे द्वारा मृत्यू कारे करना लेकिन समझे इस चीज को उपेच्छा पुड़ कारे द्वारा मृत्यू करना यहां कारे तो हुई नहीं रहा है यहां तो सीधे-सीधे मार रहा है न उसको लेकिन फिर वी अब चुकी और किसी धारा में तो कभर हो नहीं रहा तो इसलिए यही कभर लग यही धारा लग यागी सब्सक्राइब करना भारती न्याय सनिता के निम्न धारा के दिन समाविशित किया बताने क्यों तो नहीं न एक सो पांच एक सोचे एक सो एक कोई अपराद में अभी जरस्ट हम लोगों ने देखा एक सो पांच की इंटर्ड़ दूसरी ठक तो कही होंगे आप लोग भी लेकिन वो लोग ठके होंगे जो लोग लगातार इस लिक्चर को देख रहा है अगर कोई व्यक्ति लगातार नहीं देख रहा है इंस्टाल्मेंट में देख रहा है कि आदा घंटा आज देख लिजिए देख लिए एक घंटा बाद में देख लिए देख लिए तो फिर क्या दिकत है तो करी सकते हैं और मुझे लगता है कि अभी भी हम लोगों का लेक् चलता है 193 कहता है कि को ऐसे स्थान पर कुलहाडी से लकडियां काट रहा था जहां बच्चे खेल रहा है हवा में उचली और समीप खड़े बालत को लगी जिससे उसके मृत्तियों किस अपराद का उतरदाई है देखिए इसी प्रकार का एक एक्जांपल एक्सिडेंट में हम लोगों ने पढ़ा था एक्सिडेंट में हम लोगों ने पढ़ा था अब अगर आपसे पूछू कोई एक्सिडेंट कौन सी धारा में था 18tv में रहा होगा section 18 में accident रहा होगा तो accident में जब कोई बेक्टी जैसे लकडी काट रहा है दुर्भाग्य से उसका जो लोहा है निकलके किसी को लग जाता है तो यह सेम एक्जाम्पल है, थोड़ी सी भासा चेंज हो जाती है, तो लाइबिल्टी चेंज हो जाती है। तो जहां सावधानी का कोई भाव नहीं था वहां कोई अपराद नहीं जहां सावधानी का भाव था मतलब बच्चे खेल रहा है वहां किया जा रहा है तो वह जोसी हो जाएगा भारति न्याय सनेता की धारा 106 का ड्लास नंबर वन की अदि अपराद के लिए न्याल local Одhijn कितनी उद्धी का अपरावास दे सकता है तीन वर्स दो वर्स एक वर्स की 5 वर्स क्या है कौन सी धारा करे है 106 का ड्लास की कितना पनीस्मेंट दिया जा सकता है लड़ लिए आपसर नमबर डी हो जाएगा पांच वर्स नेक्स है भारतिय न्याय सनिता का निमलिखित कौन सा अवबंद एक जुलाई दोहजार चौबिस से प्रवर्तन से अपवर्जित रखा गया है कौन सा अवबंद है जो एक जुलाई दोहजार चौबिस से प्रवर्तन से अपवर्जित रखा गया है यही है 106 का क्लास नमर दो वाई उपेक्षा पूड कारे द्वारा मृत्यू कारित करना पांच साल और अगर कोई व्यक्ति उपेक्षा पूड कारे से मृत्यू कारित करता है और तो उसको यहां पर 10 सवर्ष की सजा है और पुलिस को या किसी हॉस्पीटल को पहुंचाए बिना प्राधिकारी को सूचना दिये बिना फरार हो जाता है तो यह चीज रोक दी गई क्योंकि इसका बड़ा विरूद हुआ कि बाई अगर मान लिज कि वहां ठीक नहीं होगा इसलिए अपसर बी जो है इसको कहा गया है कि यह धारा अभी लागू नहीं होगी बाद में लागू की जाएगी मतलब यह कहता है यह प्रशन पड़ लिजे कि उपेच्छा द्वारा मृत्यू कारिद करना जो मेडिकल मामलों में है तो कहता है कि तब तक नहीं किया जाएगगा जब तक कि उसका कार आशिर पूडूच कि मिरति हो जाब डाक्टर तो बहुत आपरेशन कर रहा है मिरति हो जारी तो केस कर देंगे उपार तो कौन सी केस में बात कही गई थी कि उसका आसा दोस्पुड होगा तभी लाइविल्टी होगी कौन सी केस है यह बड़ी फेमस केस है जैकब मैथूज वर्सस स्टेट आफ पंजाब बहुत लंबी चोड़ी गाइडलाइन दी गई थी इसमें मेडिकल प्रोफेशन के लिए बहुत गाइडलाइन इसमें दी गई थी कि कौन से मरीज को लेना है मरीज का क्या इलाज करना है कैसे रखना है यह सब चीजों की जिम्मेदारी हास्पीटल लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि अगर वहां पर कुछी की डेथ हो जाती तो उसक कर नहीं कर रहे हैं अपमहत्या दुस्पी ने को बात कर रहे हैं तो वह कौन से धारा इंठ्क थे आप्सन नम्मर अब हो जाएगा एक सो साथ के अंतरगर बड़ा गंभीग है क्यों कि किसी ब्याइस से ब्यक्ति को आप उक्सार रहे हैं जो उसकी बुद्धी अभी विकास नहीं हुई है या तो बच्चा है या विक्रेचित है तो एक सो साथ के अंतरगर तो यह डेट सेंट क्यों भारती नयाय संहेता के किस धारा में आत्म हत्या कार्ण का दोस्परण न को परिवहास दीगे वह बच्चु और के लिए था और यह सिर्फ साथा न के कि किसी ही विक्रिएक को आत्म हत्या के लिए दुस्परण करने की परिवहास दीगई ढीएक लेर सव새 two-thy में था 108 हो तो पृष सो पांच में था यह 306 में हो जाए आप सन नमर 20 भारति न्याय सनिता की कौन सीध्रवा हत्या के प्रयास क花 स्की एपराद केलिए डंड आफ ... और हो तो कौन सीध्रमरा हत्या के प्रयास के लिए जो दंड की बात करती है जो धारा पहले IPC में हत्या का प्रयास कौन सी धारा में था, 307 में था, अब कौन सी धारा है जो हत्या के प्रयास की बात करती है, इसका option number C हो जाएगा, 109 धारा जो है, हत्या के प्रयास की बात करती है, चलिए business पर और भी question हम लोग solve करेंगे, हत्या का प्रयास म 109 को थोड़ा सा बताई देते हैं और 109 जो कहती है वो दंड को तीन भागों में बाढ़ती है कि अगर कोई व्यक्ति हत्या का प्रयत्न करता है तो हत्या के प्रयत्न की स्थिति में उसे दस वर्ष तक कि सजा दी जा सकती है लेकिन अगर उस प्रयत्न में उपहती हो गई जिसको मारना चाह रहा था तो ये लाइफ इंप्रिजन्मेंट तक हो सकता है आजीवन का रवास तक की सजा हो सकती लेकिन अगर आजीवन सीद्ध दोस है है वी इंज़ उसकी बात हम लोगẩ token मतलब पहले से आजीवन का रवास की सजा काट रहा और वह किसी की रजा का प्रेत में करता है तो उसको सजा क्या मिले घी मृत्यु दंड भी दिया जा सकता है या आजी ओधी दंड या जीओन करवास जोंगा ऑज एह फ्राक्रटिक जीओन का करवास नहीं हो आपको कॉब को पॉहर है का कौमल वयस के सिशो की मृत्यू करने के आसे से उसे एक निर्जन स्थान में रच्छे छोड़ देता है यद्यपी उसके परड़ाम सरूप उस सिसु के मृत्यू नहीं होती कौने कौन सा अपरात्य है अभी थुट दिर पहले ऐसा था ने ऐसा ज्यांपल था ने कि एक बेटी जो किसी बच्चे का मावाफ है 12 साल की कम बच्चे को छ घ्रं जए गए है अटेंब्टु मडर सक्षं 109 पुए 109 का ग्जामपल नम्मर बी जो है इक्जामपल नम्मर बी है वो यही बात करता है और यहां वहां पर परित्याग करने का इरादा था और यहां पर मृत्यू करने के इरादे से उसे सुंसान जगां पर छोड़ देता है। तो ऐसे इस्थिति में जब इरादा मृत्यू का होगा तो attempt to murder होगा अग परित्याग करने का इरादा होगा तो वो धारा लगेगा दोनों fact circumstances एक जैसे लगते हैं लेकिन हैं अलग अलग विस द्वारा यह की हत्या करने का आसर रखते हुए को विस खरीता है और उसे भोजन में मिला देता है और यह की मेज पर रखने के लिए यह के सेवक को परिदक्त कर देता है को ने कोई अपराद किया पर उसने समझ रहा पढ़ लिजे तो बिलकुल हत्या का प्रयत ने किया सब काम थो अपने तरफ से करी दिया था ना कुछ बचा था अपने तरफ से करने के लिए और यह बात section 109 का example number D में लिखा हुआ है हम अपने से थोड़ी बता रहे है example number D में लिखा हुआ है जहर खरीदा उसके खाने में मिलाया नौकर को दे दिया कि लिए जाओ उसके table पर रख दो अब इनका काम तो सब खतम और attempt यह है न कि जब अपराध ही अपने तरफ से वो सारे कारे कर दे जो उस अपराध की पुड़ता के लिए अवस्यक है लेकिन परिडाम वो ना निकले जो चाहता था तो प्रहतने के लिए दोसी होगा ना लग गया आपसन नमर एक भारती न्याय सनिता के अंतरगर कौन सा दंड़नी अपराध नहीं है हत्या करने की तयारी डेकैती करने की तयारी भारत सरकार के विरुद्ध करने की तयारी भारत सरकार के साथ सांती का हाथ्या करने की तैयारी दंडनी नहीं हाथ्या का प्रेत्म प्रएध्म दंडनी तैयारी दंडनी alleen मतलब बीयने सुथ चाए आईपी सी उसमें कुछ इलेक्टेड अफंस ही हैं जिसके प्रिपोरिशन पनिशेबल बलती अदर्वाज सरकार के साथ मैत्रिपूर संबंद रखने वाले देश में लूट पार्ट करने की तयारी 126 पढ़ा था दंडनी था तो यही तीनों चीज दंडनी थी अब वही चीज अभी भी दंडनी है डेकैती के लिए डेकैती करने की तयारी जो हो 310 का क्लास नमर 4 पढ़ेंगे तो डेकैती करने की तयारी BNSS के तहथ भी दंडनी भारत सरकार के पर दूद करने की तयारी 149 जब BNSS का पढ़ेंगे तो उसमें बताया कि आए कि पनिशेबल है दंडनी सांती संबंद रखने वाले देश में लूट पार्ट करने की जो तयारी है वो 154 में हो जाएगा सेक्शन 154 में हो जाएगा तो जो पहले था वो अभी भी है बस धाराएं बदल गई तो हत्या करने की तयारी दंडनी यह नहीं करा है कि भारती नाय सहिता की किस धारा के अधील आप राधिक मानोबद करने का प्रयत्म दंडनी अप राधिक मानोबद का प्रयत्म दंडनी अगा असानी से बता सकते हैं कि उपर से गर आए तो 105 में हो जा रहा है आपराधिक मानोबद का प्रयत्म एक सो नो में हत्या का प्रयत्म है तो 110 में जो हो जाएगा वो आपराधिक मानोबद का प्रयत्म हो जाएगा यही बात 308 जो थी आई पी सी की 308 पनिशेबल था भारती न्याज सनिता की कौन सी धारा संगठित अपराद और उसके दंड का उबंद करें यह देखें नई चीज़ें आगए इने संगठित अपराद मतलब और्गनाइजड क्राइम जो है उसको परिभासित किया गया है अब संगठित अपराद और छोटे संगठित अपराद चोटे संगठित अपराद यह दुनों के दो धारा है बनाएगे तो संगठित अपराद कौन सी धारा में है संगठित अपराद कौन सी धारा में है इसका option सही हो जाएगा, option नमोर C, 111, बड़ी लंबी धारा है, उसको पढ़ना पड़ेगा, तो organized crime इसमें है, अब यही पूछ दिया जाएगा, छोटे संगठी तपराद किसमें है, तो 112 में हो जाएगा, छोटे संगठी तपराद, जो small organized crime है, वो 112 में हो जाएगा, तो धारा मैं बताया गया था छोटे संगठी तपराद, 112, अब इसका option पढ़िए, छोटे संगठी तपराद हो, के संबन में क्या कहता है, option नमोर C, छोटे संगठी तपराद के लिए दंड कितना दिया जा सकता है, कारवास, जो एक वर्स से कम का नहीं होगा, जो 7 वर्स तक का हो सकत है, यह छोटे संगठी तपराद हो में दंड हो सकता है, 12, और बड़े वाले में तो मिर्तिव दंड तक हो सकता है, मतलब संगठी तपराद जो 111 के अंतरगत है, अब भारती नय सनिता के कौन सी धारा आतंकवादी terrorist act को, और उसके दंड का उपन्द करती है, देखिए यह नय आ गया, terrorist act और उसके punishment के लिए बात की जा रही है, क्या 110 है, नहीं, क्योंकि 110 में तो आपने पढ़ा है, क्या पढ़ा है 110 में, 110 में आप, culpable homicide का प्रेप में, 111 में आपने पढ़ा, नहीं, यह तो संगठी तपराद, 112 में क्या है, छोटे संगठी तपराद, बचा कौन, 113, terrorist act, पहले नहीं था, terrorist act अब आया है, संक्रामक रोग से ग्रस्ट एक बेश्या, एक पुरुस के साथ यह प्रकट करते हुए संभोग करती है, कि वह किसी रोग से ग्रस्ट नहीं है, उसने कौन सा प्राद, और प्राकृतिक छल उपाती रिस्टी, बताईया आप से, हर्ट किया उसने, लग नहीं रहा है, उपाती, क्योंकि उपाती की जो परिभासा आप लोग पढ़ते हैं, उपाती की जो परिभासा पढ़ते हैं, कौन सिधारा में है यह, 114 में, पहले कौन सिधारा में था, 319 में था, भी IPC के, तो 114 कहता है कि उपाती कब होती है, जब बैक्ति दूसरे बैक्ति में बाड़ी पेन डूसरे में एक ब्यक्ति कि जब दूसरे में सारिक पीडा रोग यांग सैथिल कारित करता है तो वो क्या करता है उपहति करता है तो क्या कर रही है वो महिला रोग यानि डिसीज काज करती है तो इसलिए यह हो जाए लिखा है यह क्या हो गया इसने क्या किया स्वेक्षया उपहती कारिद करने का प्रयाज किया है और स्वेक्षया उपहती कारिद करना है कौन सी चीज में स्वेक्षया उपहती कारिद करना जो है वो आपको सेक्षन जो होगा वो 115 में होगा section 115 में उसके लिए बताया गया है अच्छा एक चीज और इसमें दंड कितना मिल सकता है एक वर्स तक का कारवास हो सकता है या 10 हजार रुपे का जुर्माना हो सकता है या दोनों से दंडित किया जा सकता है स्विक्षय उपहती कारित करना पहले कौन से धारा में था तो स्विक्षय उपहती कारित करना जो था उसको परिभासित जो किया गया था वो 321 में किया गया था दंड जो मिलता था वो 323 में मिलता था लेकिन अब कई सारी धाराओं को एक में मिला दिया गया गोर उपहती परिभासित किया गया है ग्रीवियस हर्ट को कौन सिधारा में डिफाइन किया गया है तो 114 में उपहती हो गई स्वेक्षया उपहती 115 में हो गई तो सभाविक सी बात है कि गोर उपहती आजाएगी 116 में अब 116 जो ग्रीवियस हर्ट की डिफिनिशन देता वो आठ परकार की चोट को ग्रीवियस हर्ट बताता है आठ प्रकार की चोट जैसे उसमें से दोनों आखों में से किसी भी आख की देखनी की छमता को स्थाई रूप से खताब करें। और फिर उसके जीवन को संकटापन करती है वो चोड या जिसके पढ़ाम सरूप कोई व्यक्ति पंद्रह दिन तक ते ब्रसारे में पेड़ा में रहता है या अपने मामूली कामकाज को करने में असमार करता है अब प्रस्ण कहां बनता है अब ही आएगा आएगा आपके लोग कोई व्यक्ति 15 दिन तक ते ब्रसारे पीड़ा में रहता है शर्या चेहरा वीदा बेगार दिया गया इस सभेविकल्प से ही क्या हो जाएगा सभेविकल्प सही है यह पंद्रह दिन गिरिवियर सप के नहीं है कौन सी उपहती घोर उपहती नहीं है किसी भी नेत्री पता यह तो इसमें इसको सोची क्योंकि ध्यान से देखने की जरूरत है इसको ध्यान से देखेंगे तभी पकड़ पाएं देखेंगे आप लोगों नहीं है वैसे इतना कठिन था नहीं मैंने इसे सस्पेंस बनाने के लिए इसको कह दिया था कि कौन सी उपहती घोर उपहती नहीं है तो इसमें आप देख रहें कि डस दिन तक िब्र फीर हमें रहना घोर उपहती नहीं है क्यों पियोगि आप जानते हैं कि मैं मतलब 15 दिनों तक या तो टिब्राह उपहती करने मिस आоды कि और सब्धार कर question है क्या भोर उपहती की अंतरगत नहीं आता है इसमें से देख लिजी आप्शन इसका option C हो जाएगा क्यों C हो जा रहा है लगतो रहा है इसलिए क्योंकि कि यह ओस्थाइब इक्षेद रहा है लिखाना दोनों में से किसी भी द्रिष्टी का औस्थाइब इक्षएद जबकि चाहें द्रिष्टी हो चाहें सुनने की चमता हो टेमपरोरी नहीं फर्मा नेंट जो है च्छतिक को को दाहिनी बाह में आते हैं ख़र निमनी की अधिन दंडनी अपराद के लिए दोसी है आपके सामने यह आप्षन है देख रहे हैं ना क्वेस्चन देख लिए बताइए इसका सही आप्षन हो जाएगा बी बी हो जाएगा इसका सही आप्षन क्योंकि यहां लिखा है कि तेज धारदार हथियार से यानि अगर कोई व्यक्ति खतरनाक हथियार से किसी व्यक्ति को उपहती या घोर उपहती कारित करता है तो उसके लिए पनिश्मेंट जो है वो आजाएगा आपको सेक्षन 118 के अंतरगर अब उपहती एगर होगी तो उपहती या गोर उपहती कुछ भी किया जाएगा तो इस धारा कंतर करें उपहती होगी तो तीन वर्स तक का हो सकता है और गोर उपहती होगी तो एक साल से लेके साथ साल तक है साथ, देख लीजी का एक बार, एक साल से लेके, दस साल होगा, देख लीजी का एक बार, दस साल होगा, और ये तीन वर्स होगा, और बीस हजार रुपया फाइन हो सकता है, खतरनाक हंथियार से अगर कोई बेखती, किसी को उपहती कारित करता है, तो तीन साल क साल के एक साल से कम नहीं होगी दोदस साल तक हो सकती और उसके लिए जुर्माना है उसके लिमेट नहीं है नेक्स कर लेते हैं लोग लिखा है कि को यह को मुक्का मारता है और उसके दांट कप तोड़ देता को ने भारती नाय सहिंता कि किस धारा के अधिन दंडनी अपराद लगेगी इसका सही अप्सन हो जाएगा 117 दो लेखे घोर उपहती के परिभासा आपने पढ़ी है ना 116 में आपने पढ़ी है परिभासा अब ये कहते हैं कि स्विक्षया घोर उपहती कारित करना और स्विक्षया घोर उपहती कारित करने के लिए कारित करने के लिए दंड 117 में आ जाएगा तो 117 की धारा 2 ये कहती है कि अगर कोई व्यक्ति इस प्रकार का गृवियस हर्ड करता है तो 117 दो के अंतरगत उसे कितन हर्ट जो हम आई पीसी में पढ़ते थे गोर उपहती के लिए जो दंड था वो 325 के अंतरगत दिया जाता था गोर उपहती के लिए दंड था वो 325 लेकिन तब सक्षन बहुत चैंज थे गोर उपहती की परिमासा 320 में स्वेक्षया गोर उपहती कारित करना 322 में और गोर उपहती के लिए जो दंड था वो 325 में इस तरीके से नेक्स है करने तलवार दोरा खोको सतही तचा में गहरी छती कारित करने उसने कौन सा अपराद किया उपहती कि खतरना का आयुद दोरा उपहती कि रक्तसराव दोरा उपहती कि दंभी रुपहती को ने तलवार दोरा खोको सतही तचा में गहरी छती कारित करना अब ही आप लोगों ने देखा कि एक सव अठारा के अंतर्गत पनिस किया जाता है चलिए आगे बढ़ लेती संपत्ति या मुलेवान प्रतिभूती उद्धापित करने के लिए एक स्टार्ट करने के लिए या कोई ऐसा कारे करने के मजबूर करने के लिए जो अवैद है जिसे से किसी अपराध का किया जाना सुकर होता हो स्वेक्षय घोर उपहती कारित करना कौन सी धारा में बढ़े यह कौन सी धारा में बढ़े था बताई इसका सही option हो जाएगा 1.92 में जो 10 वर्ष तक के punishment के लिए हो सकता है देखे यह कराने का मेरा purpose यह भी है कि हिंदी मीडियम student के लिए हमेशाथ दोयम दर्जे की ब्यास थारती आप लोगों ने देखा होगा कि चाहे आप किसी देश के किसी भी कोचिंग संस्थान में आप चले जाएंगे दो प्रकार की classes होती है जनरली एक ही होती है जो इंग्लीज मीडियम को priority दे जाते हैं कहीं कहीं अगर दो उनों है तो हिंदी मीडियम के student को यह समझा जाता है जैसे यह तो सिर्फ फीस देने रिजल्ट देने वाले बच्चे तो इंग्ली स्वाले गचें तो पूरा focus जो होता है नों इंग्ली मीडियम पर होता गाइड हो जाए अच्छी बुक और गाइड नहीं मिलते हं तो हिंदी मीडियम वाले बच्चे जो है बहन हार कम तो है नै मेरा प्रयास इसलिए है कि हिं असर देना है ऐसी opportunity देना है जिससे कि वो अन्य लोगों की तुलना में अपने देहत्तर प्रदर्शन को सावित कर सके कि दो सो सत्रह क्वेशन नमर है कि कव एक जमिदार एक रयत को अपना लगान देने के लिए बाद करने के लिए यातना देता को भारती न्याज सनहिता के किस धारा के अंतरगत दंड़नी कारी करता है बताई प्रस्ण तो समझ रहा है न यह प्रस्ण क्या है यह प्रस्ण जो है वो दो प्रकार की बात करता है कि अगर कोई ब्यक्ति मलब पुलिस अधिकारी है संस्विकृति कराने के लिए या फिर कोई पुलिस अधिकारी जो रेवेन्यू आफिसर है अपना पैसा वसूलने के तो वो 121 में दंडित किया जाएगा ठीक है न और ये प्री के लिहाज से बहुत important question है क्योंकि ये question जो section 330 में आता था जो IPC का था IPC के 330 में कई बार पूछा गया है उमीद करते हैं कि ये BNSK 120 में भी ये होगा और ये बार पूछा जाएगा इसलिए बात कर रहे हैं मतलब समझत गया नकि जैसे संस्विकृति कराने के लिए पूलिस वाला मारता पिटता है तो उस धारा के अंतर गत उसे बंडित किया जा सकता है 120 सासखिय सेवक को उसके कर्टब्य के दवरान उसके कर्टब्यों से भयो परत करने के लिए चोट पहुंचाना है अपराद 121 ए भारती नयाज सनहिता के अंतरकत कितनी सजा हो सकती है यह थोड़ा सा प्रॉपर कुश्चन नहीं है इसलिए क्योंकि इस प्रकार के कुश्चन आने की संभावना थोड़ी कम रहती है पांच वर्स तक का है इसको स्किप करते हैं जल्दी से हाँ यह है अमलका प्रयोग कर स्वेक्ष्या घोरुपहती कारिद करना भारती नयाज सनहिता के किस धारा में देने किसका एसीड के द्वारा स्वेक्ष् है ना एसीड से ग्रिवियस हर्ट काज करना यह 124 में और यह दस वर्स से लेकर लाइफ इंप्रिजन्मेंट तक हो सकता है इसमें आजीवन करवास तक की सजा है एसीड अटेक के मामने नेक्स्ट अमल हमले के प्रतेक आहत को नियूनितम तीन लाख हरासी दी जानी चाहिए एसीड अटेक अगर किसी पर किया जाता है तो उसके लिए प्रतिकर करूप में कम से कम तीन लाख की धनरासी दी जानी चाहिए किस केस में कहा गया था तो आप्सन नमर जो है उसके हिसाब से लक्षमी वर्स यूनियन आफ इंडिया 2005 की केस है यह इसी में कहा गया था क्वंफल रेश्टेंट को कहा unch define किया गया है सदोस अवरोध 126.1 में define किया गया सदोस अवरोध होता क्या है जब किसी व्यक्ति को किसी उस दिशा में जाने से रोक दिया जाता है जिस दिशा में जाने का उसी अधिकार है जिस दिशा में जाने का अधिकार है उस दिशा में जाने से रोक देना सदोस अवरोध का पराद बनता है और ये सदोस अवरोध जब IPC पढ़ते थे हम लोग तो उसकी परिभासा जो थी वो 339 में थी जली सदोस अवरोध के लिए दंड क्या होगा केवल सादा होगा केवल कठोर होगा दोनों हो सकता है को ये क्या इस्थिती रहेगी इसके लिए इसके लिए जो है बस 126 के एक में इनकी परिभासा थी 126 दो में punishment हो जाएगा जो punishment का जो nature है वो simple nature का होगा उसकी अलवा एक महीने की jail हो सकती है यह यह 5000 रुपया जुर्माना हो सकता है या दोनों हो सकता है ठीक है यह सिती है रांग फुल रेस्टेंट की 126-2 में punishment है उसकी चलिए आगे बढ़ जाते हैं, सदोस परिरोध को परिभासित कहां किया गया है, सदोस औरोध अभी हमने देखा था, अब हम सदोस परिरोध को देख रहे हैं, कि कहां परिभासित किया गया है, तो 126 एक और दो में से सदोस औरोध तो अंदाज भी लगाएंगे तो भी 127 के एक और दो में सदोस परिरोध हो जाएंगे वर्स की जेल हो सकती है, 5000 जुर्माना है या फिर जेल और जुर्माना दोनों हो सकता है, अचा 127 दो में ये बात हो गए, परिमासा 127 एक में हो गया, अब ये बात जो है रंखुल कानफाइनमेंट कहां डिफाइन किया गया था, तो ये डिफाइन किया गया था, IPC के सेक्षन 340 के अंतरगत, और ये पनिस्मेंट जो था सेक्षन 342 के अंतरगत दिया जाता था, तो ये IPC की बात हो गई, अब अब की स्थिति क्या है, ये है, हाँ, रंगफुल कनफाइनमेंट होता क्या है, जो परिमासा दी गई है, वो ये कहती है, कि किसी भी व्यक्ति को जब एक न सदोस्परिरोध है, एक भी व्यक्ति को कहीं बैठा के दर्वाजा खुला है, लेकिन वहाँ दो बंदोग धारीयों को बैठा देना की जाएगा तो मार देना, इसी तरीके से, जो है, किसी भी व्यक्ति को एक निस्चित परिशीमा से बाहर जाने से रोक देना, जो है, वो क वुत्रदाई है, किस अपराद के लिए? सदोस्परिरोध के लिए. अब अधैक, परिरोध क्या है, और सदोस्परिरोध के लिए उत्तरदाई है. निम्लिखित वहारतिय न्याय सनित्य की किस द्धारा की अंतरगत सदोस पर्योदर का दंड बताया अभी जस्ट बात पुए थी ना एकफोचाटाइस दो के अंतरगत हो जाए नेक्स हो जाएगा कि भारती नयाय सनिता के निम्न में से कौन सी धारा अपराधिक बल से संबल देते हैं, क्रिमिनल फोर्स इसको कहते हैं, क्रिमिनल फोर्स कहां डिफाइन है, यह डिफाइन है, section 129, अब फोर्स कहां डिफाइन है, क्योंकि फोर्स ही क्रिमिनल फोर्स बनता है, फोर्स कहां डि पीसी के एंगल से देखें तो force का मतलब 349 और criminal force का मतलब 350 अब है क्या force और criminal force force का मतलब होता है जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति में गती गती परिवर्तन गती परिवर्तन या गती हिनता कारिद कर देता है तो वो उस दूसरे व्यक्ति पर force को यूज़ करता है या किसी पदार्थ में गती गती परिवर्तन या गती हिनता कारिद कर देता है जो यदि उसके पर्क में आए तो उसके संवेदना सक्ति पर प्रोभा पड़ सकता है तो वो force को यूज़ करता है अब यही force criminal force कब बन जाता है जब अपराद करने के इरादे से उसकी सहमती के बिना किया जाए या च्छती भाय छोबकारित करने के आसे से किया जाए तो वो force criminal force बन जाता है वही 129 में बता गया बहुत सारे 129 के illustration होंगे और हर illustration प्रस नाता है चुक्छ हम हर illustration तो करा नहीं सकते हैं कि नाव है बध्यवी और नाव को बहा देता है वो रसी खोल देता है तो वो क्या होता है गरम पानी डाल देता है किस इस्त्री का गूमगट उठा देता है उसकी consent के बिना, तो यह सब क्या है? Criminal force है, एक दुलहन जा रही है, डोली में डोली पकड़ लेता है, लूट लेने के इरादे से, क्या है? Criminal force है, तो इसी तरीके से बहुत सारे illustration इसमें है. को यह को छोब कारित करने के आशा से यह कि सम्मति के बिना एक कुत्ते को यह पर जहपटने के लिए भड़काता है कौन सा पराति अब इसी से पकड़ जाए, यह हैला नहीं है क्या इरादा है उसका? छोब, एनज्ज करने के इरादे से क्या कर रहा है? तो वो जपटने के लिए करता है, तो ये क्या हो जाएगा, criminal force ही हो जाओ, criminal force कहां define किया गया है, 129 में, घोर उपहती अब ही आपने देखा, कहां है, घोर उपहती के लिए, section 116 में, उपहती कहां था, section 115 में, हमला कारित किया जा सकता है, कैसे, assault कैसे किया जा सकता है, assault किया जा सकता, Yung big ship दोरह, तैयारी दोरह, दोनों के दोरह, नटोईस के दोरह, गया है, और यही अगर IPC का section देखेंगे हम लोग, तो section हमला जो था, वो section 151 में define किया गए, अब है क्या यह हमला, हमला कहता है कि जब कोई ब्यक्ति, कोई अंग बिक्षेप या कोई तैयारी इस आसे से करता है, कि पास वाले ब्यक्ति के मन में ये युक्तियुक्त आसंका पैदा हो जाए, कि उस पर वो अपराधिक बल का प्र को एक हिंसक कुट्य के मुखबंधनी इस आसे से या संभाब जानते हुए खोलना प्रारंब करता है, कि उसके द्वारा यह कोई अविश्वास हो जाए कि यह कुट्य से आकर्मण कराने ही वाला है, अपराधिक बल का प्रयोग होने ही वाला है, अगर ऐसी चीज हो गई, त कौन सा अपराध किया, एसाल्ट का, और एसाल्ट को कहां डिफाइन किया गया था, अभी आपने देखा सेक्शन 130 के अंतर गई, 129 के अंतर गई, 129 के अंतर गई, 128 के अंतर गई, 4 पताने क्यों इतना हैं कर रहा है आजकर, भारती न्याय सनहेता, 2023 के निमलिखित कौन सिधारा के अधिन संपत्ति की चोरी कारित करने के प्रयत में हमला या अपराधिक बल का प्रयोग गण्दनी, क्या करने हैं, संपत्ति की चोरीत कारित करने के क्रम में हमला या अपराधिक बल का प्रयोग है, और गण्दनी कौन सिधारा के अंतरगत है इसको देख लिजिए Section 130 Section 134 Section 134 चल भारतिय न्याय सनिता में ब्यपहरण कितने प्रकार का होता है Kidnapping की बात कर रहे हैं Kidnapping की बात कर रहे हैं Kidnapping कितने प्रकार का होता है तो यह आप पहले से भी जानते हैं दो प्रकार का होता है, कौन-कौन सा है, ये भारत में से व्यपारण, किडिनेपिंग फ्राम इंडिया, भारत में से, और विधेपुड सनरक्षक्ता में से, विधेपुड सनरक्षक्ता में से व्यपारण, मतलब किडिनेपिंग फ्राम इंडिया और किडिनेपिंग फ्राम ल पुर्ड रूप से महत्वहीन होती है। व्यपहरण में उसकी समती जो होती है पुर्ड रूप से महत्वहीन होती है। और बहुत दोनों 16 वर्स के हैं। और साधी करने के बहाने बहुत दूसरे सर ले जाता है। जहां पुलिस उन्हें पकड़ लेती है। यहां और क्या ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन उसका एंसर दीजी। केटनेपिंग का दोसी होगा। अब आप कहेंगे कि 12 साल के थे तो कैसे केटनेपिंग का दोसी होगा। क्योंकि अपराध करने में अक्षम साथ वर्स से नीचे का बेक्ति होता है। अपराध करने के लिए साथ साल से उपर का बेक्ति तो अपराध करने में सक्षम ही माना जाता है। तो यहां जो उसको सहर ले जाता है, ले जाना या बहका ले जाना है न परिभासा में, ले जाना या बहका ले जाना, इस चीज को एक्स्प्लेंड किया गया था बर्दराजन वर्सस इस्टेट अफ मर्दराज की केस, तो अब बहका ले जाना मतलब ले गया न, तो भले ही उस उसकी उम्र कम थी लेकिन अपराद तो करी दिया उसी अपराद करने के लिए नहीं एज एक कीस साल होने जो रही है देखिए आ गया किस एस वर्दराजन वर्सस स्टेट का केस संबंधित है किस से संबंधित है वाई एस वर्दराजन वर्सस स्टेट की केस किस से रिलेटेड है यह रिलेटेड है आपसर नमर सी यानि 363 और इस BNSS की अगर बात करें तो 137 क्लास 2 के अंतर गया अब इसमें क्या एक्स्प्लें किया गया था इसमें यह कहा गया था कि अगर कोई लड़की मतलब इसमें ले जाने और बहका ले जाने को एक्स्प्लें किया गया था ले जाना और बहका ले जाना क्या है मतलब ले जाना या बहका ले जाना तब ही होगा जब उसे वहां से जाने के लिए किसी भी तरीके से इसने इंड्यूस किया हो उत प्रेरडा दी हो लालच दिया हो भरोसा दिया हो तब अगर कोई स्वेक्षा से कोई लड़की या लड़का किसी के साथ जा रहा है तो वो जो होगा यह kidnapping का case नहीं बनेगा निम्न में से कौन निरंतर जारी रहने वाला अपराद है प्रीमी अक्सार आप लोग पढ़ते हैं कि continuing offense कौन सा है असान सवाल है किडिनेपिंग के जग अबडक्शन के लिए आपन के लिए अबडक्शन के लिए जो जिस ब्यक्ति का अबडक्शन किया रह वह कितनी समयं एज का हो सकता है किसी भी एज का हो सकता है किसी भी एज का, इसके लिए एज मैटर नहीं करती लेकिन अगर हम लोग केड़नेपिंग की बात करेंगे केड़नेपिंग की बात करेंगे तो केड़नेपिंग में अब थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया गया है, अब बालक का हो गया है, जो कोई किसी बालक का या किसी unsound mind person का kid mapping करेगा अब समझे, पहले 16 और 18 वाली बात थी, अब उसको भूल जाएए, बालक बालक मतलब लड़का हो, चाहिए लड़की हो 18 साल से कम है, तो बालक का मतलब 18 साल से कम का कोई बच्चा है आया कोई किसी भी येज का कोई unsound mind person है, उसके guardian के guardianship से, उसके guardian की consent के बिना कोई ले जाता है या भखा ले जाता है तो वो kid mapping का दोस्य होता है, kid mapping from lawful guardianship, तो यहाँ अपहरन के लिए कोई येज नहीं है, अपहरन के लिए क्या है, अपहरन के लिए उसकी परिभासा क्या है कि जो कोई किसी भ्यक्ति को जो कोई किसी भ्यक्ति को मतलब एज की बात ही नहीं, किसी भ्यक्ति को बल पुर्वक या प्रवंजना पुर्व उपायों दोरा एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए उत्प्रिवित करता है या ले जाता है तो वो अपहरण का पराद करता है मतलब एज कोई मैटर नहीं करती किसी भी एज का हो सकता है बस उसे ले जाने का जो तरीका है वो बल पुर्वक हो आचाहे चल पुर्वक हो 139 भारती नयाय सनिता के अंतरक्रत भीख मांगने के लिए प्रयोजन से किसी बालक का वेपहरण दंदनी है भीख मांगने के लिए कौन सिधारा में है भीख मांगने के लिए बारक का 139 हो जाएगा 139 पहले जो था न सेक्षन 363 में था 363A में था न तो यह 139 जो है उसे में भीख मांगने के लिए किड्नेपिंग होगरा करना है चलिए आगे बढ़िए आगे बढ़ते हैं तो लिखा है कि खौक उसके ग्रिसिक को इसलिए बलपूरोग भाका कर ले जाता है कि वह खौक की हत्या कर सके किसलिए ले जा रहा है बलपूरोग भाका की ले जा रहा है ताकि उसकी हत्या कर सके तो यह कौन सिधारा के अंतरग हत्या या फिरोती के लिए, हत्या या फिरोती के लिए kidnapping या abduction, यही धारा है, 140 का class number 1 के अंतर गति इसको punish किया जा सकता है, नेक्स्ट है, अगला question पढ़िए आप, अगला question आप पढ़िए, क्या पूछ रहा है, किसी लड़की को भारत के बाहर के किसी देश से आयात करने के अपराद, यह अपनी है, अपराद, दस वर्स के कारवास से दंडनी है, यदि, लड़की की आयू निम्न से कम, कितने से कम हूँ, लड़की की आयू 21 वर्स से कम हूँ, लड़की की आयू 21 वर्स से कम हूँ, यह कहां लिखा है, section 141 जो है न, वो ही बताता है, वन फूर वन क्या कहता है, कि अगर लड़का है, या लड़की है, इनका आयात किया जाता है, आयाक मतलब विदेश से मंगाया जा रहा है विदेविरुद प्रयोजनों के लिए तो अगर लड़के की उम्र 18 वर्स से कम है या और लड़की की उम्र 21 वर्स से कम है ये दोनों की येजमें अंतर है परीमे ध्यान रखेए तो वो उस धारा के अंतरगत धारा 141 के अंतरगत पनिश किया जाएगा. भारत सरकार के बिरुद युद्ध करना, युद्ध करनी का परियत्म करना या युद्ध करनी का दुस्परेरण करना. भारती न्याय की सन्हिता के अधीन किस धारा के अंतरगत दंडनी है? किस धारा के अंतरगत दंडनी भारत सरकार के विरुध युद्ध करना युद्ध करने का प्रियत्न करना या युद्ध करने का दुस्प्रिरण करना यह राज्य के विरुध अपराद जो है वो चैप्टर नम्मर इसके सेवन में और यह 147 से 159 तक होना चाहिए राज्य के विरुध अपराद होगे समझने 147 जो है युद्ध करना, युद्ध करने का प्रेपन करना और युद्ध करने का दुस्प्रेरण करना यह तीनों को पनिस करती है 147 यह मृत्यू यह आजीवन करवास से दंडित किया जा सकता है अब IPC में धाराएं क्या थी, यह सेक्शन 121 में था जो युद्ध करना, युद्ध करने का प्रेपन करना दुस्प्रेरण करना और 148 में था सड़े अंत्र, मतलब 121 ए में जो था सड़े अंत्र को पनिस किया गया था, तो यह सारी धाराएं आपको याद रखने है फिर से एक बार देख लिजिए, चेप्टर जो है, पहले जो चेप्टर हुआ करता था, वो सेक्शन 121 से लेके, 130 था चेप्टर जो था, वो चेप्टर नमर 6 था, लेकिन अब जो है चेप्टर नमर 7 है, 147 से 158 तक है भारती न्याय सनिता, 2023 की निमनलिखित कौन सी धारा के अधिन भारत सरकार के पूर्द विद्ध करने का सडेयंत्र दंडनी, देखिए अभी हमने बात कहीं है, सडेयंत्र कहां दंडनी होगा, आ जाएगा ये 148 के अंतर गत, भारती न्याय सनिता में भारत के संप्रभुता, एकता और खंडता को खत्रे में डालने वाले कारे के लिए भेध दंड है, क्या, पता ही? आजीवन कारवास से भी दंडित किया जा सकता है, और साथ वर्स तक का कारवास और जुर्माना भी लगाया जा सकता है, इतना दंड दिया जा सकता है, जिसमें जैसे कोई ऐसी बात करता है, जो अलगावादी है, यानि एक खंडताव को प्रभावित करता है, लोगों को अलग करता है, बठवारा कराने का करता है, तो ऐसी सब बातें जो होती है, वो इसके अंतरवे पनिशेबल है, नेक्स्ट, क्या कर रहा है, भारती नयाय सनिता के अधेन, निमलिखित में से क्या दंडनी नहीं है, अब इसमें से ऑप्सन में बताना है, क्या दंडनी नहीं है, युद्ध करने की तयारी, हत्या कारित करने की तयारी, दकैती कारित करने की तयारी, मित्र देसमें लूट प करने की तयारी 122 दकैति करने की तयारी 399 और लूट पार्ट करने की जो तयारी थी वो 126 यह इसका नहीं है वो दूसरे मतलब IPC की धारा आम ने बताई है अब इसकी धार अगर बताएं 3104 3104 और क्या बचा राज के विरुद यूद करने 149 और सांती देश में लूट पार्ट करने की तयारी 154 होना चाहिए भारती नयाय सेनिता का अध्याय आठ संबंधित है चेप्टर नमर एट किसे रिलेटेड अब जब अभी साथ पढ़े तो जस्ट उसके बाद कौन सा है सैनिकों वाला कहां जाएगा सेना नौ सेना वायू सेना से संबंधित अपरादों के संबंद में चेप्टर नमर एट जाएगा चेप्टर नमर एट जो होगा वो सेना से है 159 से 168 तक चलेगा यह सेना से संबंदे पहले चेप्टर नमर शेवन था और चेप्टर नमर शेवन होने के साथ साथ यह 130 से लिके 140 था अभित्याजक को संस्रे देना उसी चेप्टर नमर एट का ही प्रसन है वक्षर पूछा गया है कौन सिधारा में है अभित्याजक को संस्रे देना बताएं अब ये त्याजक को संस्रय देना मतलब भगवड़ा है छोड़के भाग गया है अब उसको कोई आस्रय दे रहा है उसकी मदद कर रहा है उसको छिपा रहा है तो वो 164 में पनिस किया जाएगा अब भ्यर्थी और निर्वाचन अधिकार क्या सही होगा अब भ्यर्थी और निर्वाचन अधिकार पहले 171 A, B, C, D, S, तरीके सुवा करता थी तो ये 169 हो गया है 169 में अब भ्यर्थी और निर्वाचन अधिकार है अब निर्वाचन अधिकार क्या है निर्वाचन अधिकार क्या है दिक आर निर्वाचन अधिकार का मतलब है कि जुनाव में खड़े होने, खड़े न होने, नाम वापस लेने, मत देने, मत न देना, यह सब निर्वाचन अधिकार के अंतर करता है भारती नय सनिता का अधियाद 10 किससे संबन्धित है चेप्टर नम्मर टेन किससे रिलेटेड है एक सो अठतर से एक सो अठासी है और यह जो होगा सिक्कों करंसी नोटों बैंक नोटों और सरकारी स्टाम्पों से सम्बल ने यह भी इसकी भी प्रिपरेशन पनिशेबल होती है सिक्का और सरकारी स्टाम्प जैने सरकारी स्टाम्प को बनाने के लिए जो प्रिपरेशन की जाती है रंग खरीद के लाना उसके लिए पेपर खरीद के लाना वह प्रिपरेशन भी पनिशेबल होती है तीन प्रिपरेशन हमने वहां पर देखी थी और एक प्रिपरेशन यहां है। विदेविरुद्ध जमाव भारती न्याय सनहिता में परिभासित किया गया। हानलाफुल सिम्भली सेक्शन 141 जो था आईपीसी का उसमें परिभासित किया गया था। अब कौन सी परिभासा हो गई है। विदेविरुद्ध जमाव के लिए। ऑप्शन नम्मर सी हो जाएगा 189 अब विदेविरुद्ध जमाव क्या है। कि अरद गया कि लोग से को आतंकीत को करना और किसी व्यक्त को अमुर्ध अधिकारों कुपर यृविद्धार करणा दालना है। या किसी व्यक्ति को आप जो नहीं करने के लिए अतंकित करना है या किसी से वह करनी के लिए वेवस करना जो करने काधिकार है तो ऐसा कुछ करता है तो अगर अप्जेक्थ या परिभांस 1500 बॉद है उसका says नहीं है इन्हें से कौन सा बिधि विरुध जमाव का आवस्यक्तत तो नहीं है ये है ही ये है ही और ये नहीं है समान्य आसे की बात नहीं क्योंकि समान्य आसे की बात section 3 के class number 5 में की गई है जब दो या दो से अधिक बेखती अपने समान्य आसे को अगरसर करने में कोई अपराध करते हैं तो यह ऐसा ट्रीट किया जाता है जैसे उस के सभी सदस जो होंगे उसने अकेले ही कारे किया हो यहां पर बात आती है जब हम section 189 की बात करते हैं अनलाफूल असेंबली में समान्य उद्देश से सब्द का प्रयोग किया गया है समान्य उद्देश से सब्द का प्रयोग आगे निम्नि में से कौन सा मामला विद्धि विरुद जमाव से संबंधित है अनलाफूल असेंबली से संबंधित कौन सा मामला है तो आपसा निम्मर यह हो जाएगा मोहन सिंह एम अधर्स वर्सस इस्टेट अफ पंजाब नेक्स आपके समने यह प्रस्न है कि मिल्कित में से किस में भारती नया सन्जिता की धारा 3 5 और 890 के मध्य सही अंतर बताए गया 35 और 190 है क्या, 35 और 190 का मतलब, पहले 190 का मतलब 149 हुआ करता था, 35 का मतलब 34 हुआ करता था, आप समझ्या गया, 34 और 149 में कौन अंतर किया था, ये किया गया है, अच्छा कौन सा अंतर है, केस नहीं पूछ रहा है, कौन सा अंतर सही है, ठीक है? option number A सही हो जाएगा 190 जो है वो एक बिसेस्ट अपराद का अगठन करती है जबकि 35 की वो लदाइद तो बताती है वो अपराद का स्रिजन नहीं करती है यह देखिया आगया प्रसंद्यों मैं पूछ रहा था उच्छतम न्याले ने भारती नियाय सनहिता और भारती दंड सनहिता की 341,4 में यही 190 और कौन से केस में डिफरेंस किया था कौन से केस में अंतर बताया था बताई यह आपका हो जा रहा है नानक चंड वर्सस स्टेट आफ पंजार के केस नानक चंड वर्सस स्टेट की केस हमांद के वह रहता है तो विरेंद्र सिंग विरेंद्र सिंग की वर्सस स्टेट की केस हो अभी 2011 की केस है इसमें भी डिफरेंस बताय गया था 3414 मतलब यह जो 35 और 190 है उसमें तो माली यह नानक चंग नहों हो तब नानक चंग है तो वही लगाना है अब यह फान्च य अधिक सदस्यों के विद्यव रुद्ध जमाउ में किसी एक सदस्य दWARA समान्य उद्धिस को अग्रसर करने में हिंसा क अक्रयोग गठित हो ता went क्या अपराद हुआ? विधि विरुद जमाव दारा उनके किसी सदस्य दारा. जमाव के समाने उद्देश को अगरसर करने में बले आहिंसा का प्रयोग किया जाता है, क्या है? यह क्या हो गया? यह रॉयट हो गया. रायट के दोसी होते हैं. तो जमाव के सभी सदस्य से बलवा के अपराद के दोसी होते हैं. और इसकी definition कहा है? तो section 191 में. देखते जाएए, 189 में विधि विरुद जमाव के परिभासा किए. 190 में विदिविरुत जमाओ के सदस्में दोरा कोई अपराद किया जाता है या कोई ऐसा कार किया जाता है जिसके होने की संभावना थी उसके लिए 190 हो गया 190 हो गया पहले IPC की धारा 146 में यह बात हुआ करती थी 146 में रायट को रिफाइं किया गया चलिए आगे बढ़िए बलवा करने के लिए भारती न्याय सनिता की अधीन दंड है बलवा मतलब वही रायाट अभी जो हम बात कर रहे थे 191 की तो उसमें कितना दंड दिया जाता है दो वर्स का कारवास या जुर्माना या दोनों हो सकता है और ये बात आपको जो है दो सो पचपन पहले जो दंडग था नब तो दारा परिभांस और सभे कही धारा में कर देगा है पहले जो दंड होता था धारा 1 46 में उसके लिए परिभांस थी और 147 में punishment था, लेकिन अब तो उसी के class में दे दिया जाता है, चलिए, कौन सा अपराद है, जो लोक प्रसांती के विरुद्ध है, लोक प्रसांती के विरुद्ध है, लोक प्रसांती के विरुद्ध हपराद हिसमें से कौन सा है, दंगा, ये जो section है, दंगा को जो define किया गया हो, 194 में define किया गया होगा, और इसके लिए जो सजा होगी, वो उसी के class दूसरे में होगी, जो एक साल तक की हो सकती है, और एक हजार रुपया जुर्माना हो सकता है, एक हजार रुपया जुर्माना या एक साल की सजा हो सकती है, तो बहुत छोटी सी सजा है, अब दंगा है क्या पर यहाँ सा काता है, कहता है जब दो या दो से अधिक ब्यक्टि किसी सारवजनिक स्थान पर लड़कर लोक सान्ती में बेगन डालते हैं तो वो दंगा करते हैं मतलब इसके लिए क्या इसन्सियल हो गए ब्यक्तियों की संग्य कम से कम दो सारवजनिक स्थान पर होना चाहिए पॉब्लिक प्लेस पर ही दंगा होता है, प्राइविट प्लेस पर है, सारवजी स्थान पर लड़कर, उस पर लड़ाई होनी चाहिए, और जिस 34 चीज क्या है, उसे पॉब्लिक पीस डिस्टर्ब होनी चाहिए, तो वो अपराद जो होगा, ओफरे होगा दंगा, भारती न्य सनेता की निवलिकित में से कौन सी धारा, प्रतिनिधिक दाइत्यों के बारे में बात करती है, इसमें से कौन सी ऐसी धारा है, जो विकेरियस लाइविल्टी के बारे में कौन सी धारा बात करती है, बिदे बिरुद जमाव के किसी सदस को उसके क्या करते हैं किसी मकान का अधिभोगी है मतलब हमारा मकान है और उसमें बिदे बिरुद जमाव किया जाता है या बलवा किया जाता है तो इस मकान का जो मालिक होगा जो जमीन का जो स्वामी है वो vicariously liable होता है सामानिता R versus Higgins के case में कहा गया था कि सामानिता criminal मामलों में तो लागू नहीं होता है कुछ exception इंगलेंड में बता गया थे कि criminal मामलों में भी vicarious liability का रूल लागू हो जाएगा exceptional situation भारत में तो बहुत रहे है बस यही एक आक्टो सिक्षन हो जो बताते हैं नहीं तो vicarious liability criminal मामलों में लागू नहीं निमलिव में से कौन सा कथन सही नहीं है कौन सा कथन सही नहीं है पढ़िए बलवा सारवजनिक स्थान पर होना चाहिए दंगा किसी भी स्थान पर होना गलत बात है क्योंकि बलवा तो कहीं भी हो सकता है सारवजनिक स्थान हो अचाहिए private स्थान जबकि दंगा के लिए सारवजनिक स्थान होना ज़रू है क्योंकि अभी हमने कहा था कि जो सारवजनी के स्थान पर लड़ कर दो या दोसिय अधिक व्यक्ति सार पॉब्लिक पीस को डिस्टर्ब करते हैं तो बलवा के अपराते हैं चली नेक्स्ट कुश्चन आपका ये है कि भारती न्याज संटा के दिन रास्ट्री ये खंडता पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले लांचंज होते हैं वह अपराद भूसित करते हैं कि आगया है उसको कौन सी धारा केंपर के तुम हड़ी आता हूं सामने से यह रास्टी या खंडता पर प्रभाव डालने वाले जो चीज होगी जो बाते होंगी जो अपराद भूसित करता है section 197 में है अच्छा यही चीज 153a में हुआ करती थी पहले और 153b में हुआ करती यह 196 में जो होगा यह भी परिक्षाम पूचा जाता कि धर्म मूलवंस जाती यहीन आधारों पर क्या होता है कि दो वर्गों में सतुर्था पैदा करता यह अपराद जो है यहां पर बनता है 196 के अंतरग तो यह दोनों रास्टी अखंडता पर प्रभाव डालने वाले और दूसरा 196 वाला क्या हमें का तो जो धर्म जाती लिंग छेत्र समुदाय के अधार पर जो है दो वर्गों में सतुर्था पैदा करने का अपराद होता वो इस धारा के अंतरगत होता है लोक सिवक जो किसी ब्यक्ति को छती कारिद करने के आसे से विधी की अवग्यां करता है कौन सिधारा के अंतरगत है लोक सिवक जो छती कारिद करने के आसे से विधी की अवग्यां करता है है 198 में और IPC का सेक्षन 166 हुआ करता था 166 हुआ करता था नेक्स्ट है यदि कोई लोक सिवक भारतिये नागरिक सुरक्षा सनिता 2023 की 173 एक के अधिन दी गई बलात्संग की इतला को लेखबद करने में असफल होता है तो वह दंडनी होगा समझ रहे ना रेप के मामलों में फायार दर्ज करने के लिए बाउंड करेंगे और वहां पर अगर वह नहीं दर्ज करते तो वह कौन सी धारा के अंतरगत उतरदाई हो जाएंगे, देखिए, कौन सी धारा के अंतरगत अपराधी हैं? दोसों के बाद तो बहुत ज्यादा इंपार्टेंट है नहीं तो अभी हम लोग थोड़ी देर और चलेगा लेकिन हमको लगता है कि अब क्रीम चीज़ें हम लोगों ने पढ़ ली है अभी है कुछ कारी चोरी है लूट है डकैती है सब चीज़ें बच्ची है क्रीमिनल भी च लेकिर एकदम से पढ़ जाईए पूरा का पूरा एक बार नहीं एक से अधिक बार जब अब तक कि आपको इस सारी धाराएं याद नहों जा पूरी तरीके से तब तक आप इसको पढ़ते रहे और जो कि रायपूर के जिला ने आधीस दोरा जारी किये गया समन के अनुपा है इसका क्या लिखा है यह जिला ने आधीस दोरा समन भेजा गया नहीं आया तो इसको जो हेडिंग पढ़ते हैं हम लोग पढ़ते हैं लोक सेवक का आदेश न मानकर गयरहाजिर रहना लोक सेवक का आदेश न मानकर गयरहाजिर रहना तो यह चुकि जिला ने आधीस है त वारा जब समझ जारी किया जाता हूँ नहीं आता कोई व्यक्ति तो उसके लिए छे महीने की जेल हो सकती है और दस हजार रुपया जुर्माना हो सकता है या फिर दोनुं हो सकता है यह 208 हम बता गया और यह जब IPC पढ़ते थे तो यह बात हम लोगों को 174 में मिल जाती थी भू धारा के जानते हुए कि उसके भू संपदा सिमाओं के अंदर एक हत्या की गई है उस जिले के मजस्टेट को ज्यानबूज कर मिथ्या इतला देता है कि मिथ्यू सांप काटने से कौन निम्न में से किस धारा के अंतरगत अपराद किया है बताए अच्छा प्रस्न है य लेकिए यह जो होगा वह होगा 212 के अंतरगत हो मित्या इत्तिला देना मित्या क्या देना इत्तिला देना है यह पूछा जाता है कि मिथ्या इतला देना कौन सी धारा में है, तो 212 अब बताएंगे, पहले जो यही बात थी, वो 177 में हुआ करती थी, अच्छा एक चीज़ और, अब यही अगर यह पूछ दे कि कि किसी ब्यक्ति को छति कारिद करने के इरादे से, या छोब कारिद करने के मिथ्या इतला जो दी जाती है, वो 212 में नहीं है, यह 270 में है, बात बदल जाएगी अब, केवल छति करने का इरादे से, क्या करते हैं, मिथ्या इतला देना है, यह, छति करने के आसे से देना है, 270, जैसे हमने जूट है information देदी कि इनके घर में, जो है, यह चीज चोरी की रखी हुई है, पूलिस आए तलासी करें, और पाए कि उनको मन में छोग हो, तो इसलिए यह 270 का माम ला जाएगा, पहले 177 में होता था, और यह वाली जो बात थी, यह 182 में होती थी, IPC की, अच्छा, एक प्रसन और दिमाग में है, कि मिथ्या इतला देना जो है, वो, क्या हो जाएगा, ध्यान रखेगा, इस अब confusion प्रसन है, मिथ्या इतला देना, 212, मिथ्या साक्ष देना, 227 में, मिथ्या साक्ष गढ़ना जो हो जाएगा, वो से लिया जो हो जाएगा, तो यह कुछ सेक्षन है, इनको याद रखना है, उस मामले को चिनेद किजिए, जहां अपराद के वास्तवी रूप में किये जाने को दंडित नहीं किया जासकता, मतलब अपराद हो जाएगा वो, तो दंडित नहीं किया जासकता, आत्म हत्या, यह तो सब दरस्टूड है, सब जानते हैं, कि आत्म हत्या अगर कर लिया जा यारी हत्याकर Πाहत्म याई हो पिर से इंद आगे प्रसु देखते हैं घ्यान कोर्वर्सस इस्टेट-अफ पंजाब का इससे रिले एध्यान कोर्फर से स्टेट-फज उपत्याप जी न की अधिकार में के प्रहत्म से रिलेटेड मिथ्या साक्ष और लोक न्याय के विरुद्ध अपराधों का उलेक भारती न्याय सहिंता के किस अध्याय के अंतरगत किया गया है मिथ्या साक्ष और लोक न्याय के विरुद्ध अपराधों के विश्रे में कौन से चेप्टर में बात की गई है बताई दोसो सत्ताइस से दोसो उनहत्तर तक की बात की गई है और चेप्टर जो होगा वो 14 होगा मिथ्या साक्ष वह ही मिथ्या साक्ष देना मिथ्या साक्ष गढ़ना वाली सारी कहाने इसे में आएगे 227 से 279 तक चेप्टर जो होगा वो 14 होगा मिथ्या साक्ष गढ़ना भारती न्याय सनिता की कौन सिधारा में परिभासित है कौन सिधारा में परिभासित है 228 में अभी 227 में हमने कहा था मिथ्या साक्ष देना मिथ्या साक्ष गढ़ना 228 में हो जाए अब गढ़ना क्या गढ़ने का मतलब यह है कि मिथ्या साक्ष फैब्रिकेटिंग फाल्स अवेड़नस फैब्रिकेट करना मतलब बनाना एक तरीके से ऐसी परिस्थिति को क्रियेट करना या किसी दस्तावेज में मिथ्या प्रविस्ट्री करना या किसी दस्तावेज को बनाना जिसको मिथ्या हम जानते है इसलिए बना ताकि नयाला या किसी प्राधिकारी के समख्ष जब उसे पेस किया जा है तो उसके आधार पर नयाला या प्राधिकारी जो है गलत राय बना कि तो क्या करता है मिथ्चैञ साक्ष गढ़ता है और आप समझळिए कि मिथ्चाइस देना 227 मिथ्चाइस Campaign Central 278 और देना और गड़ना दोनों के लिए दंड जो होगा वो 229. मतब देना और गड़ना दोनों कहीं है तो टेंशन न लिजे, अब बता दीजे, आसान है. 232 भारती न्याज़शनिता संबंधित है, किस से शंबंधित है? मिठ्या साक्ष देने के लिए धंकी, यादी कोई ब्व्व्वक्ति मिठ्या साक्ष देने के धंकी देता है, तो वो धारा 232 के इंतरगल धंडित किया जाेगा. ऐसी घोसरा जिसका मिथ्या होना जानते हुए सक्षी के रूप में काम लाता है आपको पता है कि ये बात गलत है फिर भी उसको सही के रूप में यूज करते हैं आपने नहीं बनाई आपने नहीं बनाई लेकिन जो है ऐसी घोसरा का मिथ्या होना जानते हुँ सच्ची की रूपे काम लाना बंधित है यह हो जाएगा दो सो सैंटीस में दो सो सैंटीस में दो सो में था आई पी सी भी इसलिए थोड़ा सा कल्कुलेट करने में प्रावलम हो रही थी आई पी सी के सब्सक्राव जानते घड़कर करने के लिए याज से लाफ कुछ च्छिपाने का कारी करता है उसयुक चजास की है कितनी सजादी जा सकती है? के बीद हावास के करवासति है फ़ल्विंदर कऊर वर्सस इस्टेट आफ पंजाब की केस है कश्मीरा सिंग्व इस्टेट आफ MP की केस है यह सब साख्ष के बिलोबण से है पहले यह जो धारा हुआ करती थी वो 201 के दंतर्गत साक्ष के बिलोपन की बात की लिए चलिए आगे देख लिए इत्तला देने के लिए आबद्ध वेक्ति द्वारा अपराद की इत्तला देने का सासे लोग किया जाना यह किस धारा के अंतर्गत है इत्तला देने के लिए आबद्ध वेक्ति द्वारा इत्तल लिजिए तो कि इसका बता सकते हैं नहीं बता सकते हैं कि इसमें मैक्सिमम सजा जो हो सकती हो साथ वर सब्सक्राइब कहानी तो पढ़ी लिए कि पुलिस इनिविस्टिगेटिंग आफिसर है लगता है उसको इविडेंस से किसने हत्या कि काता कोई बात नहीं आप हमको इतना रुपया दे दो मैं आपको छोड़ देता हूं तो से प्रतिषादी करने के इरादे से कोई रिश्वत्वगर लिया जाएगा तो यह धारा साथ वर्स तक के करवा से दंडित किया जाएगा उबर्ती चलिए अगला देख लेजिए अगला है कि भारती न्याय सनिता कि किस धारा के अंदर के लुटेरों या डाकों को संसरे देने के लिए सास्ती का प्रावधान किया गया लुटेरों और डाकियों का संसरे पहले कहां था यह सेक्शन 216 का ए था लुटेरों और डाकों को संसरे देना अब कहां है अब कहां ह दो सो चोमन में और साथ साल तक का हो सकता है अपने इसमें लुठेरे और डाकियों को संस्रा अब संस्रा क्या होता संस्रा का मतलब उसको दंड से बचाने के लिए उसको अपने हां आस्रा देना उनको भोजन देना अपना वाहन देना किसी भी तरीके से उसको मदद करना नेक्स्ट है जमानत या बंदपत्र पर छोड़े गए ब्यक्ति द्वारा पर्याप्त कारणों के बिना नियाले में अनुपस्थित रहना दंडनी है कौन सी धारा में? 269 में मतलब आपने अपियरेंस के लिए बांड भरा था जमानत दी थी और आप पर्याप्त कारणों के बिना अपसेंट हो गए तो ये 279 में है और इसके लिए एक वर्स तक की सजा हो सकती है एक वर्स की जेल हो सकती है अच्छा ये बात जो हम लोग आई पीसी पढ़ते थे 229A में था 229A में था उपेक्षा पुड कार जिसे से जीवन के लिए संकट पुड रोग फैलना संभव वो BNS के कौन से धारा में है देखे पहले तो ये किस चेप्टर से है ये ध्यान दीजिए ये जो चेप्टर है न वो पॉब्लिक नियूसेंस वाला आपने पढ़ा है न पॉब्लिक नियूसेंस लोक स्वास्त, असलीलता, इन सब चीजों से संबंधित, जो चेप्टर है, उस चेप्टर से संबंधित है मामणा, और उस चेप्टर को हम कहते हैं, चेप्टर नमर 15, चेप्टर नमर 15 से गलेटेड है, अब उसी सिक्रिबारे में ये प्रस्ण है, चेप्टर नमर 15 है ये, 270 से लेके 297 तक चलेगा 270 से लेके 297 तक चलेगा आचाहिए एक मिनट उसको थोड़ा समय ठीक कर देता हूँ अब भी ठीक कर देता हूँ तो फिर समय मर कर आता हूँ तो यह है यही क्वेश्चिन में हम लोग मटक गया थे तो यह क्वेश्चिन जो है 276 यह बात काता है कि उपेच्छा पुड़कायर जिसे जिवन के लिए संकट पूर रोग फैलना संभाद दे और यह चीज आप लोगों को कहां आ रही है आप्चन नंबर भी हो जाएगा सेक्षण 271 के अंतर लग अब यह जो चेप्टर है वह चेप्टर नंबर 15 होगा चेप्टर नंबर 15 होगा और चेप्टर नंबर 15 से संबंदित प्रोविज़न कहां से कहां तक है 270 से लेके 297 तक 270 से लेके 297 है किसी से संबंधित है यह आप जानेगे कि ना public nuisance से related obscenity से related लोक स्वास्थ से संबंधित बाते इन सब तरीके कोई चीजें इसी में आएंगे तो अब यह कहता है 270 में क्या बता गया 270 में बता गया public nuisance की definition public nuisance की definition क्या कहते है public new sense की definition यह कहते है कि जो को लोक को यह जन्साधारन को जो आस पास रहते हैं आज वास पास की संपत्ति का अधिभोग रखते हैं को इस समान च्छती संकट बाधा या छों कारित करता है या कोई ऐसा कारिक करता है या लोब करता है जिससे ऐसी पूरी संभावना है कि अगर कोई अपने सम्मान अधिकारों का प्रयोग करेगा तो उसे सम्मान ने छती संकट भादा पैदा होगी तो यह पॉब्लिक नुसेंस की मतलब नकली दवाईयां बनाना नकली दवाईयां बनाना कौन सी धारा में हैं अप्सान नमर यह हो जाएगा 276 में नेक्स्ट है कौने लोक मार्ग पर वहां उतावले पड़ या उपेच्छा पूर चला कर खो कि संपत्ति को छती कारिती कौने भारतिय न्याज संहिता यह कौन सी धाराओं का अंतरगत अपराद किया है क्या कह रहा है इसका सेक्शन कौन सा हो जाएगा इसका अप्शन नम्मर ए हो जाएगा 281 के अंतर का दंडनी होगा अचा पहले यह बात कहां हुआ करती थी आई पीसी के तर तो 279 कि लोक मार्ग पर उपेच्छा पोड़ो तरीके से उतावले पंसे वहां नहांकना जो है अपराद की स्रेडी में आता है नेक्स्ट है भारती न्याय सनहिता की निमलिखित में से कौन सी धारा हिकलीन नियम से संबंधित है हिकलीन समझते है आर वर्स हिकलीन की केस थी पढ़े होंगे आप लोगों ने वो किस से रिलेटेड है असलीलता से संबंधित है यानि असलीलता को कौन सी चीज असलील माना जाए कौन सी नमाना जाए इसके लिए कुछ मानक बताए गए थे जो कामोद दीपक है या जो कामोद ब्यक्तियों के लिए रुचिकर है या वो उस नेचर की है कि अगर किसी ब्यक्ति के हाथ में पड़ जाए तो वो कैसा हो जाएगी उसके दुराचारी अभरस्ट बनाएग तो यह चीज जो है अब आ गई है आर वर्सेज हिकलीन का जो केस है हिकलीन टेस्ट की बात अगर हम लोग करते हैं तो यह आज आता है 276 के अंतरगत कहा गया 270 294 हो जाएगा 294 हो जाएगा 294 हो जाएगा पहले 292 हो रहा था IPC के तरह 292 अब इसके तरह 294 आगे है भारती न्याय सनिता का चेप्टर नमर 16 भारती न्याय सनिता का चेप्टर नमर 16 जो है किस से रिलेटेड है चेप्टर नमर 16 किस से रिलेटेड है बताई देखिए option है आपके सामे धर्म से संबंधित अपराधों के संबंध में तो चेप्टर नमर 16 है वो धर्म से संबंधित अपराधों के संबंध में है और यह आपका जो सेक्षन है वो लागू हो जाएगा 298 से लेके 302 तक 298 से लेके 302 तक चली आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो अगला प्रस्न है लेकि अभी यही नहीं यहीं नहीं जब हम लोग कोई परिक्षा आती है जैसे यूपी हो बिहार हो या किसी स्टेट की जब परिक्षा आती है तो उस परपज के लिए हम लोग क्रैस कोर्स भी चलाते हैं ऐसा नहीं कि सिर्फ फांडेशन बैच चल रहा उसके लिए क्रैस कोर्स जैसे माली जब तीन महीने का प्रिक्षा रज़ी कि तो यह आपके प्री के लिए है समय इससे आप पढ़िए और अगर आपसे इससे काम नहीं चलेगा लगेगी नहीं हमको और कुछ पढ़ने की ज़ुरत है तब आप हमसे उस तरीके से जुड़ीगा अधर्वाइस बहुत सारी चीजें तो मैं ऐसे ही कर देता हूं ताकि आप लोगों की होगे बताइए यह जाएगा आपका आपसर नुम्मर एक है ना एक वर्स तक की हो सकेगी और जो सेक्शन जो इसमें लगेगा ना वो सेक्शन थ्री हंड्रेड लग जाएगा सेक्शन थ्री हंड्रेड में बात चलिए आगे पढ़ते हैं अगला प्रसना आपके सामनी यह है कि भारती न्याय सनिता का चैप्टर नमर 17 किस प्रकार के अपराधों से संबंधित है संपत्ति से और यह शुरू कहां से हो रहा है 303 से 334 तक जाएगा संपत्ति के बुरुधा प्राधों से चलिए बहले बहुत बड़ा चैप्टर था यह संपत्ति के बुरुधा प्राधों लेकिन अब जानते हैं अब इसे थेफ्ट के लिए बहुत सारे सेक्षन एक स्टार्शन के लिए बहुत सार सब सेक्षन को मिला मिला के एक सेक्षन में कलाज बना के निप्टा दिया गया है तो चोरी को परिभासित किया गया है चोरी को कौन सी धार हम परिभासित किया गया है चोरी को परिभासित किया गया है तीन ले ले लने आसे से बेमानी पूरा का आसे से उसे हटाता है तो वो चोरी करता है तो 303 में चोरी की परिभासा हो गई चलिए आगे बढ़ते हैं निमलिखित में से क्या सही नहीं है चोरी के लिए संपत्ति चल होनी चाहिए चोरी के लिए संपत्ति स्वामी के कब्जे से हटाई जानी चाहिए चोरी ले जाने के आसर से हटाई जानी जाहिए और चोरी संफत्य द्व Trinity से हटाई जानी है क्या इसमें स्ट नेकि यह सब पॉजेशन की अगेंस्ट के मालिक से नहीं मालिक भी अपनी संपती की चोरी कर सकता है तो पॉजेशन के अगेंस्ट है तो यह गलत हो जा रहा है आप से चलिए आगे बढ़ी निमने लिखित में से कौन सा चोरी का अवस्यक्त तो नहीं है जो चोरी के एसेंसियल पांच पढ़ते हैं न मोवेबल प्रापर्टी होना कैसी के कबजे में हो होना उसकी कांसेंट के बिना डिसानेस्ट इंटेंशन हटाया जाना यह पांच चीजे हैं अब यह कह रहा है कि कौन सी चीज चोरी का हो सकता तो नहीं बेमानी पुडास है स्थावर संपत्ति कबजे से लेना बिना संपती क्या पकड़ में आ गया मोवेबल प्रापर्टी ह नीचे जब कि यहां इमोवेबल प्रापर्टी की बात की है नेक्स्ट है कि को को खो बकाया कुछ रकम लेनी थी खो से लेनी थी खो ने नदी के किनारे चेर रहे खो के बैल को पकड़ लिया और अपने घर ले जाकर बांदिया जब खो ने बैल को छोड़ देने को कहा तो क वह ने उत्तर दिया कि जब रकम मिल जाएगे तो छोड़ देंगे कौन सा अपराद किया है उसने कौन सा अपराद किया है चोरी ही है चोरी के लिए ही दोसी होंगे क्योंकि किसी व्यक्ति की संपत्ती को उसके संपत्ती के बिना बेमानिपूर इरादे से ले लेना हटा दे को खो कि पुस्तख उसके घर से उसकी समथी के विना उसको वापस लटा देने के आसर से उठा लेता है कि वो मěत्रवत उसे लटाने का इनाम ड़ेगा मतलब यह क्या करता इसकी चीज उठाक है और सोचता है इनको हम तब वह आपस करेंगे जब हम कोई नाम नहीं है तो इसने क्या किया तब भी चोरी की तब भी चोरी की कि नेक्स्ट को और खोज भारती वायुसेना में कैड़ेट कमांडर से प्राधिकार प्राप्त किये बिना जोधपूर हवाई एड़े से एक वायुआन निकाल लेते हैं और पाकिस्तान की और उडाकर उडान भर देते हैं उनके द्वारा कौन सा अपराद कारीत किया गया है अपनी सोने की चेन यह के पास गिरवी पढ़यम का मतलब क्या होता है गिरवी करना प्लेज कर देना करने के बाद सोनी की चेन के बदले लिये गए रिण को चुकाए कि उसे यह के कबजे में से यह की समत्य की बिना ले लेता है करने का मतलब समझी क्या है यह इलूस्ट्रे कि अपनी चेन किसी को गिरू भी रखता है उतसे पैसे लेता है अब फिर उसके बाद सोचना है कि पैसा वापस न करना पड़े अपनी सोनी की चेन उसके समती के दिना ले लिता है कौन सा अपराज किया है चोरी ही है और यही हम लोग पढ़ते हैं कि कोई बैक भी अपने सामान की भी चोरी कर सकता है अपने सामान की चोरी के लिए भी दोसी हो सकता है समान तो उसी का है लेकिन फिर भी चोरी के लिए दोसी हो एक स्टार्शन को कहां डिफाइन किया गया है एक स्टार्शन एक स्टार्शन को कहां डिफाइन किया गया है और उसका मतलब क्या होता है एकस्टार्शन जब किसी व्यक्ति को समें मुष्कों या किसियानि व्यक्ति को भाय में डालकर कोई संपत्ति या मुल्यवान प्रतिभूति देने के लिए वेवस किया जाता है तो वो एक्स्टार्सन कहलाता है अब ये बात जो है बदल के आ गई है 308-1 के अंतरगर्ण अब कहां डिफाइन हो गया 308-1 के अंतरगर्ण कि तुम्हारा बच्चा हमारे कबजे में काली पहाड़ी के पीछे पैसे नहीं पहुंचाए तो बच्चे को हम मार देंगे क्या है एक्ष्टार्सन को खो को टेलीफोन पर मानहानी का कथन प्रकासित करने की धंकी देता है और यह कहता है कि जब तक उसे 20,000 रुपए नहीं द धंकी देता है धंकी हो गई ना मानहानी करने के धंकी देता है पैसे मांग रहा है सीदे सीदे क्या मांग रहा है पैसा तो जब पैसा मांग रहा है तो यह क्या हो जाएगा एक्स्टार्शन हो जाएगा और एक्स्टार्शन के लिए punishment यहां पर कहां हो जाएगा 308 का class number 2 हो जाएगा और जिसमें 7 वर्स की करवास हो सकती है और plus fine भी हो सकता है एक्स्टार्शन के मामले में लूट का अपराद गठित करने के लिए निम्नांकित में से क्या वस्यक है लूट का अपराद चोरी उद्धापन छल चोरी या उद्धापन क्या होगा बताई इसका हो जाएगा हर प्रकार की section कौन सा हो जाएगा इसमें section 309 एक्स्टार्शन किसमें था 308 में 309 में होगा robbery यानि लूट लूट कहता है 309 में डिफाइन है और उसमें कहता है कि हर प्रकार की लूट में या तो चोरी होगी या एक्स्टार्शन होगा तो चोरी कब लूट हो जाएगी वही चोरी करने में में चोरी करने के लिए चोरी द्वारा संपत्ति को ले जाने में उसका प्रयत्न करने में अपराधी जब स्वेक्ष्छा है उस व्यक्ति की मृत्य उपहती या सदो सवरोध कारित करता है यो सका तो चोरी लूट बन जाती है यह उसका परयत्न करता है इस चार शन करने वाला व्यक्ति उस व्यक्ति की उपस्थिति में और तथकाल उभर जटी पहंचाने के धंगी देそれ बात कहा है 309 के class number one पहले ये लूट जो थी वो 390 में परिफासे थी पहले का मतलब IPC जब भी मैं पहले बोलूँ तो इसका मतलब IPC की बात कर रहा हूँ कव अपने नौकर ये सब कराने का purpose ये है समझ लिजे मिशन APO है ये मिशन APO कि जो बच्चे हमारे APO कर रहे हैं चाहे वो हिंदी मेडियम से हो चाहे इंगलीस मेडियम से हो इनके APO के परपज के लिए जो भी subject है चाहे BNSS है चाहे साक्ष है दिनियम है इनके इतने MCQ मेड डीटेल में करा दूँगा कि ताकि आपको इधर दर परिशान ना होना पड़े और आने वाली वेकेंसी में आपके लिए पहले से आप रेडी रहे हैं तो क्या कर आए को अपने नौकर को हंदुरस्थान पर ले जाने के लिए कोई रकम देता है और वह स्वें भेश बदलकर उसे आरोपित करनी के आसाए से राजमार्ग पर लूट लेता है कौने कौन अजाप रा चोरी लूट बन गई चोरी ही लूट बनी है यहाँ तो अब यहाँ क्या पराद किया इसने इसने लूट किया है अपने ही समान की चोरी हो सकती है मैंने भी थोड़े पहले बता तो अपने समान की चोरी हो सकती है तो चोरी ही लूट बन गई तो अपने समान की लूट भी हो सकता है अपना ही समान है नौकर को दे रहा अब फिर नौकर से लूट ले रहा इसने इंटेंशन भी गलत हो जा रहा है पहला अप्सन्न गलत हो जा रहा है प्रतेक लूट में कम से कम दो यंगति यह य French आ coordination कम सके हैं कि इस में से कुण सापराद ऐसा है जिसके लिए वी संठाध पांच कि जरुवत नहीं पड़ती है कुल आनलाफूल ऐसेंमभली होती है ंतातर अड़केत ही होती है पंच व्यक्तियों के जवरत कहां नहीं पढ़ती है कि लुट में pack्וד अप्तरों अकेले बेख़्िती है कि जो कोई लूट करेगा वह कथिन कारवास से दंडित किया जाएगा, जिसके उधी कितनी हो सकती है, जो कोई लूट करेगा, वो कठिन कारवास से दंडित किया जाएगा, नलंरे का सकती है, इस वान कि ग्रेयों हो सकती है, और यह बात कहां लिखा है, बता हे है, यह सेक्षण 309 का class number 4 होगा class number 1 में loot को define किया गया फिर यहां पर punishment चलिए अगला देख लिजे भारती नियाय सनहिता कौन सी धारत दकैती को परिभासित करती है दकैती को परिभासित करती है देखिए कितना असान हो गया है पहले की तुलना में कितना असान हो गया है 308 में आपने देखा extortion 309 में आप देख रहे हैं robbery और 310 में हो जाएगा डकैती कितना जल दिये दिखो गया तो 310 में हो जाएगा डकैती को परिभासित किया गया अब डकैती क्या है जब 5 या 5 से अधिक व्यक्ति सन्युक्त होकर में मदद करते हैं और कुल मिला के ऐसे व्यक्तियों की संख्यां 5 है तो वो सारे के सारे ब्यक्तिद डकैती करते है ऐसा परिभासा में बताया गया भारती नयाय सन्युक्ता कि ढहरह 310 के अंग्ण डकैती के अपराद के लिए आवस्यक व्यक्तियों के नियुनितम संख्या कितनी है? कितनी? यही तो है पांच 310 की परिवासा काम साथ कि जब पांच या पांच से अधिक व्यक्ति सन्युक्त होकर लूट करते हैं, मतलब लूट ही टकैती बन जाता है तो लूट करने के लिए तो व्यक्तियों के संख्या कोई है ने एक भी हो सकता है, चार भी हो सकते हैं लेकिन वही चार व्यक्ति में प्लस वन हो जाएगा पांच जहां हो गए वो लूट अब नहीं रह गई लूट टकैती बन ले, गंभीर हो गया और अपराद को, क्या भारती नयाय सनिता की धरा 311 एक प्रिथक सारवान अपराद का गठन करती है भारती नयाय सनिता के धिन डकैती करने में घातक आयुधों का उपयोग करने पर नियुनुतम कितना करवास दिया जा सकता है यह बात जो है साथ वारस है, और कहां है यह तीन सो, तीन सो बारा है घातक आयुध से सजीत हो करन, खतरनाक हतियार ले के अगर तो यह डकैती करेगा तो वो सजा ज़्यादा तो कितनी भी हो सकती है साथ साल से कम नहीं होगी यह धारा तीन सो बारा में बताया गया अपराधिक दुर्विनियोग के मामले में पस्चातवर्ती आसे होना चाहिए, कैसा? क्रिमिनल मिस अप्रोप्रियेशन आफ प्रापर्टी आई पीसी की धारा 403 में डिफाइन किया गया था जो किसी चल संपत्ती को बैमानी पुरक अपने उपयोग के लिए ले लेता है या अपने उपयोग के लिए संपरिवर्ति कर देता है तो वो क्रिमिनल मिस अप्रोप्रोप्रियेशन आफ प्रापर्टी रहता है बैमानी पुर्णासे इसके लिए भी होना चाहिए अब बैमानी पुर्णासे को अगर मैं पूछ दू तो कहां है डिफाइन 2.7 में को को एक मुल्यमान अंगुठी पड़ी मिलती यह नहीं जानता कि वह किसकी है को उसके स्वामी को खोज निकालने का प्रयात ने किये बिना उसे तुरंत बेज देता है को ने कौन सा प्रादिया है हमने कहा था नहीं कि कि मिस एप्रोप्रियेशन आफ प्रापर्टी मिस एप्रोप्रियेशन आफ प्रापर्टी आपने देखा था मिस अपोरापरेशनब्रों प्रापर्टी तो यहीं है, जो कोई सम्पत्री आप की नहीं है, आप कहीं पा जाते हैं, और उस सम्पत्री को आप तुरंत अपने फायदे के लिए उसे कर जाते हैं, या उसे कर देते हैं और यह काम डिशानेस्ट ली करते हैं तो आप क्या कर किये हैं संपत्ति का डिशानेस्ट में से प्रोप्रियेशन आफ प्रॉपर्टी का अपराद किया यह देखिए यह पढ़िए लिखा है ना बटवा देखिया और उसे उठा लिया खो ने पाया कि बटवे में 2000 रुपया उसने ले लिया और 6 घंटे बाद खो को बटवे में से 2000 रुपया वापस रखे और लोटा दिया उसने कौन सा अपराद किया संपत्ति के अपराधिक दुर्बिनयोग का अपराद तब भी हो गया कैसे मैं यह बात कह रहा हूँ यह बात जब आप सेक्शन 3.1.4, 314 में ही है criminal misappropriation of property तो 314 का जब explanation first आप पढ़ेंगे ना explanation first पढ़ेंगे तो उसमें लिखा हुआ है कि misappropriation कुछ समय के लिए भी हो सकता है केवल कुछ समय के लिए भी अगर misappropriation है तो भी misappropriation का अपराद मन जाएगा चोरी भी केवल कुछ समय के लिए भी हो सकती है और misappropriation of property भी कुछ समय के लिए हो सकता है अच्छा इसी में इलुस्ट्रेशन भी है कि एक blank चेक गिर जाता है उस चेक को ले जाके bank में गिर भी रखता है फिर उसके बाद काम करके कुछ दिन बाद दे देता है तब भी वो misappropriation of property के लिए दोसी होई गया कौको लोकस्थान पर 500 रुपए का नोट मिला उसका कोई जानकारी नहीं थी कि 500 रुपए किसका है वह नोट को उठा लेता है कौन सा अपराद किया नोट को उठा लिया उसने कौन सा अपराद किया उसने कोई अपराद नहीं किया क्योंकि section 414 314 जो criminal misappropriation of property इसका section आरे section करें हाँ section का explanation second क्या कहता है कि जो संपत्ति किसी भी व्यक्ति के कबजे में नहीं है केवल उस संपत्ति को उठा लेना misappropriation of property नहीं है और इसी explanation second का example नमर, example नमर ए जो है वो यही बात करता है ऐसी संपत्ति का बहिमानी से दुर्विनियोग जो मृत ब्यक्ति के मृत्यू के समय उसके कबजे में थी भारती न्याय सनहिता के निम्न की धारा के अधिन दंडनी अपराद यह बात जब हम उहां पर पढ़ते थे न तो 404 में था कि किसी मरे हुए व्यक्ति की संपत्ति का दुर्विनियोग जब उस समय था अब यहां कौन सा अपराद बन जाएगा यहां कौन सी धारा के अंतरगत अपराद बनेगा आपसर नंबर यह हो जाएगा 315 के अंतरगत और 3 वर्स तक का करवास हो जाए होगा तीन वर्स तक का करवास अथा मतलब 314 में misappropriation देखे 308 में एक स्टार सं 309 में रावरी 310 में डकैती और 314 के अंतरगत आपने देखा misappropriation और 316 में देखेंगे criminal breach of trust criminal breach of trust देखेंगे आई गया अपराधिक न्यास भंग का अपराध वरडित है कौन सी धारा में है यह क्रिमिनल ब्रीच आफ ट्रस्ट कौन सी धारा में है अभी बात यहीं चल रहे चली निम्न में संपत्ति के विरुद्ध अपराध हो सकता है संपत्ति के विरुद्ध कौन सा अपराध हो सकता है परिरोध के मान हानी की न्यास भंग के उपताब प्रापर्टी के अगेंस क्रिमिनल ब्रीच आफ ट्रस्ट होता है बाकी संपत्ति के विरुद्ध नहीं है क्रिमिनल ब्रीच आफ ट्रस्ट होता क्या है कि जब एक व्यक्ति किसी संपत्ति के संबंध में कोई हक दूसरे को देता है किसी ने किसी कांट्रेक्ट केता है तो वो हक जब दूसरे को देता है कुछ राइट उस संपत्ति में देता है और वो व्यक्ति उस राइट को मिस्यू वह बात कई गई है कि जैसे कर्मचारी भविस्ट निधी की अंतर्गत जो कट उती है जो सेलरी की कट उती होती है और उसका भी मिस्यूज अगर वह व्यक्ति कर जाता है जो काट रहा है जो नियोजक है जो इंपलायर है तो उसके लिए जिम्हेदान होगा तो इसी तरीके से और किसी भी प्रकार की जो कंपलसरी डिड़क्शन है जैसे माली जे इंसुरेंस के रूप मेरासी जो कट रही है तो वो भी उसी तरीके से आगा कहने वो एक्स्प्लेनेशन लिखने की जरुद क्यों पड़ी इसलिए क्योंकि यह कहता है कि जब भी कोई ब्यक्ति दूसरे ब्यक्ति को किसी संपति से संबंदित अख्तयार माने हक किसी को सौपता है तो यह सौपना की वर्ड है तो यह कहा एक्स्प्लेनेशन में कहा गया है कि सेलरी भले हमारे पास नहीं आई आपने काटके ही दी लेकिन फिर भी उसे हम सौपना ही मान के चलेंगे इसलिए वो एक कि को अपने सेवक खो के माध्यम से अपने मित्र को एक मुबाइल फोन भेजता है सेवक उस फोन को अपने घर ले जाता है और उसका कुछ समय तक उपयूग करता है खो दोसी किस अपराद का अब चली रहा है यही तो हो जाएगा नियासमा अगला क्षिज क्या हो गए कि को एक भांडा गारिक है यात्रा पर जाते हुए अपना फर्नीचर को के पास संभिदा क्या दिन नियस्ट कर देता है कि जब हम वापस आएंगे तो तुम हमारा दे देना लोटा दिया जागा को उस माल को वेमानी से क्या किया बेच दिया क्या भराज किया यहतनों इस्ट करिमिनल में सहं किर में करिमिनल ब्रिचए ऑफ ट्रॉस्ट किया वक्रेशन बेंड़ाए है आइयधे दियता है प्रीच आफ ट्रॉस्ट कि निवलिकित में से कौन सा वाज चार सो छे यानि क्रिमिनल ब्रीच आप ट्रस्प जो आई-पी-सी का है इसकी अधीन न्याह भंग से संबंधी थे इसमें से कौन सा अप्शन आ रहा है इसमें से कौन सा अप्शन सही लग रहा आप सर नमर ब्रीच अध़ा इसको मैं बता देता हूं सही नहीं है चुराई हुई संपत्ति चुराई हुई संपत्ति नहीं है मतलब सब से पहले इस्टोलेन प्रापर्टि है कहां डिफाइन किया गया है तो इस्तोलन प्रापर्टी को define कहा किया गया है तो section 317 में define किया गया है. 317 सम לסशम सात्र में define किया गया है चुराइओं होज सम्पत्त्य कुछ रुब सम this संपत्ति जो होती है वो चुराई हुई संपत्ति का लाती है तो अब तो चुकि सारी चीज़ें आ जाती है इस लिए इस question को हम cancel करते हैं छल से संबंदित प्रावधानों को भारती नयाज सनिता की किस धारा में समझाया गया है चीटिंग को कहां डिफाइन के बताया गया है चीटिंग को चीटिंग जो है पहले कहां था सेक्षन चार सो पंद्रम परिवां साथी इसकी चार सो पंद्रमे थी अब क्या हो गया है किसी व्यक्ति को उत्प्रिवित करता है कि वो संपत्ति दे या जो पहले से हमारे पास संपत्ति और उसको रखने की जणुमति या फिर इसलिए करता है ताकि वो कोई व्यक्ति को यह ऐसा कारे करे जो वो न करता यदि उसको हमने इस प्रकार प्रवंजना न की होती है तो यह cheating होती है, 308, cheating एक ऐसा अपराध है, तहते हैं कि वो अपनी चारों प्रकार की छती हो सकती है शरीर, मन, ख्याती, संपत्ती, बाड़ी, माइंड, रेपूटेशन, प्रापर्टी, यह सारों प्रकार की इंजरी इसमें हो सकती है नेक्स्ट है कि किसी अन्नि ब्यक्ति का छद्म प्रतिरूपन करके स्वयम परिक्षा में बैठना तथा उस अन्नि के नाम से दस्तावेज हस्ताक्षरीत करना क्या है किसी के नाम से परिक्षा म बैठना और उसके नाम से हस्ताक्षर करना क्या कहला आए गई प्रतिरूपन द्वारा छल और कूट रचना है, प्रतिरूपन द्वारा छल सेक्शन 319 में है, 318 में चीटिंग हो गया, ठीक है, चीटिंग मने छल हो गया, अब प्रतिरूपन द्वारा छल 319 में, छल तो हम बता चुके हैं, प्रतिरूपन द्वारा छल क्या है, माने जब एक व्यक्ति दूसरा व्यक्ति बन के चल करता है तो उसे हम प्रतिरूपण द्वारा चल करते हैं यानि cheating by personation जब कोई व्यक्ति यानि व्यक्ति को नुकसान कारिद करने के आसे संपत्ति का नास करता है तो यह कहा जाता है कि उसने कारिद किया क्या? आपसर नमर ए मिश्चीफ रिस्टी section 425 में पहले हुआ करता था 425 में पहले हुआ करता था अब कहा है? एक सेकंडर 324 में होगा यह 324 में होगा हाँ 324 ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं यह के साथ एक घोडे में सन्युक्त संपत्ति रखते हुए को को सदोस हानी कारित करने के आसे से को उस घोडे को गोली मा देता है को को भारतिय न्याज सन्हिता की कौन सी धारा के अंतरगर्दन लिट किया जा सकता है बताई लगेगी धारा कौन से? 325 क्योंकि जीव जन्तु को मारना उसी में पांच साल तक की सजा होसत कैसे? उसकी तो अपनी खुद की भी थी ये जो 324 में जो रिस्टी यानि मिश्चीफ को बता गया कि किसी संपत्ति में ऐसा नास कर देना कि उस प्रकार उसके मुल या उपयोगिता नस्ठ हो जा या कम हो जा या उस पर छातिकारक प्रभाव पड़े तो क्या होता है? रिस्टी यानि मिश्चीफ होता है यानि किसी संपत्ति को बर्बाद कर देना तो वो होता है अब उसी का एक्स्प्लेनेशन सेकेंड जो है ना एक्स्प्लेनेशन सेकेंड ये कहता है कि कोई व्यक्ति अपनी भी संपत्ति का कर सकता है, यानि किसी संपत्ति का सन्युक्त स्वामी होते हुए भी, अगर उस संपत्ति को नुकसान इसलिए करता है, ताकि दूसरे को भी नुकसान हो जाए, तो वो मेश्चिफ के लिए दोस्ची होगा, और प्रवित्ति तो आदमी से दिक्कत कम है मतलब नुक्सान हमारा हो और साथ में दूसरे का भी हो तब हमको कोई दिक्कत ने हैं रामतित्थ्य आत्रा पर जाते समय आभुषणों का एक बाक्स अपने पडोसी स्याम को नेस्ट कर देता है स्याम रिस्ट्री करने के बैमानी पुडासा के प्राधिकार के बिना बाक्स को तोड़ कर खोल देता है स्याम ने अपराध किया है कौन सा यह यह तीन सो चोटिस में क्या है कि किसी चीज का कोई ऐसी चीज जो बक्से उकसे में है कोई बंध है उस चीज को प्राधिकार न रहते हुए भी तोड़ कर खोल ले यह है इसमें तो अब उसी के जो क्लास नमर टू है उसमें यह पनिश किया गया भारती नियाज सनीता 2023 की धारा 336 में निर्दिस्ट उद्देश्यों में से किसी एक के साथ एक मिथ्या दस्तावेज यह दस्तावी भावना में सेक्शन जो हो जाएगा 336 हो जाएगा नेक्स्ट है कूट रचना का अपराध निमने में से किस सम्मंद में कारिट किया जाता है किस के सम्मंद में कारिट किया जाता है कूट रचना कूट रचना यानि जिसको हम करते हैं फोर्जरी फोर्जरी किसके सम्मंद में होता है कोट रचना का मतलब होता है किसी डाकुमेंट में कोई ऐसी मिथ्या प्रविष्टी करना इस बुरे इरादे से करना ताकी किकिसी के साथ कांट्रक किया जा सके किसीको नुकसान पुहुंचा जा सके तो यह क्या कालाता है कूट रचना कालाती है और यह जो है 336 में होना चाहिए 336 में पहले क्या था ना 463 में कूट रचना और फोरजरी को डिफाइन किया गया था लेकिन अब 336 में हो गया है माननी उच्छतम न्यायाले का अतिहासिक निर्ड़ सीला सेवेस्टियन वनाम आर जवाहर राज किन अपराद से समदे सीला सेवेस्टियन वर्सेस आर की केस किस से रिलेटेड है कूट रचना से रिलेटेड है चलिए लिपिक अधिकारी या सेवक होते हुए अथवा उस नाते नियोजित होते हुए कारे करते हुए लेखा का मिथ्याकार कौन सिधारा के अंतरगत अपराद है यह तो कठिन हो गया बाई यह तो पुरानी आई पीसी में भी आप लोग न अपराद कर लिजेगा लेखाओं के मिथ्याकरण से संबंधित अपराद 344 में आते हैं यह お aintment करन के SP यह कौ Getting कि अपराधिक अभित्रास के अपराद में सामिल होता है क्रिमिनल इंटिमिडेशन जिसको करते हैं पहले 503 में था बताईएगा कौन सा है तो Criminal Intimidation के अफराद में क्या सामिलो हमला संपरहार धंदा धमकी क्रिमिनल इंटेमिडेशन है ही ऐसी चीज़ की हुती अभी करता है नुक्सान पहुंचाने के लिए धर न बहुना न यह सब क्रिमिनल इंटीमिडियेशन के अंतर रहता आता है ठीक है और यह बात कहां लिखी हुई है section 351 क्रिमिनल इंटिमिडेशन को रिफाइंगे केवल डराने का भी उद्श कोई लाव नहीं लेना केवल डराना ही कि अधेरा कायम रहे मतलब दहसत विद्यमान रहे विलन का उद्श होता है तो यह भी अपराद की स्रेडी में आता है को गौ जो मृत है तथा जिसमें ख़ःत वद्ध है कि ख्याती को नुकसान पहुँचाने की धंकी देता है क्या किया है क्या किया है ख्याती को नुकसान पहुचाने की धंकी criminal intimidation है देखिए इसी प्रकार की ख्याती को नुकसान पहुचाने के लिए धंकी तो एक्स्टार्सन में भी दी गई थी लेकिन एक्स्टार्सन में क्या होता है न कि property involved होती है एक स्टार्शन में ले देके घुमफीर के बाद प्रापर्टी की आएगी, प्रापर्टी, मुल्यवान, प्रतिभूति में ले देके पैसा, इसमें सिर्फ पैसा नहीं है, इसमें सिर्फ पैसा नहीं है, किसी को डराना, किसी को भायभीत करना, किसी से को कार कराना, सब इसमें है लोग को चांथुर्हाक just a few Fußball करने के आशे से साशे अफमान दंधनी है लोग सांथी निए करने के आससे सा आपमान कौन सी धारा के अंतरगत दंडनी है क्रिमिनल इंटिमिडेशन कहां है 300 क्यां यह साश्य अपमान कहां है 302 जो व्यक्ति नसे की हालत में किसी सारवजनी की स्थान पर प्रवेस करता है और अन्य व्यक्तियों को छुब्द करता है अधिक्तम कितनी अधी का करवास दिया जा सकता है यह होता है 24 घंटा अगर कोई नसे में व्यक्ति कहीं ट्रेसपास करता है तो 24 घंटा होता है और एक हजार रुपे का जुर्माना लगाया सकता है या फिर इसमें सामुदायक सेवा का भी दंड द दिया जा सकता है क्मूदायी सर्विस बताया था कहां डिफायन किया गया यह ब्न एसक्ष के सक्षान 23 के तीसरे explanation 23 के तीसरे class के नीचे explanation है वो चलिए आगे बढ़ जाते हैं मान हानी का अपराद निम्न की अपहानी से संबंधित है किसकी मान हानी का अपराद किसकी हानी से संबंधित है reputation की हानी है ख्यात की अपहानी है कौन सी धारा में से परिभासित किया गया है तो ये section 356 में define किया गया है मान हानी क्या है जो कोई बोले गए या पढ़े जाने के लिए साइच सब्दों द्वारा संकेतों द्वारा, दिसरूपन द्वारा यान था, इसी व्यक्ति के बारे में कोई लांचनि सासर से लगाता है या प्रकासित करता है, demographics परिख्यातय कहानी की जाए, या संभाव में जानते हुए या विश्वास करने का करण रखते हुए लगाता है, करता है कि ऐसे लांचन से ऐसे बेखती की ख्याती की अपानी होगी तो वो मानहानी का प्राइब करता है 356 पर यहां सा दिखी है चलिए आगे देख लिजिए कि भारती न्याय सनिता की धारा 351 की अधिन निमने का कौन सा अपवाद नहीं है मानहानी के 10 अपवाद, defamation के 10 अपवाद हैं मतलब किसी की कोई बात किसी ने किसी एक्सेप्शन में आही जाती है क्या है लोक से ओको का लोक आचरण, दुर्भावना पूर कथन, किसी लोक प्रस्ण के संबन में किसी ब्यक्ति का आचरण, नयायलेओं और कारवाईयों की रिपोर्टों का प्रकाशन कौन सा इसमें से अपवाद नहीं है यह प्रस्ण है आपकी साथ आपसन नंबर भी हो जाएगा दुर्भावना पूर कथन ऐसा कोई exception नहीं है उसका चली आगे बढ़ते हैं अब आप लोग समझ लीजिए last question मतलब last topic का एकडम final पर हैं मान हनि का अपवाद है लोक कल्यान के लिए सत्यबात का लांशन अपववाद है लोक सीवकों का लुका चरण साहित्तिक समीक्षा उपर्युक्त Państwo अब साहित्तिक समीक्षा सूचेंगे कोई तुसमें है नाई उसमें लिखा होगा हे एक होगे हैं जो है वो ऐसी है कि इसको लिखने वाला व्यक्ति बड़ा ही व्यकूफ टाइट पर रहा होगा, तो इससे मानहानी नहीं होती, तो आपसा नमर B हो जाता है. सुब्रमणियम स्वामी, छोड़ दिजी जो लगा, भारती न्याय सनहिता की सबसे अंतिम धारा कौन सी है? तीन सव अंठामन, 358 धाराएं ही हैं इसमें कुल, 358 धाराएं हैं, तो यही है अंतिम धारा, यह सब तो, अब सब होई गया, रिपीटेड है समझ लिगे, छल से समबंधित प्रावधान को किस में बताया गया है? लास्ट कोस्चन, यह है आपका 318 में चीटिंग बताए गये थी, तो आज का यह जो BNS का जो लेक्षर था, यह कंप्लीट हुआ, भारती न्याय सनहिता हम लोगों ने कंप्लीट कर ली, आप देखते हैं कि कितने घंटे का यह लेक्षर हुआ है, थोड़ी सी क्लास एक बार डिस्टर्ब हो गई थी, लेकिन देखते हैं कि अखिर कितने देर का लेक्षर होता है, इसी तरीके से मैं कम से कम BNS मैंने कराई दिया है, BNS भी होई गया, और इस तरीके से जब तक आप तक वीडियो पहुँचेगी, तब तक BNS से भी कम्प्लीट हो जाएगा, तो BNS से भी आप लोग देख लिए, पूरा वीडियो देखिए, और इतनी मिहनत किया जाता है, कि समझ लिजए अगर ये पाँच घंटे का लेक्षर है, मिहनत करिए आप लोग और इतनी अच्छी चीज आप लोगो को मिल जा रही है, उसका लाब लेजी और जुड़े रही है हमारे साथ अगर आप इस तरीके की क्लास से जुड़ते हैं इस तरीके से यूटूब पे तो मैं कराई रहा हूँ उसके लिए मैं जानते हैं कि PCSJ हो चाहे APO हो इन सब चीजों की बैच भी चलती है हमारे हैं चाहे वो फाउंडेशन बैच हो काईदे से प्री और मेंस दोनों को टार्गेट करते हैं चाहे जरूरत पढ़ने पर जल्दी से परिक्षा आ जाती है तो क्रैस कोर्स हो वो सब चीजें आपको कराई जाती है और आप जानते हैं फी स्ट्रक्चर बहुत आसान 11.97 पर मंथ का प्लान है आप इस प्लान के तरह जोइन कर सकते हैं और तुड़िये ताकि हम लोग आगे भी कांटिन्यू रहे है थैंक्यू